मैं अगर बात करूं यहां पर कि Solid State के अंदर सर सबसे पहले क्या है, तो बच्चा सबसे पहली बात तो होती है what is the condition, I mean why solid state, right. तो आपको पता होगा कि अगर Solid State की बात चल रही है मतलब हम बात कर रहे हैं सॉलिड्स की। अगर अपन बात सॉलिड्स की कर रहे हैं तो मतलब यहां पर वो है कि जो भी आई, जो भी अट्रैक्शन फोर्स होगा बिटवीन द मॉलिक्यूल्स वो बहुत ज्यादा होगा, जिसके कारण से क्या होगा कि बच्चे, जिसके कारण क्या होगा बच्चा कि मॉलिक्यूल्स या एटम या आयन जो भी होंगे वो सब क्या होंगे, बहुत ही क्लोज होंगे। और अगर ये बहुत क्लोज होंगे तो ऑब्वियसली ये जो स्टेट धारण करेंगे, जो स्टेट धारण करेंगे वो धारण स्टेट कौन सा होगा, solid state. Just because of solid का डेफिनेशन कहता है कि पार्टिकल्स बहुत ही क्लोज क्लोज हैं। क्लास 9th में भी आपने पढ़ रखा होगा। सो, अब यहां पे पहली बात क्या बोलता है ये कि attractive force between the particle which tend to keep particle closer, मतलब पार्टिकल्स क्लोज इसलिए हैं just because of attractive force है। और दूसरा बोलते हैं thermal energy which tend to keep them apart, right, to make them move faster. तो देखो दो तरह की एनर्जी होती है, कोई भी एक, कोई भी सब्सटेंस हो उसके अंदर दो एनर्जी लग रही होगी। अगर अपन इस नेचर में छोड़ दें उसको तो एक अट्रैक्टिव फोर्स होगा जो उसको पास में ला रहा होगा और जो थर्मल एनर्जी होगी उसको दूर दूर लेके जा रहा होगा। तो अगर मैं किसी पर्टिकुलरली सफिशिएंटली लो टेम्परेचर की बात करूं तो यहां पर जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स या इंटर एटॉमिक फोर्स होगा वो ज्यादा होगा, और जिस कारण से पार्टिकल क्लोज होंगे और वो एक फिक्स शेप वॉल्यूम वगैरह धारण करके बैठे हुए होंगे। एंड that is why ये पर्टिकुलर सब्सटेंस जो होंगे वो Solid State में आपको दिख रहे होंगे। तो मतलब समझ में आ गया सर कि बेसिकली पार्टिकल्स बहुत ही क्लोजली हेल्ड है और इसी कारण से ये एक फिक्स शेप और वॉल्यूम लेके बैठा हुआ है। And that is why that is state is known as what, solid state, right. It will have, it will have the defined shape, जहां पर अट्रैक्टिव फोर्स जो है वो जीत गई होगी और जो रिपल्सिव फोर्स है, जो दूर करने वाली फोर्स है, वो हार गई होगी, और इस कारण से स्टेट कैसा मिला हमें, Solid State. ओके सर, तो ये बेसिकली अंडरस्टैंडिंग है Solid State की। अब इसके अंदर जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, तो बच्चा याद रखना, जैसे अभी मैं बोला कि they have definite mass, they have definite volume and they have a definite shape, that is why they are solid. Otherwise liquid और गैस की बात करूं तो फॉर श्योर इसके अंदर लिक्विड के अंदर आपको पता होगा कि जो इसका वॉल्यूम होता है वो तो होता है, मास भी होता है, बट शेप नहीं होता अपना, वो डिपेंड करता है कौन से कंटेनर में आपने डाल रखा है। और गैस के अंदर बस मास होता है, बाकी के बाकी फिक्स नहीं होती है, वो डिपेंड करता है तुम कहां पे उसको रखे हो, राइट। क्लास 9th में आपने पढ़ा होगा कि मास सब में फिक्स होता है लेकिन शेप एंड वॉल्यूम बस Solid State में फिक्स होता है। ओके सर, उसके बाद इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो होगा, आई मीन इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस जो होगा वो बहुत ही क्लोज क्लोज होंगे particle, that is why we say them as solid, right. And the next thing is intermolecular forces are strong, just because of strong force they are held together, they are not moving apart, और इसी कारण से वो Solid State है भी।
और अगर मैं बात करूं जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होंगे उस पर्टिकुलर सॉलिड के अंदर, चाहे वो एटम हो, चाहे आयन हो, चाहे मॉलिक्यूल है, या कुछ भी हो, वो क्या होंगे, उनकी अपनी एक फिक्स पोजीशन होगी और इसी कारण से क्या बोलेंगे, they can oscillate about their mean position. Sir ये क्या होता है बेसिकली, तो मैं आपको समझाता हूं बच्चा ये क्या होता है। बेसिकली अगर अपन देखें तो यहां पर भी क्लियरली दिख रहा है कि जो एटम्स हैं ये बहुत ही क्लोजली हेल्ड हैं, राइट। और ये एटम बड़े फिक्स स्टेट में रहते हैं, अपने जगह पर बने हुए रहते हैं, और जिस कारण से हम इसको बोलते भी क्या है, Solid State. तो यहां पर देखो पार्टिकल अपनी जगह पर फिक्स हैं, लेकिन 100% पार्टिकल के पास कोई ना कोई एनर्जी तो होगी, और वही एनर्जी क्या करेगा, उसको मजबूर करेगा कि तो अपने प्लेस पर ही क्या करता रहे, ऑसिलेट करता रहे, और इस कारण से ये ऑसिलेट करते रहते हैं, और दैट इज वाई एनर्जी उसके अंदर बनी रहती है। लेकिन बच्चों एक बात और याद रखना, ऑसिलेशन के दौरान वो अपने प्लेस से डिसलोकेट नहीं होंगे, अपने प्लेस पे फिक्स रहेंगे, इसीलिए हम बोलते भी क्या है उनको, Solid State. दैट्स ग्रेट बच्चा। उसके बाद they are incompressible and rigid, हम उसको दबाएंगे तो भी वो कंप्रेस्ड नहीं होंगे, वो रिजिड रहेंगे, उनका शेप फिक्स रहेगा। और आपको पता होगा जब हम बहुत ज्यादा फोर्स लगा दें, बहुत ज्यादा प्रेशर लगा दें, तो फॉर श्योर हो सकता है देयर इज अ चांस कि वो ब्रेक हो जाए, लेकिन उससे पहले ऐसा नहीं होगा। अगर हल्का फुल्का फोर्स या प्रेशर लगाएंगे तो फॉर श्योर वो ब्रेक नहीं होगा, राइट। तो ये बात एकदम समझ में आनी चाहिए। हमारे आसपास भी बहुत सारे सॉलिड्स हैं जिसको हम हल्के फुल्के फोर्स से डिफॉर्म नहीं कर सकते, राइट। हम अपने हाथ से फोर्स लगा के उसको डिफॉर्म नहीं कर सकते इन जनरल, है ना। तो इसलिए क्या बोलता है कि दे आर इनकम्प्रेसिबल, मतलब जिसको हम कंप्रेस नहीं कर सकते, और साथ में दे आर रिजिड, मतलब अपने पोजीशन पे अड़े हुए हैं। जैसे आप लोग रिजिड हो क्या कि मुझे बोर्ड में फोड़ना है, वैसे ही ये भी रिजिड हैं कि मुझे अपने प्लेस से डिसलोकेट नहीं होना है। सर एक बात बताओ, आपके इस लेक्चर के बाद क्या सारे क्वेश्चंस बन रहे होंगे? तो बच्चा अगर आपने पूरा लेक्चर देख लिया तो फॉर श्योर आपसे बहुत सारे लगभग क्वेश्चंस बन जाएंगे। कहीं कहीं पे आपको अपना दिमाग भी लगाना पड़ेगा, और मुझे पता है कि आप लोगों के पास बहुत ही ब्यूटीफुल से माइंड है, आप उसको यूज करेंगे तो फॉर श्योर सारे क्वेश्चंस बन रहे होंगे। क्या सर लास्ट मिनट में करने के बाद हो जाएगा? बच्चा अगर मेहनत करेंगे तो सब कुछ पॉसिबल है। कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। ये बहुत ही फेमस शेर है। इसका मतलब है कि अगर आपके पास अगर अंदर में विल है तो एक बार कोशिश तो करके देखो और देखना फॉर श्योर आपका सक्सेस आपके पास होगा, आपके कदम चूम रहा होगा। लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले कंसिस्टेंसी शो करनी पड़ेगी और पूरे के पूरे लेक्चर को अच्छे से देखना होगा।
ठीक है सर, उसके बाद अब हम स्टार्ट करते हैं टाइप्स ऑफ सॉलिड कौन कौन से होते हैं। अगला टॉपिक जो NCERT में क्लियरली मेंशन्ड है, जो आपके इस बार बोर्ड का सिलेबस है उसमें क्लियरली मेंशन्ड है, that is type of solid. तो बच्चा याद रखना, टाइप ऑफ सॉलिड जो होता है वो बेस्ड ऑन अरेंजमेंट, अगर मैं बात करूं तो बेस्ड ऑन अरेंजमेंट हमारे पास दो तरह के इन जनरल सॉलिड्स होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं? क्रिस्टलाइन और दूसरे होते हैं एमॉर्फस। क्रिस्टलाइन क्या होते हैं? तो इनके पास क्या होता है, डेफिनेट कैरेक्टरिस्टिक ज्योमेट्रिक शेप होता है और long range regular pattern of particle होता है। मतलब सर, मतलब ये कि पर्टिकुलर अरेंजमेंट जो होगा वो बहुत दूर तक सिमिलर चल रहा होगा। ऐसा नहीं कि यहां पर अरेंजमेंट कुछ और है, वहां पर अरेंजमेंट कुछ और है, ऐसा नहीं। थ्रू आउट द सॉलिड में आपको अरेंजमेंट सेम मिल रहे होंगे। That is why we call it as long range. Long range का मतलब यही है कि सिमिलर अरेंजमेंट थ्रू आउट द आपको सॉलिड मिल रहा होगा और इसके कारण से क्या होगा, इनके पास डिफरेंट ज्योमेट्री होगी और शेप होगा। मतलब आप देख के पहचान जाओगे कि कौन सा सॉलिड है, just because of pattern, right. जैसे अपन बोलते हैं ना किसी पर्टिकुलर चीज का पैटर्न ऐसा है तो अपन बोल देते हैं अरे वाह ये तो ये है पर्टिकुलरली चीज पर्टिकुलर। जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी ने आपको बुर्ज खलीफा का फोटो दिखाया कि भाई साहब ये बुर्ज खलीफा है, वर्ल्ड का सबसे लंबा टावर है, तो आप देखते साथ बोल दोगे, बोल बताने की नाम जरूरत भी नहीं पड़ेगी उसको, आप बता दोगे बुर्ज खलीफा है। क्यों? Because of arrangement of buildings, जो अरेंजमेंट ऑफ ब्लॉक्स है वो इस तरह से है कि वो बुर्ज खलीफा बना रहा है, राइट। और आपको पता होगा इवन दो दुनिया में बहुत सारी चीजें अरेंज हैं, आपका घर भी अरेंज्ड है, बहुत सारे दीवार इसमें लगे हुए हैं जहां पे ईंट लगी हुई है। अब ईंट का अरेंजमेंट भी बिल्कुल फिक्स सा होता है, इस कारण से दीवार यूनिफॉर्म दिखता है। अगर अरेंजमेंट फिक्स नहीं हुआ तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी और दीवार के टूटने का बहुत डर होगा। आपने देखा होगा जब आप बैठते घर के आसपास जब घर बन रहे होते हैं तो ईंट बड़े प्यार से अरेंज किया जाता है। क्यों? अगर अरेंजमेंट आगे पीछे कर दें तो हो सकता है बीच में कुछ ऐसा गड़बड़ हो जाए और वो पूरा का पूरा दीवार ढह जाए, राइट। इसीलिए अरेंजमेंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और क्रिस्टलाइन सॉलिड इसीलिए बहुत ही अच्छे सॉलिड माने जाते हैं। और इसके एग्जाम्पल क्या है सर? तो बच्चा इसके एग्जाम्पल आप देख सकते हो, quartz is the example, calcite is the example, sugar, mica, diamond, right, snowflakes, rock, calcium fluoride, silicon oxide, alum, right, silica बच्चा SiO2 है ना। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं इसके, क्या किसके बेटा, क्रिस्टलाइन सॉलिड के। अब अगर मैं बात करूं एमॉर्फस सॉलिड का, तो एमॉर्फस सॉलिड वो होते हैं, सॉलिड तो होते हैं, ऐसा नहीं सॉलिड नहीं है, सॉलिड होते हैं, लेकिन इरेगुलर शेप होता है और शॉर्ट रेंज ऑर्डर होता है। मतलब हल्का सा सिमिलर होगा फिर चेंज हो जाएगा। आई मीन ऑर्डर जो है, arrangement of atom, particle, ion जो भी है, अगर थोड़ा सा सिमिलर चेंज सिमिलर होगा फिर चेंज हो जाएगा, फिर कुछ और पैटर्न बन जाएगा, फिर थोड़ा सा सिमिलर होगा फिर कुछ और बन जाएगा। लेकिन यहां पे क्या था, सिमिलर चल रहे थे थ्रू आउट, बट यहां पे क्या हो रहा है, सिमिलर नहीं चल रहे हैं, आगे पीछे अरेंजमेंट्स हो रही हैं, मतलब थोड़ा थोड़ा सा सिमिलर दिख रहा है फिर डिसिमिलर हो गया, फिर थोड़ा थोड़ा सिमिलर दिख रहा है फिर डिसिमिलर हो गया। तो मतलब ऐसे कैसे अपन क्या बोलेंगे, ये नथिंग बट एमॉर्फस सॉलिड है।
राइट, उसकी प्रॉपर्टी है कि वो शॉर्ट ऑर्डर्ड होते हैं, शॉर्ट रेंज होता है इनके अंदर, और इस कारण से हमें इर्रेगुलर शेप देखने को मिलता है। बात समझ में आया बच्चा? जैसे फॉर एग्जांपल क्या है, प्लास्टिक है, ग्लास है, रबर है, मेटालिक ग्लास है, राइट, और पॉलीमर जेल, पॉलीमर है, जेल्स हैं, फ्यूज सिलिका है, पिच बार है, थिन फिल्म, लुब्रिकेंट्स हैं, वैक्स है, ये सब क्या है, सब के सब एमॉर्फस हैं। तो एकदम बच्चा याद रखना, ये एग्जाम्पल भी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है चार ऑप्शन दे दे कि इसमें से कौन सा ऑप्शन आपको, कौन सा ऑप्शन आपको एग्जाम्पल है क्रिस्टलाइन सॉलिड का, और इसी में से एक ऑप्शन वहां पे दे रखा होगा, just because I have covered most of the example जो आपके NCERT या डिफरेंट बुक्स में मेंशन्ड है। सिमिलरली मैंने एमॉर्फस के भी ऑलमोस्ट सारे एग्जाम्पल ले रखे हैं जो आपके बुक्स NCERT में मेंशन्ड है। तो प्लीज बच्चा एग्जाम्पल भी याद रखना, हो सकता है क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में फ्रेम हो जाए इसमें से कौन एमॉर्फस हैं या इसमें से कौन क्रिस्टलाइन सॉलिड हैं, तो आपको एग्जाम्पल याद होना चाहिए। ठीक है बच्चा, एग्जाम हॉल में आप पैटर्न नहीं देख पाओगे, आपको ऑब्वियसली पैटर्न देखने मिलेगा भी नहीं, एग्जाम्पल होगा तो एग्जाम्पल आपको याद होना चाहिए। ठीक है बच्चा, तो मतलब सर ये तो बिल्कुल याद रहेगा सर, अच्छे से याद रहेगा सर, आपने बता दिया तो याद रहेगा। तो प्लीज बच्चा आगे बढ़ते हैं इससे। अब है क्या क्या डिफरेंस होती हैं इनकी प्रॉपर्टीज के बीच में, तो सुनना बहुत इंपॉर्टेंट ये भी बात है। सबसे पहला है शेप। अगर मैं बात करूं क्रिस्टलाइन सॉलिड का, तो इनके पास क्या होता है, डेफिनेट ज्योमेट्रिकल शेप होती है, करेक्ट बात है। और इसके पास क्या होता है सर, इरेगुलर होता है, अभी जस्ट बताया सर आपने। उसके बाद चूंकि ये डेफिनेट शेप होता है, काफी अच्छे होते हैं, अरेंजमेंट काफी पावरफुल होता है। जैसे दीवार का अरेंजमेंट अच्छा था तो स्ट्रांग थे वो, वैसे ही ये भी अरेंजमेंट अच्छी होती है। अगर अरेंजमेंट अच्छी होंगी तो फॉर श्योर इनको मेल्ट करना मुश्किल होगा। That is why we say melt at sharp right and characteristic temperature. What does it mean? It mean कि हर एक सॉलिड का अपना एक डिफाइंड टेम्परेचर होगा, राइट। हर एक क्रिस्टलाइन सॉलिड का डिफाइंड टेम्परेचर होगा, वो उस सॉलिड के ऊपर डिपेंड करेगा, और इसलिए यह हाई मेल्टिंग पॉइंट शो करता है, just because of it has a very अच्छा वाला क्या अरेंजमेंट ऑफ एटम्स, मॉलिक्यूल्स और आयन। वेयर एज अगर मैं बात करूं एमॉर्फस सॉलिड्स की, तो वो बहुत ही कंपेरेटिवली क्या होते हैं, सॉफ्ट होते जाते हैं। अगर आप उसको हीटिंग करोगे सॉफ्ट होते जाएंगे, होते जाएंगे, होते जाएंगे और फाइनली वो लिक्विड बन जाएगा। For example sir, for example polymer ले लो, अगर आप पॉलीमर को हीटिंग करोगे स्टार्टिंग में तो सॉलिड फाउंड होगा, स्टार्टिंग में वो सॉलिड साउंड होगा, लेकिन जैसे जैसे हीटिंग करोगे आपको क्या मिलेगा, वो स्लोली पतला होता जाएगा और हल्का होता जाएगा, उसके अंदर फ्लूइडिटी बढ़ती जाएगी और वो फ्लूइड बनना शुरू हो जाएगा और फाइनली वो पिघल के मेल्ट हो जाएगा, राइट। तो वैसे केस में यहां पे लिखा हुआ है gradually soften over the range of temperature, मतलब टेम्परेचर बढ़ाते जाओ तो आपको उसके अंदर हल्का हल्का सॉफ्टनेस मिलना शुरू हो जाएगा और फाइनली वो पूरी तरह से मेल्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है cleavage property. What does it mean? It mean अगर हम इसको किसी, आई मीन क्रिस्टलाइन सॉलिड को अगर हम किसी शार्प एज टूल से काटेंगे तो क्या होगा, ये दो पर्टिकुलर पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, राइट। बीच से काटें या कहीं से भी काटें, आपको दो different types of smooth surface मिल रहे होंगे, न्यूली जनरेटेड स्मूथ सरफेसेस मिल रहे होंगे। लेकिन अगर आप इसको, इसको काटोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको दो डिफरेंट तो मिलेगा लेकिन इरेगुलर सरफेस मिलेगा, मतलब खुरदरा सा होगा, मतलब ऐसा होगा कि एक का पैटर्न कुछ और है, एक का पैटर्न कुछ और है, लेकिन यहां पर एकदम स्मूथ सा आपको मिलेगा सरफेस, राइट। जब आप इसको काटेंगे, किसको, क्रिस्टलाइन सॉलिड को किसी शार्प कटिंग टूल से। उसके बाद इसके अंदर क्या होगा, they have a definite characteristics of heat of fusion. Obviously हमें पता है कि चूंकि ये डेफिनेट होते हैं हर तरह से, इनके अंदर पर्टिकुलर सॉलिड का पर्टिकुलर प्रॉपर्टी होता है, दैट इज व्हाई वी से कि they have definite characteristics heat of fusion. मतलब सर, मतलब है हीट ऑफ फ्यूजन, मतलब जब जिस हीट पे वो फ्यूज हो जाए तो पर्टिकुलर सॉलिड के लिए एक पर्टिकुलर क्या होगा, हीट ऑफ फ्यूजन होगा। लेकिन इनके केस में क्या है, कोई हीट ऑफ फ्यूजन डिफाइन नहीं है, राइट। तो इसी कारण से हम बोलते हैं it doesn't have what characteristics heat of fusion, मतलब आपको हीट ऑफ फ्यूजन अलग-अलग भी हो सकते हैं, बट यहां पर तो परफेक्टली सेम होंगे अगर आपका सॉलिड पर्टिकुलरली सेम चल रहा है, आई मीन सेम सॉलिड है तो। यहां पर एनिसोट्रोपिक इन नेचर, ये क्या होता है समझाऊंगा कुछ समय के बाद, और ये होता है आइसोट्रोपिक इन नेचर, एक एनिसोट्रोपिक एक आइसोट्रोपिक। बेसिकली एनिसोट्रोपिक और आइसोट्रोपिक में क्या आई मीन क्या है डिफरेंस, तो एनिसोट्रोपिक होते हैं जहां पर फिजिकल प्रॉपर्टीज जब आप डायरेक्शंस में जा रहे होंगे तो आपको डिफरेंट मिल रहे होंगे। अगर एनिसोट्रोपिक है तो इधर की तरफ कुछ और फिजिकल प्रॉपर्टी है, इधर की तरफ कुछ और फिजिकल प्रॉपर्टी है। लेकिन अगर आइसोट्रोपिक हुए तो इधर की तरफ भी वही प्रॉपर्टी मिलेगी, एवरेज प्रॉपर्टी, और इधर की तरफ भी एवरेज प्रॉपर्टी फिजिकल वाली वही मिल रही होगी, इसलिए इसको आइसोट्रोपिक बोलते हैं। और बेटर समझाऊंगा अगली स्लाइड में। नेक्स्ट है, इसको बोलते हैं हम लोग ट्रू सॉलिड, मतलब ये ट्रूली सॉलिड है। मतलब क्या हुआ, मतलब ये सॉलिड के हर एक प्रॉपर्टी जो एक सॉलिड बनने के लिए चाहिए होती है उसको सही तरह से परफॉर्म कर रहे हैं। लेकिन ये क्या है, स्यूडो सॉलिड है या सुपर कूल्ड लिक्विड बोल सकते हो। मतलब या तो ये झूठा सा सॉलिड है या फिर ये बहुत ठंडा क्या हुआ लिक्विड, ऐसा माना जाता है इसको, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, स्यूडो सॉलिड या सुपर कूल्ड लिक्विड, और इसको बोलेंगे ट्रू सॉलिड। उसके बाद ये लॉन्ग रेंज ऑर्डर है, मतलब कि इसका सिमिलर पैटर्न थ्रू आउट बहुत दूर तक देखने मिलेगा। लेकिन ये शॉर्ट रेंज का मतलब हो गया कि इसमें तुरंत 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 आपको चेंज दिख रहे होंगे। और यही मैंने आपको बोला भी था कि जब आपको तुरंत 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 चेंज दिख रहे होते हैं तो वो शॉर्ट रेंज माने जाते हैं। और वही अगर सेम पैटर्न लॉन्ग रन तक चल रहा हो, सिमिलर पैटर्न चल रहा हो, तो what we call it as long range order, right. बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे डेफिनेशन, बच्चा दिमाग में रखना। हो सकता है एग्जाम में फिर से ऑब्जेक्टिव फ्रेम ऐसा हो जाए, इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी क्रिस्टलाइन सॉलिड की नहीं है, या हो सकता है पूछा जा सकता है इनमें से कौन ट्रू सॉलिड कहलाते हैं, तो जो एग्जांपल क्रिस्टलाइन का है दे आर ट्रू सॉलिड। और क्वेश्चन हो सकता है इसमें से कौन सुपर कूल्ड लिक्विड कहलाता है, तो चार ऑप्शन होंगे, जो एग्जांपल एमॉर्फस का होगा वही मेरा उसका आंसर होगा। तो इस तरह से क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। या पूछा जा सकता है कि एनिसोट्रोपिक प्रॉपर्टी कौन शो करता है, तो अपन बोल देंगे क्रिस्टलाइन सॉलिड शो करते हैं। उसके बाद ऐसे ही डिफरेंट क्वेश्चंस आपको यहां पर हो सकता है फ्रेम हो जाए ऑब्जेक्टिव के तौर पे, तो प्लीज बच्चा इसको अच्छे से कवर कर लेना। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं। आखिर what is this anisotropic property? तो बच्चा मैंने अभी जस्ट बोला it can be defined as different in material physical, I mean different in material physical और mechanical property, like refractive index, conductivity, tensile strength, right, in different direction. मतलब क्या हुआ सर? मतलब ये हुआ कि तो सुनना ध्यान से, अगर मान लो मैं इधर की तरफ जा रहा हूं, ठीक है, मान लो मैं सॉलिड के अंदर घूम रहा हूं, ये मान लो रूम सॉलिड है, ठीक है, अब मैं सॉलिड के अंदर घूम रहा हूं, अगर मैं इधर जा रहा हूं तो मुझे मान लो tensile strength, sir tensile strength क्या होता है? टेंसाइल स्ट्रेंथ बच्चा ये होता है कि जिस जो स्ट्रेंथ, आई मीन जिस पर्टिकुलर टेंशन तक वो पर्टिकुलर सॉलिड विथहोल्ड करे, मतलब अपने शेप को डिफॉर्म ना करे, वही होता है उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ। अब अगर मैं इधर की तरफ जा रहा हूं, टेंशन लगा, मैं इधर की तरफ गया तो मैंने देखा कि इधर के अरेंजमेंट में टेंसाइल स्ट्रेंथ मान लो पांच न्यूटन का है, मतलब पांच न्यूटन तक ये पर्टिकुलर सॉलिड डिफॉर्म नहीं होगा। ओके, अब मैं इधर की तरफ गया तो मुझे टेंसाइल स्ट्रेंथ मिल रहा है दस न्यूटन। भाई साहब ये कैसे हो सकता है? हो सकता है बच्चा, इसलिए एनिसोट्रॉपिक कहलाता है ये। मतलब इधर की तरफ कुछ और टेंसाइल स्ट्रेंथ, इधर की तरफ कुछ और टेंसाइल स्ट्रेंथ, तो वैसे केस में हमने डायरेक्शन चेंज करा तो टेंसाइल स्ट्रेंथ भी चेंज हो गया। तो मतलब समझ में आ गया सर कि बेसिकली टेंसाइल स्ट्रेंथ हो या कोई भी फिजिकल प्रॉपर्टी हो, हमारे पास डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट होगा। सर कैसे सर? देखो ध्यान से बेटा, ये देखो ये रेगुलर अरेंजमेंट है। सर कहां सर? ऑब्वियसली दिख रहा है बच्चा, देखो यहां पर व्हाइट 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 व्हाइट, फिर ब्लैक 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 ब्लैक, फिर व्हाइट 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 व्हाइट, फिर ब्लैक ब्लैक ब्लैक, मतलब एक सिमिलर अरेंजमेंट बार बार रिपीट हो रहा है। देखो एक सिमिलर अरेंजमेंट बार बार रिपीट हो रहे हैं, राइट। अब सोचो अगर मैं ऐसे गया तो मुझे सारे ब्लैक ब्लैक मिले, ऐसे गया तो मेरे को व्हाइट ब्लैक व्हाइट ब्लैक मिल रहे हैं, राइट। अब आप ही बताओ अगर ब्लैक ब्लैक वाले ज्यादा पावरफुल एटम हैं, ज्यादा स्ट्रांग होल्ड होते हैं, तो हंड्रेड परसेंट है इधर की तरफ मेरे को टेंसाइल स्ट्रेंथ ज्यादा मिल रहा होगा, मतलब इधर की तरफ डिफॉर्म करना कंपेरेटिवली मुश्किल होगा। या फिर मान लेते हैं ये सारे एटम बेटर कंडक्टर हैं तो कंडक्टिविटी ज्यादा बेटर मिल रही होगी, और इधर की तरफ जाऊंगा तो bad conductor good conductor, bad conductor good conductor, bad conductor good conductor, मतलब कंडक्टिविटी भी क्या होगी, कम मिल रही होगी, राइट। या फिर Bad tensile strength, more tensile strength, bad tensile strength, more tensile strength, मतलब जो आपका जो पैटर्न है, जो आपका पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन है, वही इधर की तरफ चेंज हो गया, राइट। अब मटेरियल की प्रॉपर्टी डिपेंड करती है, अगर मैं ओवरऑल मटेरियल की बात करूं तो ओवरऑल मटेरियल की प्रॉपर्टी डिपेंड करती है उसके अरेंजमेंट्स पे, राइट। आप जब उस डायरेक्शन में जा रहे हो तो आप किस एटम से मिल रहे हो, इस पे डिपेंड करता है। तो यहां जा रहे थे तो हमें डिफरेंट मिल रहे थे, मतलब white black white black pattern मिल रहा था, और इस डायरेक्शन में गए तो हमें डिफरेंट मिल रहे हैं, ओनली ब्लैक ब्लैक मिल रहा है, राइट। या फिर अपन इधर की तरफ ऐसे गए तो हमें कुछ और मिला। तो जैसे जैसे अपन डायरेक्शन चेंज कर रहे हैं, अपन हॉरिजॉन्टल जा रहे हैं तो सारे व्हाइट मिल रहे हैं, अपन वर्टिकल में गए यहां से तो हमें सारे ब्लैक मिल रहे हैं, अपन अगर डायगोनली गए तो हमें व्हाइट ब्लैक व्हाइट ब्लैक मिल रहा है। तो मतलब क्या हो गया, हर डायरेक्शन में हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ एलिमेंट मिल रहे हैं, although different types of atom मिल रहे हैं, आयन मिल रहे हैं, जो बोलना है बोल लो। ऑल्दो थ्रू आउट अरेंजमेंट सिमिलर है, देखो ना यही अरेंजमेंट बार बार रिपीट हो रहा है, तो थ्रू आउट अरेंजमेंट सिमिलर है, लॉन्ग रेंज है ये, मतलब अरेंजमेंट सिमिलर वाले बहुत दूर तक हैं, लेकिन फिर भी अगर मैं पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करूंगा, अगर मैं पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करूंगा तो कॉम्बिनेशन डिफरेंट हो सकती है। इसीलिए we say it is anisotropic in nature, just because of arrangement is arrangement is different in this direction, in this direction and in this direction. But overall arrangement क्या है, ओवरऑल अरेंजमेंट कैसा है, तो ये लॉन्ग रेंज है, बिकॉज ऑफ सिमिलर पैटर्न बार बार क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं। आ रही बात समझ में? इसीलिए we say crystalline solid as crystalline solid as anisotropic in nature. आ गई बात समझ में बेटा? तो यही लिखा हुआ है यहां पर, अपन देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है this anisotropy is in crystal is due to the different arrangement of particle along different direction. अगर मैं ए से बी जाऊं तो रेगुलर पैटर्न है, अगर मैं सी से डी जाऊं तो रेगुलर पैटर्न है, लेकिन but pattern between pattern in A and B, A to B is different from pattern in C to D. देखो ए से बी में जो पैटर्न है वो डिफरेंट है सी से डी के पैटर्न में, right. So that is why we say what, it has different arrangement, I mean it has different what, different kind of pattern in different directions, but overall it is क्या, repeating its arrangement. That is why we say it as anisotropy, I mean anisotropic in nature. And the property, this property, the phenomena is known as what, anisotropy. चलिए नेक्स्ट है आइसोट्रॉपिक। बच्चा आइसोट्रॉपिक क्या होता है, तो मतलब जहां पर आप इधर जाओगे तो भी आपको पांच न्यूटन का टेंसाइल स्ट्रेंथ मिल रहा है, इधर की तरफ जाओगे तो भी पांच न्यूटन का ही मिल रहा है। तो जहां भी गया मेरे को पांच न्यूटन का ही, फाइव न्यूटन का ही क्या मिल रहा है, टेंसाइल स्ट्रेंथ मिल रहा है। तो आई से कि हर डायरेक्शन में प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट क्या है, सिमिलर है। और यहां पर एवरेज प्रॉपर्टी सिमिलर है, मतलब ओवरऑल प्रॉपर्टी सिमिलर है। देखो यहां पर, यहां देखो, मैं अगर ये तो अलग है। अगर मैं इसमें बात कर रहा हूं, अगर मैं ऐसे गया तो भी मेरे को एक इरेगुलर सा बड़ा छोटा बड़ा छोटा एटम मिल रहा है, इधर गया तो भी मेरे को इरेगुलर सा बड़ा छोटा एटम मिल रहा है। मतलब ऐसा कोई पर्टिकुलर पैटर्न तो है नहीं, क्योंकि होना भी नहीं चाहिए। ये कौन है, एमॉर्फस सॉलिड है, ये कौन है, एमॉर्फस सॉलिड है। तो वैसे केस में यहाँ पर हमें एज सच कोई बहुत अच्छा रिपीटेटिव पैटर्न तो ऐसे भी नहीं मिल रहा होगा, लेकिन मैं क्या देख रहा हूं ना, जैसे यहाँ रैंडमाइज मिला मेरे को हर कुछ, वैसे यहाँ रैंडमाइज मिला, तो एवरेज प्रॉपर्टी क्या होगी हर डायरेक्शन में ऑलमोस्ट सिमिलर होगी। That is why we say what, they are all they are all isotropic in nature when it is amorphous. तो यही लिखा है यहां पर कि amorphous solids are isotropic in nature. It is because there is no length, <clears throat> there is no long range order in them and arrangement is irregular along the direction, so the value of physical property would be same along any direction. आप किधर भी जाओ आपको सिमिलर प्रॉपर्टी मिल रही होगी। ये देखो फॉर एग्जांपल मेरी लाइफ अगर बहुत अरेंज है, ठीक है, तो अगर मैं अरेंज हूं तो मतलब पता है क्या है, अगर मैं अरेंज हूं इसका मतलब है कि मैं पर्टिकुलरली एक चीज में बहुत अच्छा हूं, राइट, मैं बहुत अच्छा हूं एक पर्टिकुलर चीज में, इसलिए मैं अरेंज हूं। लेट सपोज मैं पढ़ने में बहुत अच्छा हूं, तो अगर मेरे को कोई बोलेगा पढ़ने के लिए एग्जाम पूछेगा, एग्जाम देगा, तो मैं खट से टॉप करके दिखा दूंगा, राइट, क्योंकि मेरा पढ़ने की तरफ अलाइनमेंट क्या है, ज्यादा है। अब लेट सपोज कोई बोलता है मेरे को डांस करके दिखा, तो मैं अगर पढ़ने में अच्छा हूं, मैं एक अरेंज आदमी हूं, मेरे को पढ़ना अच्छा लगता है, तो मैं डांस करना अगर कोई बोलेगा तो मेरी प्रॉपर्टी वहां बिल्कुल खत्म होगी, राइट। मतलब इस डायरेक्शन में मैं कुछ और सो कुछ और हूं, मैं उस्ताद हूं पढ़ने के मामले में, और अगर मैं डांस के मामले में बात करूं तो मैं बेवकूफ हूं, है ना। लेकिन ऐसा आदमी जो पर्टिकुलरली कहीं अरेंज नहीं है, हर कुछ करता है थोड़ा थोड़ा, मतलब ऐसा नहीं है कि इसको पढ़ना ही बहुत अच्छा लगता है, डांस भी बहुत अच्छा लगता है, ये सब कुछ करता है, एक जर्नलिस्ट आदमी है, तो वैसे केस में वो पढ़ाई भी वैसा ही करेगा डमाडोल सा, और डांस भी वैसा ही करेगा डमाडोल सा, राइट। ये किसी पे ध्यान नहीं दे रहा, ये अरेंज नहीं है लाइफ में, ये बिल्कुल भी क्या है, इरेगुलर है। तो यही यहां पर है, ये इरेगुलर है, ये सब कुछ वैसा ही करेगा, हर डायरेक्शन में वैसा ही है, पढ़ने डायरेक्शन में भी वैसा ही है, डांस के डायरेक्शन में भी वैसा ही है। और अरेंज मान, अरेंज आदमी जो क्रिस्टलाइन टाइप होंगे वो क्या होंगे, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में बहुत अच्छे होंगे, दूसरे में वही चीज क्या होगी उसकी, खराब होगी, अच्छी नहीं होगी, राइट। तो वैसा ही कुछ है, अपन एग्जाम्पल से, लाइफ के एग्जाम्पल से भी इसको अच्छे से समझ सकते हैं। ओके सर, अब नेक्स्ट मूव करते हैं अगले की तरफ। क्या है अगला कि क्लासिफिकेशन ऑफ सेम। देखो क्रिस्टलाइन सॉलिड हमने क्लासिफाई किया based on two, crystalline and amorphous. अगला भी क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन उसी का है, क्रिस्टलाइन सॉलिड का ही है, लेकिन यहां पर है based on inter particle force, मतलब पार्टिकल के बीच कौन सा फोर्स लगेगा इसके ऊपर भी हम लोग आयनिक आई मीन सॉलिड्स को, क्रिस्टलाइन सॉलिड को हम फर्दर डिवाइड कर सकते हैं। पहला सुनना ध्यान से, पहला क्या था, पहला था सॉलिड को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया, क्रिस्टलाइन एंड एमॉर्फस, राइट, उनकी प्रॉपर्टीज हमने देख ली। अब क्रिस्टलाइन सॉलिड को हम फर्दर इन पांच तरह से डिवाइड कर सकते हैं, पांच नहीं चार लिखा है, चार तरह से डिवाइड कर सकते हैं। कौन कौन से, आयनिक सॉलिड, कोवलेंट या network solid, metallic solid and molecular solid. ये चार होते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड के फर्दर डिविजन्स।
सुनना ध्यान से, सॉलिड के दो डिवीजन कौन कौन से? तो सॉलिड के दो हैं, एमॉर्फस एंड क्रिस्टलाइन। अब इस क्रिस्टलाइन के चार फर्दर, आयनिक, कोवलेंट या नेटवर्क, और क्या है मेरे पास मेटालिक, और कौन सा है मेरे पास मॉलिक्यूलर। तो ये चार अलग-अलग टाइप हो सकते हैं और मॉलिक्यूलर। तो ये चार अलग-अलग टाइप हो सकते हैं इसके, किसके, क्रिस्टलाइन सॉलिड के। तो ये समझ में आना चाहिए कि और हमें जो पढ़ना है इस चैप्टर के अंदर वो क्या पढ़ना है बेटा, हमें क्रिस्टलाइन सॉलिड ही पढ़ना है, राइट। हमें एमॉर्फस सॉलिड नहीं पढ़ना है। ओके सर, समझ में आ गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं वन टू वन सबको। तो पहला है मेरा आयनिक सॉलिड। क्या मतलब है यहाँ पर? तो बच्चा यहाँ याद रखना, ionic solids are those solid which has ionic bond between the particles. मतलब, मतलब अगर मान लो एक सॉलिड है जो ए और बी से मिलकर बना है, तो इस ए और बी के बीच में जो तुम्हारे पास फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो कौन सा होना चाहिए? तो अगर ये प्लस और ये माइनस होना चाहिए तभी बनेगा आयनिक सॉलिड। बिकॉज ऑफ आपको पता है आयनिक कंपाउंड तभी बनते हैं जब एक कैटायन हो और एक एनायन हो, राइट। तो अगर हमने यहां पर दोनों को जोड़ा तो यहां पर आयनिक बॉन्ड बनेगा। तो अपन बोल सकते हैं आज के बाद से कि आयनिक सॉलिड वो होते हैं जहां पर बॉन्ड कौन सा होता है, आयनिक बॉन्ड होता है, राइट। ये पहली बात है। दूसरा होता है बेटा आयनिक सॉलिड जो होते हैं ये सबसे अच्छे वाले होते हैं क्रिस्टलाइन में भी। क्रिस्टलाइन सॉलिड्स के अंदर सबसे स्ट्रॉन्ग फोर्स जो लग सकता है वो कौन सा है, आयनिक फोर्स लग सकता है। दैट इज वाई जो आयनिक सॉलिड्स होते हैं ये बड़े ही क्या होते हैं, शार्प मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट वाले होते हैं। Sharp melting point and boiling point, क्योंकि इसके अंदर का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा है, राइट। तो इसका जो शार्प मेल्टिंग पॉइंट मिलेगा आपको, और साथ में जो बॉन्ड जो इस पर्टिकुलर सॉलिड बनाने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, that particular bond will be ionic bond. उसके बाद जो आयनिक सॉलिड्स होते हैं they are conductor, they are conductor, right, they are conductor. लेकिन कहां पर? तो कंडक्टर ये होते हैं कहां पे बच्चा? तो कंडक्टर होते हैं ये अपने मोल्टन स्टेट में। कहां पर बच्चा? मोल्टन स्टेट, मतलब जहां पर ये पिघला हुआ हो, मतलब जहां पर इसके पास फ्री आयंस हो। मोल्टन स्टेट का मतलब होता है फ्री आयंस। और कंडक्टर होने के लिए they are conductor of electricity, लिख लो इलेक्ट्रिसिटी कहां पे, तो मैं बोलूंगा they are conductor of electricity कहां पर, तो फ्री मोल्टन स्टेट में। क्यों ऐसा है सर? क्योंकि फ्री आयंस इसके पास है। याद रखना बच्चा कि कभी भी अगर कोई कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का तो उसके पास फ्री आयन का होना बहुत जरूरी है। तो कंडक्टर स्टेट होगा कौन सा वाला? तो कंडक्टर तब होगा जब मोल्टन स्टेट होगा, या नहीं तो एक्वस मीडियम के अंदर। एक्वस मीडियम के अंदर मतलब इसके अंदर भी क्या होगा, इसके अंदर भी फ्री आयंस होंगे, और जब इसके अंदर जाने के बाद ये फ्री आयंस में ब्रेक हो जाएगा तो ये क्या करेगा, तो ये तुम्हारा कंडक्शन शुरू कर देगा। तो याद रखना कंडक्टर बनने के लिए वी नीड फ्री आयंस। अगर फ्री आयंस नहीं है तो कंडक्टर नहीं हो सकते वो, राइट। तो मोल्टन स्टेट में भी फ्री आयंस है और एक्वस मीडियम के अंदर भी फ्री आयंस है। दैट इज वाई वी से कि पर्टिकुलरली अगर आपको आयनिक सॉलिड के अंदर कंडक्शन चाहिए तो we need to have either molten state और एक्वस मीडियम, राइट। उसके बाद तो दो पॉइंट तो चेक हो गई। तीसरा पॉइंट, आई मीन तीन पॉइंट तो चेक हो गई। तीसरा चौ-, मतलब तीसरा चौथा पॉइंट हो गया कि सुनना ध्यान से बेटा, अब चूंकि आयनिक इंटरेक्शन शो कर रहे हैं, right, sharp melting point, boiling point होगा इसके अंदर, कंडक्टर हो जाएंगे इलेक्ट्रिसिटी के, और साथ में अगर आप देखोगे तो ये कंपेरेटिवली क्या होंगे, हार्ड होंगे, ये सॉफ्ट नहीं होंगे, ये कैसे होंगे, कंपेरेटिवली हार्ड होंगे, मतलब ये हार्ड दिख रहे होंगे, हार्ड अपीयरेंस में भी दिख रहे होंगे, आपको लग रहे होंगे, तो अगर आप उसको टच करोगे तो you will find kind of hardness in this particular क्या, आयनिक सॉलिड्स। तो ये ध्यान रखना बच्चा, ये चार पॉइंट वगैरह आपको आती है तो that is more than sufficient, right, to crack, to क्या बताओ, to tells about, to tell about the ionic solids. तो आयनिक सॉलिड में ये चार पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है वो आपसे पूछ ले कि बताओ NaCl सॉलिड ये क्या है, कौन सा सॉलिड है ये, तो NaCl सॉलिड ये आयनिक सॉलिड है, हाँ बिल्कुल है sir, Na plus Cl minus होता है। KCl सॉलिड कैसा है, आयनिक सॉलिड है, राइट। हमने लिखा CaF2 सॉलिड, ये भी क्या है, आयनिक सॉलिड है, क्यों, Ca2 प्लस और F का माइनस, तो यहाँ भी क्यूटाइन एनायन है, तो ये सब के सब क्या है, आयनिक सॉलिड के एग्जाम्पल हैं। सर क्या यहाँ पर इस स्टेट में, Solid State में क्या कंडक्टर होंगे ये, तो आंसर इज नो। क्यों, बिकॉज अब Solid State में आप इसके पास फ्री आयन नहीं है, Solid State में इनके पास फ्री आयन नहीं है। अगर फ्री आयन नहीं है तो ये क्या करेंगे, कंडक्शन भी नहीं कर सकते। क्यों, क्योंकि हमारे पास फ्री आयन का होना बहुत जरूरी है अगर कंडक्शन चाहिए। किसके अंदर कंडक्शन चाहिए, उस पर्टिकुलर आयनिक या किसी भी पर्टिकुलर सब्सटेंस के अंदर, राइट। अगर कोई भी चीज कंडक्टर है तो मतलब है या तो उसके पास फ्री आयन होगा या नहीं तो उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, दोनों में से कुछ अगर होगा तभी वो कंडक्टर बन सकते हैं, अदरवाइज वो कंडक्टर नहीं बन सकते हैं। तो Solid State में दे आर नॉट कंडक्टर, लेकिन वही लिखा हुआ है NaCl मोल्टेन, तो बोलो होगा, हाँ बिल्कुल होगा सर, अब इस बार हो जाएगा, फ्री आयंस आ गई। अच्छा अगर कोई बोलेगा मोल्टेन, अगर कोई बोलेगा NaCl एक्वस, अब होगा, हाँ होगा, क्यों, एक्वस मीडियम में भी ब्रेक हो जाएगा इसमें Na प्लस और Cl माइनस में, तो आयनिक आयंस मिल गए, आयंस मिलने के साथ क्या करेंगे, ये कंडक्शन शुरू कर देंगे। तो this was all about the ionic solid बच्चा, इसके ऊपर कुछ ऐसा नहीं आएगा। हो सकता है एग्जाम्पल पूछ रहे तो एग्जाम्पल में याद रखना कि अगर एक मेटल और एक नॉन मेटल है, सुनना ध्यान से, एक मेटल और एक नॉन मेटल है, देखो metal non metal, metal non metal, metal non metal, तो वैसे केस में ये सब के सब क्या है, आयोनिक सॉलिड हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, और सर कोई एग्जांपल है, हाँ एग्जांपल है, जैसे CSCl, देखो ये भी आयोनिक सॉलिड है। तो बच्चा मेटल में भी कौन से मेटल, तो मेटल में भी वो मेटल जो काफी ज्यादा रिएक्टिव मेटल्स होते हैं, जैसे कि sodium, potassium, calcium, caesium, strontium, barium, lithium, ये सब क्या है, काफी रिएक्टिव मेटल्स होते हैं, और इस कारण से ये जनरली क्या करते हैं, आयनिक सॉलिड्स का फॉर्मेशन करते हैं। तो आई होप ये आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है कोवलेंट और नेटवर्क सॉलिड। ये क्या होता है सर, तो बेसिकली कोवलेंट और नेटवर्क सॉलिड वो होते हैं जहां पे ढेर सारे कोवलेंट बॉन्ड्स होते हैं।
समझ में आ रही बात बच्चा? बहुत सारे कोवेलेंट बॉन्ड अगर एक साथ अरेंज्ड हैं तो समझ जाना वो या तो कोवेलेंट या तो नेटवर्क सॉलिड है। सर एग्जांपल दे दो, एग्जांपल ले लो बच्चा, बहुत सिंपल है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर कि देखो ये डायमंड सुना होगा आप लोगों ने, काफी इंपॉर्टेंट है, हाथ में लोग पहनते हैं डायमंड को, राइट। तो हाथ में अगर डायमंड को आपने देखा होगा उंगलियों में, सॉरी हाथ में नहीं उंगलियों में, रिंग में पहनते हैं बच्चा, है ना। सर हमने तो नहीं पहना है। अरे वेट कर लो थोड़ा, हो जाएगा, तुम्हें भी मिलेगा डायमंड की अंगूठी, लेकिन उसके लिए आज के लिए क्या करना पड़ेगा, आज बहुत मेहनत करना पड़ेगा। सर आपके हाथ में नहीं है। अरे तो मैं उस लायक नहीं हूँ ना बेटा, इस कारण से मेरे हाथ में नहीं है और तुम्हारे हाथ में होगा, क्योंकि तुम मन से पढ़ाई करोगे, तुम टॉप मारोगे, तुम रिजल्ट लाओगे और उसके बाद लोग तुम्हारी बोली लगाएंगे। हाँ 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 हाँ, देखो शर्मा गया, मुस्कुरा रहा है। अरे अभी पहले पढ़ाई करना पड़ेगा, उसके लिए तभी कोई डायमंड की अंगूठी देगा। सर क्यों सर, हम खरीद नहीं सकते क्या? हाँ हाँ खरीद तो सकते ही हो, लेकिन तुम्हें क्या डायमंड की जरूरत बच्चा, तू तो खुद डायमंड है, और इसके लिए हाँ उंगली में पहनने की जरूरत नहीं है, तू पूरा चलता फिरता डायमंड है। तेरे अंदर जो बात है ना वो डायमंड के अंदर कभी हो ही नहीं सकती। डायमंड तो एक क्या है, एक सिंपल सा चमकता हुआ कुछ है, आपकी तो पूरी पर्सनालिटी चमकती हुई है भाई, लेकिन इसमें और पॉलिश की रिक्वायरमेंट है। आपको पता है जब डायमंड भी पहली बार मिलता है अर्थ के क्रस्ट या कहीं भी जहां भी उसको माइनिंग्स के अंदर ढूंढते हैं, तो डायमंड उतना ज़्यादा मतलब बहुत चमकीला नहीं होता। हमें लगता है ना डायमंड चमकीला ऊपर भगवान ने बना के भेजा, उसको यहाँ पर कटिंग करते हैं। फिर आपने तो गुजरात में सुना होगा बहुत सारी कंपनीज है जो कटिंग करती है डायमंड की। तो डायमंड की जब कटिंग होती है किसी कटिंग टूल्स के साथ, उसकी शार्पनिंग होती है, तब जाके डायमंड अपने शेप में आता है, जहां पर वो चमकना शुरू कर देता है, राइट। तो वैसे ही आपकी भी कटिंग हो रही है इस, इसको पढ़ा के आपको भी शार्प किया जा रहा है पढ़ा के, ताकि आप भी चमकना शुरू कर दो। और I am the diamond cutter for you anyways. चलो अब सुनो बेटा, अब यहां पर कार्बन जो है ढेर सारे कोवेलेंट बॉन्ड के साथ जुड़ा हुआ है, राइट। अब अगर ढेर सारे कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, नॉट ओनली दिस, बहुत सारे ऐसे हैं, मतलब इनफाइनाइट नंबर ऑफ बॉन्ड्स। तो वैसे केस में अपन बोलेंगे कि पर्टिकुलरली सर ये जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है ये टेट्राहेड्रल होता है, एक कार्बन चार कार्बन से जुड़े होते हैं और ये इस तरह से अरेंज्ड होते हैं अच्छी तरह से, ताकि ये पूरा का पूरा डायमंड जैसा, आई मीन डायमंड जो आपको दिखता है ना, उसमें कार्बन टेट्राहेड्रल होता है। टेट्राहेड्रल का मतलब टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री लेके रखा होता है और हाइब्रिडाइजेशन उसकी एस पी थ्री होती है, लेकिन काम का भी नहीं तुम्हारे लिए। अभी बस काम का ये है कि डायमंड जो है उसके अंदर ढेर सारे कोवलेंट बॉन्ड है, that is why we say it is a network of covalent bond, right? It is the network of covalent bond and that is why they are also known as covalent solid या network solid, covalent network solid, covalent network solid. तो यहां पर देखो ध्यान से बेटा, कोवलेंट बॉन्ड का नेटवर्क बना दिया मैंने, इस कारण से ये कोवलेंट नेटवर्क सॉलिड कहलाता है। और भी बहुत सारे एग्जांपल हैं, सिलिका है, राइट, सिलिका एस आई ओ टू आपको सुना होगा, एस आई ओ टू, वो भी क्या है, कोवलेंट नेटवर्क सॉलिड होता है। सिलिकॉन कार्बाइड है, वो भी क्या है, कोवलेंट नेटवर्क सॉलिड है। तो वैसे ही केस में बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो कोवलेंट नेटवर्क सॉलिड होते हैं। अब इनकी क्या प्रॉपर्टी होती है सर? तो इनके अंदर क्या होता है, इनके अंदर अगर मान लो ग्रेफाइट की बात करता हूँ, ग्रेफाइट भी क्या है, कोवलेंट नेटवर्क सॉलिड है। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो इसके अंदर में भी क्या होते हैं, मेजॉरिटी वैसे होते हैं जिसका, जिसका क्या होता है, हार्डनेस बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि, जैसे कि डायमंड है, ये बहुत हार्ड होते हैं, आपको पता होगा one of the hardest natural substance, I mean natural जो अकर है वो डायमंड ही है। तो डायमंड बहुत हार्ड होते हैं। मोस्टली जितने भी कोवलेंट नेटवर्क कंपाउंड हैं वो सब के सब बहुत हार्ड होते हैं। तो इसलिए अपन लिखेंगे इसमें कि जनरली हार्ड इन नेचर। ये जनरली कैसे होते हैं बेटा, जनरली हार्ड होते हैं, जनरली हार्ड होते हैं। उसके बाद, उसके बाद सर क्या, उसके बाद इसके पास भी क्या होता है, sharp melting point, boiling point. क्योंकि बहुत ज़्यादा इसके अंदर क्या है, कोवलेंट बॉन्ड है, तो शार्प मेल्टिंग पॉइंट होता है इसका। बहुत शार्प का मतलब हाई बोलेंगे, high melting point, right. Sharp का मतलब बच्चा यहाँ पे हाई है, राइट। और उसके बाद अगर मैं बात करूं तो they are generally insulator of electricity. तो insulator, insulator of, insulator of electricity. इसका एक एक्सेप्शन क्या है, तो ग्रेफाइट, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी। लेकिन ग्रेफाइट होते हैं कंडक्टर, इसलिए मैं लिख दूंगा यहाँ पर जनरली, इसीलिए मैं यहाँ लिख दूंगा बच्चा जनरली। क्यों? क्योंकि हमें पता है देर आर एक्सेप्शंस, और यहाँ पे एक्सेप्शन क्या है, ग्रेफाइट बहुत फेमस एक्सेप्शन है। ग्रेफाइट भी क्या है, एक कोवलेंट नेटवर्क कंपाउंड ही है और उसके अंदर कंडक्टिविटी देखी जाती है just because of free electrons, याद रखना बच्चा। तो इसलिए ग्रेफाइट बस एग्जाम्पल ऐसा है जो क्या है, इंसुलेटर होते हैं, और ग्रेफाइट सॉफ्ट भी होता है, ये हार्ड होते हैं, ग्रेफाइट सॉफ्ट होता है। तो इसीलिए ग्रेफाइट इस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं कर रहा, इस कारण से मैंने लिखा जनरली हार्ड। और शार्प मेल्टिंग पॉइंट वो सबकी होती है, चाहे वो ग्रेफाइट हो, चाहे सिलिका हो, चाहे सिलिकॉन ऑक्साइड हो, चाहे वो सिलिकॉन कार्बाइड हो, चाहे वो डायमंड हो, सबकी मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा होती है। लेकिन इंसुलेटर कौन है कौन नहीं है, तो most of the most of them are insulator. Diamond का भी इंसुलेटर है, सब इंसुलेटर हैं एक्सेप्ट कौन, ग्रेफाइट। उसके बाद सारे हार्ड होते हैं, एक ग्रेफाइट है जो सॉफ्ट है, और इस कारण से हम इवन ग्रेफाइट को एज अ ड्राई लुब्रिकेंट भी यूज़ करते हैं, क्योंकि ग्रेफाइट जो होते हैं वो लेयरी स्ट्रक्चर होता है, उसके अंदर ढेर सारे लेयर्स बने होते हैं बच्चा। और ये याद रखने वाली बात है कि यहाँ पर ग्रेफाइट का अगर मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूँ तो ग्रेफाइट जो होते हैं ये लेयरिंग फॉर्म में बना के रखे हैं अपने, तो ये इन्होंने लेयर बना रखा है ऐसे करके, तो ये लेयर्स आपस में अटैच होते हैं through a very weak force that is known as van der Waals force. तो ये वेरी वीक फोर्स से लेयर बना के रखा होता है। एक लेयर मान लो ये बनाया मैंने, दूसरा लेयर मान लो मैंने ये बनाया, तो इनके बीच में जो एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है, दैट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होगा वो एक वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। दैट इज वाई वी से कि they are I mean they displaces, right, वो अपने प्लेस से डिस्प्लेस हो जाते हैं। सर कैसे होता है? तो यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे से अट्रैक्शन फोर्स एक लग रहा होगा हल्का सा अट्रैक्शन, और ये जो अट्रैक्शन लग रहा है हल्का सा, ये तुम्हारा कौन सा अट्रैक्शन है? तो ये तुम्हारा अट्रैक्शन है van der Waal force, van der Waal force of attraction. मैं लिख रहा हूं बच्चा, आप लोगों को खुद से लिखना है, van der Waal force of attraction. और ये एक वीक फोर्स होता है बिटवीन द लेयर्स। आपस में तो काफी स्ट्रांग है ये, आपस में काफी स्ट्रांग है, अंदर में इलेक्ट्रॉन मूव भी कर रहा होता है, इसके, इसके स्ट्रक्चर में इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा होता है। इस कारण से हम क्या बोलते हैं, they are conductor of electricity, क्योंकि मैंने बताया था इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने के लिए या तो फ्री आयन चाहिए या नहीं तो क्या चाहिए बेटा, इलेक्ट्रॉन चाहिए फ्री वाले। तो इसके अंदर आयन फ्री नहीं है, इलेक्ट्रॉन फ्री है। तो हो सकता है ये भी क्वेश्चन आ जाए कि ग्रेफाइट के अंदर कंडक्टिविटी क्यों आती है, तो due to free ion, no no no, due to free electron, yes, ये फ्री के कारण, फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण ये कंडक्टिविटी शो कर रहे होते हैं। अब वैन डर वाल फोर्स कैसा होता है बेटा, तो ये वीक फोर्स होता है बच्चा, ये वीक फोर्स होता है, राइट। तो सुनना ध्यान से बेटा, अब इसके इस लेयर को तोड़ने में बहुत मुश्किल है, इसके इस लेयर को तोड़ना बहुत मुश्किल है, लेकिन इनके लेयर्स के बीच अगर एक फोर्स लगा दें तो डिस्प्लेस करना बहुत आसान है, राइट। मतलब अगर हल्का सा भी फोर्स लगाओगे ना तो ये लेयर डिस्प्लेस हो जाते हैं, और इसीलिए इसको हम एज ए पेंसिल यूज करते हैं। क्यों? पेंसिल से जब अपन लिखते हैं फोर्स लगा के तो क्या होता है, उनके लेयर डिस्प्लेस होके आपके कॉपी पे रह जाते हैं, आपके नोटबुक पे रह जाते हैं, और जिस इंप्रेशन को हम क्या बोलते हैं, राइटिंग बोलते हैं, राइट। तो राइटिंग के काम में आता है ये बहुत अच्छे से, और इसीलिए ग्रेफाइट से हम पेंसिल का फॉर्मेशन करते हैं। और चूंकि ये लेयर डिस्प्लेस हो रहे हैं, मतलब फिसल रहा है, राइट। जैसे अपन जाते हैं ना कभी, अ, पानी यहाँ पे रहता है तो पैर फिसल जाती है। क्यों फिसल जाती है बेटा? तो फिसल इसलिए आती है पैर जस्ट बिकॉज ऑफ नीचे में लेयर डिस्प्लेस हो जाते हैं, पानी तुरंत से डिस्प्लेस हो जाता है, तो पैर को लेकर साथ में निकल जाता है, और जिस कारण से हम गिर जाते हैं, तो अपन बोलते हैं फिसल रहा है पैर, है ना। वैसे ही इसको भी हम यूज करते हैं, इसके पाउडर को एज अ ड्राई लुब्रिकेंट। कहां पर? मैकेनिकल इंडस्ट्री के अंदर। मैकेनिकल इंडस्ट्री में क्या होता है, हीटिंग बहुत ज्यादा आती है, वहां पर हीटिंग जनरेशन ज्यादा होता है just because of friction of metals. तो दैट इज वाई इसको as a dry lubricant use करते हैं, जो हीटिंग में भी जलता नहीं है, ये जलते नहीं है। याद रखना ग्रेफाइट जो होता है इसका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है, मेल्टिंग पॉइंट इनके बहुत हाई होते हैं, इसलिए हाई टेम्परेचर तक भी क्या करता है, ये विथ स्टैंड करता है, ये रुका रहता है, ये डटा रहता है, ये आपकी तरह होता है, क्योंकि आप भी मुश्किलों में भी आप झुकते नहीं हो, आप लगे रहते हो, और तब तक लगे रहते हो जब तक कि आपका, आपके मन के हिसाब से सिलेक्शन ना हो जाए। और मुझे पता है कि आप लोग बहुत मेहनत भी कर रहे हैं इसके लिए, राइट। तो बच्चों यहां पर इसको कहाँ यूज करते हैं बेटा, एज अ लुब्रिकेंट यूज करते हैं। ड्राई क्यों बोला? क्योंकि ये लिक्विड तो है नहीं, ये क्या है, सॉलिड है, तो इसलिए इसको ड्राई लुब्रिकेंट बोलते हैं। बट ये काम का तुम्हारे लिए इंफॉर्मेशन वाइज है, हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि ग्रेफाइट जो है मोलिकुलर सॉलिड है, बोलेगा हाँ। ये कैसा होता है, हार्ड या सॉफ्ट? तो answer is it is, sorry molecular solid नहीं, कोवलेंट सॉलिड है, नेटवर्क सॉलिड है। तो ये कैसा होता है, हार्ड या सॉफ्ट? तो मेरा आंसर होगा it is soft in nature. साथ में क्या ये कंडक्टर या इंसुलेटर? तो answer is conductor in nature. और उसके बाद पूछेगा क्या हम ये <coughs> इनका मेल्टिंग पॉइंट शार्प होता है? तो आंसर इज यस, शार्प होता है। कोई पूछेगा कंडक्टर क्यों होता है? तो answer is just because of free electrons. Answer होगा free electrons, not free ions, याद रखना बच्चा। चलिए, तो ये तीन प्रॉपर्टीज हैं जो आपको पता होनी चाहिए। सर चौथी प्रॉपर्टी जो आपने बोला क्या है इसके बीच का रीजन, आखिर ये कैसे जुड़े हुए हैं? तो आंसर है just because of number of covalent bonds. तो many covalent bonds, many covalent bonds, covalent bond इतने सारे हैं, इस कारण से ये सॉलिड बना के बैठा हुआ है, ठीक है। तो ये नेटवर्क ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड, ऐसे तो network of covalent bond, network of covalent bond ये होते हैं, ये होता है, इस कारण से we call it as network solid, network of covalent bond, इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं, नेटवर्क सॉलिड। चलिए नेक्स्ट है आपके पास metallic solid. What is metallic solid बच्चा? तो जहां मेटल हो, राइट, तो मतलब मेटल मेटल के बीच में काफी अच्छा फोर्स होता है, जो मेटालिक बॉन्ड कहते हैं उसको, इस कारण से सॉलिड की तरह बिहेव करते हैं। और याद रखना मेटालिक बॉन्ड क्या होता है बेसिकली, तो इलेक्ट-, इसके एटम्स के बीच में, एक इसके एटम्स के बीच में फ्री इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स बने हुए रहते हैं, और यही फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे ये इनके यहाँ पर इन साइड्स में, मतलब जहाँ जहाँ पे जगह खाली है ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे भरे रहते हैं। और इलेक्ट्रॉन्स आते कहाँ से है सर? तो ये इन्हीं मेटल से ही आते हैं, बाहर से कहीं से नहीं आते, इन्हीं मेटल से ही आते हैं। बिकॉज आपको पता होगा कि मेटल्स होते हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिव, तो वो आराम से इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं, और वो लूज इलेक्ट्रॉन जो होता है वो उनके लैटिस के अंदर, मतलब उनके स्ट्रक्चर के अंदर होता है। लैटिस सर क्या होता है? लैटिस छोड़ दो, अभी सुन लो, स्ट्रक्चर के अंदर होता है, और उसी स्ट्रक्चर के अंदर वो एज अ बाइंडर काम कर रहे होते हैं। मतलब जो फेविकॉल लगाते हैं ना अपन चिपकाने के लिए, तो ये वो फेविकॉल है। कौन? इलेक्ट्रॉन। तो electron acting as a binder, और ऐसे electron acting as a Fevicol. Fevicol बोलना सही नहीं रहेगा, binder is the correct right, right, right word. तो they act as a binder and that is why atoms काफी क्लोजली प्यार से हेल्डेड होते हैं मेटल के, और इसीलिए सॉलिड का रूप धारण कर लेते हैं। तो इसीलिए अगर कोई पूछेगा कि why metallic is, I mean metals are solid, तो answer is because of metallic bond. तो ये सर यही जो बाइंडर वाला काम है ना, इसी को हम लोग मेटालिक बॉन्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? बिकॉज ऑफ मेटालिक बॉन्ड। तो यही जो बाइंडर वाला काम है, ये जो बाइंडर वाला काम है, यही बाइंडर वाला काम इसको क्या करता है, मेटालिक बॉन्ड का नाम देता है। तो मेटालिक बॉन्ड क्या है? Nothing but electron binders are nothing but metallic bonds. और इसीलिए चूंकि इलेक्ट्रॉन का काफी बहाव है, दिख रहा है मेरे को, इसीलिए हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन सी मॉडल, इलेक्ट्रॉन का समंदर।
मेटालिक बॉन्ड को एक्सप्लेन करने के लिए we have electron sea model, मतलब इलेक्ट्रॉन के समंदर वाला मॉडल। समंदर कहाँ से आया सर? अरे यही बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है ना बेटा, इसलिए इसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन सी मॉडल, राइट। अच्छा, उसके बाद सर क्या होगा? उसके बाद अगर देखा जाए तो मेटालिक बॉन्ड के अंदर और क्या सर, मेटालिक, मेटालिक सॉलिड के अंदर और क्या होता है? तो इसके अंदर sharp melting point, boiling point होती है, शार्प एमपी एंड बीपी होता है, राइट। एमपी काफी शार्प है, मतलब एमपी काफी हाई है। एमपी क्या है सर? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट? नहीं नहीं नहीं, मेल्टिंग पॉइंट होता है। आड़ी बात समझ में। मध्य प्रदेश? नहीं नहीं नहीं, मेल्टिंग पॉइंट होता है, तो इसका मेल्टिंग पॉइंट काफी ज्यादा होता है बच्चा। उसके बाद सर अगला क्या इंपॉर्टेंट है? तो इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट है बेटा कि they are conductor, right. They are conductor किसका? कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। क्यों सर? जस्ट बिकॉज ऑफ अपन देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली बच्चा कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं मेरे को। तो अगर कोई पूछेगा मेटल्स क्यों कंडक्टर होते हैं, ड्यू टू फ्री इलेक्ट्रॉन्स या ड्यू टू फ्री आयंस, तो आंसर क्या है? Due to free electrons, right. तो कंडक्टर होते हैं मेटल किसके? इलेक्ट्रिसिटी के, just because of they have free electrons inside the structure. उसके बाद सर अगला कुछ और बताओ। हाँ अगला भी बताता हूँ बेटा। अगला है इसके अंदर कोई पूछेगा क्या हार्ड होता है, तो हाँ मेटल्स हार्ड होते हैं बेटा। अगर मैं बेसिकली मेटल दोनों तरह के होते हैं, हार्ड और सॉफ्ट, लेकिन जिस मेटल की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ वो मोस्टली हार्ड है, जैसे कि आयरन है, राइट। तो हार्ड के भी ना अपने एग्जाम्पल हैं, जैसे आयरन है, राइट, कैडमियम है, निकल है, ये सब हार्ड मेटल्स हैं, राइट। और अगर मैं सॉफ्ट की बात करूं तो सॉफ्ट भी होते हैं मेटल्स, जैसे कि आपको पता होगा पोटेशियम है, सोडियम है, राइट, लिथियम है, सब सॉफ्ट मेटल्स हैं। तो ऐसे अपन स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ अगर कोई पूछेगा मेटालिक फिजिकल, आई मीन जो, जो मेटल फिजिकली काफी स्ट्रांग होते हैं वो कैसे, तो आंसर इज हार्ड। एग्जाम्पल है sir iron, cadmium, nickel, chromium, है ना, ये सब हार्ड मेटल्स हैं। और सॉफ्ट में कौन है सर? पोटेशियम, सोडियम, लिथियम, जो काफी केमिकली एक्टिव होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं। आपको पता होगा कि ये रिएक्शंस में काफी ज्यादा जल्दी रिएक्ट कर जाते हैं, इसलिए सॉफ्ट मेटल होते हैं। तो आई होप आपको ये प्रॉपर्टीज मेटालिक सॉलिड की बिल्कुल समझ में आ गई होगी। अब अपन बात करेंगे next, there is molecular solid. What is that molecular solid? तो बच्चा मॉलिक्यूलर सॉलिड में molecular force of attraction is the main reason behind the solid structure. तो सर मतलब हो गया क्या? मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो नेट फोर्स है जो इनके मॉलिक्यूल को पास मिला के रख रहा है, देखो नाम से क्लियर है मॉलिक्यूलर मतलब क्या? मतलब ऐसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो मॉलिक्यूलर हो, मतलब molecular force of attraction. Sir कौन सा होता है वो? तो बच्चा molecular force of attraction generally कौन होता है? हाइड्रोजन बॉन्ड, राइट, या van der Waals force of attraction, जो क्लास 11th के केमिकल बॉन्डिंग में आपने पढ़ा होगा कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्या मेटा मॉलिक्यूलर फोर्स और molecular bond, and those two types are hydrogen bond और van der Waals force of attraction. और फिर van der Waals force of attraction further बहुत तरह से होते हैं, लेकिन हमें इतना ध्यान रखना है कि मॉलिक्यूलर सॉलिड जो बनते हैं वो मॉलिक्यूलर सॉलिड बनते हैं मॉलिक्यूलर बॉन्ड के कारण। तो molecular bond is the main reason behind. तो मैं बोलूंगा यहां पर molecular bond, molecular bond होता है इनके बीच में, that is why they are held it together and that is why they are solid in nature. तो कोई पूछेगा what is the responsible force, तो आंसर इज मॉलिक्यूलर बॉन्ड। उसके बाद कोई बोलेगा सर इसमें क्या होता है, तो ये जनरली सॉफ्ट होते हैं नेचर के और इनका मेल्टिंग पॉइंट काफी लो होता है, तो लो मेल्टिंग पॉइंट लेके चलेंगे। इसका एग्जाम्पल सर दे दो सर, एग्जाम्पल है बच्चा बहुत सारा, जैसे आयोडीन सॉलिड, आई टू सॉलिड पता होगा तुम्हें, C O two solid, carbon dioxide solid आपको भी पता होगा, इसको हम लोग ड्राई आइस बोलते हैं, राइट। जैसे आइस है, है ना, तो ये सब एग्जाम्पल क्या है जहां पर मॉलिक्यूलर फोर्स लग रहा होगा इनके बीच में। आयोडीन के बीच में मॉलिक्यूलर फोर्स लगता है, कौन सा वाला, London force of dispersion. Carbon dioxide के बीच लगता है London force of dispersion. Ice के बीच में लग रहा होता है हाइड्रोजन बॉन्ड। ये सारे मॉलिक्यूलर फोर्स हैं, that is why we call them as molecular solid. आ रही बात समझ में? या फिर तुम्हें कोई भी ऐसा मॉलिक्यूल दे दे, लेट सपोज सल्फर ट्राइऑक्साइड दे दिया एस ओ थ्री और बोला बताओ ये क्यों सॉलिड है, तो इनके पीछे में भी रीजन है कि एक तो उसका रीजन होता है जस्ट बिकॉज पॉलीमेरिक होते हैं, लेकिन अगर इन जनरल क्वेश्चन आ जाए तो अपन क्या बोलेंगे, molecular solid just because of molecular bond exist करते हैं। तो मॉलिक्यूलर बॉन्ड एग्जिस्ट करना the reason behind molecular solid. जितने भी मॉलिक्यूलर सॉलिड होंगे उनके बीच में मॉलिक्यूलर बॉन्ड लग रहा होगा, और वो कौन-कौन से हैं, तो वो है तुम्हारे पास आइदर हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड या van der Waals force of attraction. तो सर यहां क्या लग रहा है, तो यहां लग रहा है van der Waals force of attraction. यहां क्या लग रहा है सर, तो यहां भी लग रहा है van der Waals force of attraction. Sir यहां क्या लग रहा है सर, यहां लग रहा है सर बच्चा hydrogen bond, H bond. Sir इसमें कौन सा टाइप है इसका, तो इसका टाइप होता है बेटा इंड्यूस्ड डायपोल या London force, induce dipole, induce dipole, ये टाइप होता है इसका, इंड्यूस डायपोल, इंड्यूस डायपोल, ये type of van der Waals force है। ये कौन सा है सर, इसके अंदर बेटा वही होता है, induce dipole, induce dipole, induce dipole, ये इनके अंदर भी यही लगता है। आ गई बात समझ बेटा, ये होता है। तो ध्यान रखेंगे बच्चा, हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए why I two is molecular solid, what is the molecular force acting between the two ionic molecules. तो answer is the force of attraction between the two ion, uh, I2 molecule is van der Waals force of attraction and type is induced dipole, induced dipole. चलिए नेक्स्ट की तरफ मूव करते हैं। Now we start with the crystalline lattice. यहां से शुरू होता है आपका जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर्स पढ़ रहे थे, क्रिस्टलाइन सॉलिड स्ट्रक्चर पढ़ रहे थे, उसके अंदर की फर्दर स्टडीज। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं बच्चा क्रिस्टल लैटिस सिस्टम, राइट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, one of the most weightage रखता है इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर। क्रिस्टल लैटिस क्या होता है सबसे पहले ये समझते हैं। तो ऑब्वियसली क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हम पढ़ रहे हैं और उसके अंदर हमने अभी जस्ट टाइप्स देखे हैं, कौन-कौन से टाइप्स होते हैं इनके।
अब उसके बाद हम फर्दर अब उनका अरेंजमेंट देख रहे हैं, आखिर एटम कैसे अरेंज होते हैं, आयन कैसे अरेंज होते हैं, मॉलिक्यूल्स कैसे अरेंज होते हैं इस पर्टिकुलर सिस्टम के अंदर। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये क्या बोलता है, regular three D, right, three D arrangement of points, regular three D arrangements of point, मतलब पॉइंट का मतलब यहाँ पर पार्टिकल्स हैं, constituent particles in space is called crystal lattice. मतलब अगर सारे के सारे एटम ऐसे अरेंज हों एक पर्टिकुलर स्पेस में, एक पर्टिकुलर स्पेस में, एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट के अंदर, तो we call it as lattice. अब इस लैटिस के अंदर देखोगे आप कि ढेर सारे, ढेर सारे क्यूब्स बने हुए हैं और एक एक क्यूब जो यहाँ पर बना हुआ है, चाहे क्यूब बोलो या क्यूबाइड बोलो या जो बोलना हो, क्योंकि यहाँ पर हमने क्यूब बना रखा है, ऑल्दो यहाँ पे क्यूबाइड भी हो सकता है और डिफरेंट टाइप्स ऑफ ज्योमेट्री भी हो सकती है, different types of structure shape भी हो सकते हैं। तो वैसे केस में मैं बोलूंगा यहां पर जो एक यूनिट है जो बार-बार रिपीट हो रहा है पूरा लैटिस को बनाने में, तो उसमें से जो एक यूनिट ये वाला दिख रहा है, that is known as unit cell. याद रखना बच्चा, यूनिट सेल क्या होता है कि इसके अंदर जो एक आपको दिख रहा है ये क्यूब के, एक जो पर्टिकुलर क्यूब है जिससे कि पूरा का पूरा ये स्ट्रक्चर बना हुआ है, तो ये जो रिपीटेटिवली जो चीजें दिख रही हैं आपको, this is known as unit cell, this is known as unit cell. उसके बाद जो ये तुम्हारा पॉइंट है, ये वाला दिख रहा है, इसको बोलते हैं हम लोग लैटिस पॉइंट। मतलब जहां जहां एटम हो वो सब के सब क्या होते हैं, लैटिस पॉइंट होते हैं। तो मगर आपसे कोई पूछेगा कि व्हाट इज यूनिट सेल, तो मैं बोलूंगा it is nothing but the repetitive unit जो कि पूरे के पूरे लैटिस को बना रहा है, राइट। और ये स्मॉलेस्ट यूनिट है जो कि लैटिस में प्रेजेंट है, राइट। इससे छोटा कोई यूनिट पॉसिबल नहीं है। सर लैटिस पॉइंट तो है बच्चा, लैटिस पॉइंट तो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं, वो यूनिट थोड़ी है, वो तो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं। अगर मैं बोलूं रिपीटेटिवली क्या है तो आंसर इज यूनिट सेल, और वो सबसे छोटा यूनिट है किसी लैटिस सिस्टम का। उसके बाद पॉइंट, लैटिस पॉइंट क्या होता है, तो जहां भी एटम प्रेजेंट हो वो सबके सब क्या होते हैं, लैटिस पॉइंट होते हैं। अगर कॉर्नर पे प्रेजेंट है तो we call corner as a lattice point. अगर वो फेस के सेंटर में प्रेजेंट है तो we call face centre as lattice point. अगर वो एज के सेंटर में प्रेजेंट है तो we call edge centre as lattice point. अगर वो बॉडी के सेंटर में प्रेजेंट है तो we call body centre as lattice point. तो लैटिस पॉइंट कैसा भी हो सकता है, डिपेंड करता है एटम ने कौन सा स्पेस, कौन सा प्लेस ऑक्यूपाई कर रखा है, ये बात समझ में आनी चाहिए। ओके सर, तो ये डेफिनेशन याद रखना है बच्चा। हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए व्हाट इज लैटिस और चार डेफिनेशन दे दे, तो उसमें से ये डेफिनेशन तुम्हारा जाएगा लैटिस के लिए, क्रिस्टल लैटिस के लिए। नेक्स्ट है लैटिस पॉइंट के बारे में जैसे बताया अभी जस्ट, तो वही यहां पर लिखा हुआ है कि each point in a lattice is called lattice point और lattice site.
और लैटिस पॉइंट और लैटिस साइट फर्दर क्या हो सकता है, तो या तो कॉर्नर हो सकता है, राइट, या तो कॉर्नर हो सकता है, या क्या हो सकता है बेटा, तो फेस सेंटर हो सकता है, मतलब फेस का सेंटर हो सकता है, यहाँ पे भी एटम हो सकते हैं, या तो हो सकता है बॉडी का सेंटर, मतलब पूरे के पूरे इस क्यूब के अंदर बीच में कहीं पे प्रेजेंट होगा क्या तुम्हारा एटम, राइट। तो ये बॉडी का सेंटर है, मतलब एक यूनिट सेल के अंदर बीच में कहीं पर, ऐसे ही सारे यूनिट सेल के अंदर होगा कि बॉडी के बीच बीच में एटम आपको दिख रहे होंगे। साथ में आपके पास एज सेंटर भी हो सकता है, मतलब एज के सेंटर पे आपको मिल रहे होंगे एटम। तो लैटिस पॉइंट ये सब में से कुछ भी हो सकता है। यहां जो मैंने बना रखा है, यहां पे मेरा एकमात्र, मैं एकमात्र जो मेरा लैटिस पॉइंट मुझे दिख रहा है that is corner type, right. Although मेरे पास ये चारों टाइप्स दिखने के लिए हमें मिल सकते हैं, ये सारों चारों टाइप हमें देखने के लिए मिल सकते हैं। नेक्स्ट है यूनिट सेल क्या होता है, तो बच्चा डेफिनेशन क्लियरली लिखा हुआ है, it is the smallest portion of a crystal lattice when it repeats in different direction generates the entire lattice. मतलब अगर यही चीज डिफरेंट डायरेक्शंस में अरेंज हो रही होंगी तो हमें पूरा का पूरा लैटिस मिल रहा होगा। तो इस तरह से हम यूनिट सेल को भी डिफाइन कर सकते हैं। आई होप तुम्हें क्लियर हो गया होगा। अब यूनिट सेल के अंदर पैरामीटर्स होते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं तो ये वाला जो यहां तुम्हें दिख रहा है ये तुम्हारा एक पैरामीटर है, that is length, breadth and height. और ये जो अल्फा बीटा गामा दिख रहा है ये नथिंग बट एंगल पैरामीटर्स हैं कि एंगल वाइज कितने एंगल पर ये सारे के सारे बॉन्ड्स इंक्लाइंड होंगे। सर ये बॉन्ड है? हाँ हाँ बच्चा, ये बॉन्ड है बिटवीन टू एटम्स, ये बॉन्ड है जो लाल कलर से दिख रहा है ना आपको, ये बॉन्ड्स हैं, राइट। और आपको याद होना, आई मीन आपको पता होना चाहिए कि यहां पर एज सच सुनना ध्यान से, कोई भी अगर यूनिट सेल बना रहे हो तो जो कॉर्नर्स होते हैं ये डिफॉल्टेड होते हैं, मतलब कॉर्नर लैटिस पॉइंट के बिना तो वो यूनिट सेल का स्ट्रक्चर सामने आ ही नहीं सकता, तो वो तो डिफॉल्टेड होते हैं। उसके बाद जो लैटिस पॉइंट्स वाले हैं जैसे बॉडी सेंटर है या फेस सेंटर है या एज सेंटर है, दीज आर ऑल डिपेंड्स कि कैसा लैटिस है तुम्हारे पास। मतलब, मतलब ये हो सकता है हो, हो सकता है ना भी प्रेजेंट हो, लेकिन कॉर्नर लैटिस पॉइंट तो सारे के सारे यूनिट सेल में प्रेजेंट होंगे ही होंगे। अगर वो प्रेजेंट नहीं होंगे तो यूनिट सेल का फॉर्मेशन हो ही नहीं सकता, जस्ट बिकॉज ऑफ वही हमें डिफाइन करके देता है कि कैसा तुम्हारा यूनिट सेल दिख रहा होगा, वेदर इट इज क्यूबिक और इट इज क्यूबॉइड और इट इज रोम्बोहेड्रल और एनीथिंग एल्स, राइट। तो ये ध्यान में रखना है हमें। नेक्स्ट है कि आखिर टाइप्स ऑफ यूनिट सेल कौन-कौन से हैं। तो यूनिट सेल अगर मैं बेस्ड बा, बात करूं based on location of atom, ion और मॉलिक्यूल, तो we can have primitive unit cell, centred unit cells. अब इसके अंदर प्रिमिटिव यूनिट सेल को देखो तो प्रिमिटिव यूनिट सेल क्या होता है, जहां पर सारे कॉर्नर्स पे तुम्हें एटम मिल रहे होंगे, तो we call it as primitive unit cell. मतलब, मतलब सारे कॉर्नर्स पे एटम होंगे। कॉर्नर का मतलब कि अदर कहीं भी एटम प्रेजेंट नहीं होगा।
मैं यहाँ पे क्यूब ड्रॉ कर रहा हूं, आप यहाँ पर कुछ भी ड्रॉ कर सकते हो, बिकॉज ऑफ यहाँ पर कोई ऐसा मतलब कंपल्सन नहीं है कि क्यूब ही होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर क्यूब ड्रॉ किया और मैंने ऐसा बताया कि ये तो डिफॉल्टेड होगा, बिना इसके हम क्यूब इमेजिन या फिर कोई भी शेप इमेजिन कर ही नहीं सकते, बिन, बिना इसके हम यूनिट सेल डिफाइन कर ही नहीं सकते, यूनिट सेल इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो ये सारे कॉर्नर्स पे मेरे को एटम दिख रहे हैं और कहीं भी एटम नहीं दिख रहे, तो अपन बोलेंगे ये मेरा क्या है, ये मेरा प्रिमिटिव यूनिट सेल है, मतलब और कहीं भी एटम नहीं है, ना फेस सेंटर पे, ना एज सेंटर पे, ना ना तुम्हारे बॉडी सेंटर में, राइट। यहां कहीं भी एटम नहीं है एक्सेप्ट कहां पर, कॉर्नर। कॉर्नर तो होना ही होना पड़ेगा। अगर फेस सेंटर पे आ गया या बॉडी सेंटर में आ गया या एज सेंटर में आ गया तो उसके बाद हम उसका नाम फर्दर चेंज कर रहे होंगे और इसको हम लोग प्रिमिटिव यूनिट सेल या सिंपल यूनिट सेल, जो यूनिट सेल मतलब इसमें एज सच कोई फर्दर लेटिस पॉइंट्स डिफाइंड नहीं है, मतलब बस ओनली कॉर्नर। तो याद रखना प्रिमिटिव यूनिट सेल्स वो होते हैं जहां पे ओनली कॉर्नर्स प्रेजेंट होते हैं, ओनली कॉर्नर्स प्रेजेंट होते हैं। ओके सर, उसके बाद है body centre unit cell, sorry centred unit cell. तो सेंटर्ड यूनिट सेल के अंदर तीन तरह से फर्दर डिफाइन करते हैं, NCERT ने भी डिफाइन कर रखा है कौन कौन से, body centre, face centre and end centre. मतलब समझ में आ गया सर, बेसिकली यूनिट सेल को आपने दो पार्ट में डिवाइड किया, प्रिमिटिव वाला जो ये वाला था, और आपने डिफाइन किया सेंटर्ड वाला। तो सेंटर्ड में फर्दर तीन तरह के हो गए, मतलब ऐसा हुआ कि जब हमने प्रिमिटिव डिफाइन किया तो सिंपल था, एक ही एक ही तरह का था, बट ये फर्दर तीन तरह के हो गए, कौन कौन से, तो एक हो गया बॉडी सेंटर, एक हो गया बॉडी सेंटर, फिर दूसरा वाला हो गया बेटा, दूसरा वाला हो गया तुम्हारा फेस सेंटर, फेस सेंटर, और तीसरा वाला हो गया तुम्हारा क्या, एंड सेंटर। ये तीन तरह से तो हमने डिफाइन कर दिया। अब उसके बाद अगर मैं बात करूं कि बॉडी सेंटर क्या होता है, तो बॉडी सेंटर क्या होता है बच्चा, तो बॉडी सेंटर में तुम्हारे पास जो एक ऐसे करके एक यूनिट सेल होगा, एक यूनिट सेल मैंने ऐसे ड्रॉ कर दिया, और इस यूनिट सेल के अंदर कॉर्नर तो डिफॉल्टेड है जो हमें पता है, कॉर्नर के बिना तो काम चलेगा नहीं, तो कॉर्नर मेरा डिफॉल्टेड है, मैंने सारे कॉर्नर पे एटम रख दिए, ये सारे कॉर्नर्स पे एटम हो गए, और सारे कॉर्नर एटम होने के बाद हमें कहां करना पड़ेगा, एक बॉडी के सेंटर में भी एटम डालना पड़ेगा, मतलब पूरे के पूरे यूनिट सेल के बीच में एकदम बीचों बीच मुझे एक एटम भी प्लेस करना पड़ेगा, तब जाके यह कहलाएगा बॉडी सेंटर। बात समझ में आ गई बेटा। तो बॉडी सेंटर में अगर कोई पूछता है लैटिस पॉइंट कौन कौन से पॉसिबल हैं, तो बॉडी सेंटर के अंदर लैटिस पॉइंट एक तो कॉर्नर है जो, जो कि डिफॉल्टेड है, और दूसरा जो पॉसिबल है वो है तुम्हारा बॉडी का सेंटर, और इसी के कारण इसका नाम क्या है, body centred, centred unit cell. तो ये बॉडी का सेंटर एंड कॉर्नर, ये दोनों लैटिस पॉइंट होते हैं इस पर्टिकुलर टाइप के अंदर, ये ध्यान रखेंगे बच्चा। इसके बाद सुनना बच्चा, सर हमने, हमने तो पढ़ा है कि इसके अंदर और लोग एटम का कंट्रीब्यूशन भी निकालते हैं ऑल, तो बच्चा वो सब हम आगे करने वाले हैं जब क्यूबिक यूनिट सेल्स के ऊपर जाएंगे।
अभी हम लोग इन जनरल डिफाइन कर रहे हैं कि यूनिट सेल कौन-कौन से टाइप के हो सकते हैं। तो मेरे पास प्रिमिटिव है और सेंटर्ड है। सेंटर्ड के अंदर फर्दर तीन है, कौन-कौन से? Body centre, face centre and end centre. अब फेस सेंटर्ड में क्या होता है, तो यहाँ पर फेस सेंटर के नाम से ही क्लियर लग रहा है कि सर एक तो आपका डिफॉल्टेड वाला तो होगा ही होगा, मतलब, मतलब कॉर्नर जो आपका डिफॉल्टेड होता है वो तो होता ही होता है, चाहे वो हो, वो अगर नहीं हुआ तो काम ही नहीं चलेगा। तो वैसे केस में मैंने कॉर्नर ऐसे करके डिफाइन कर दिया और ये कॉर्नर डिफाइन हो गए सारे के सारे। अब उसके बाद मैं यहाँ पे कॉर्नर फटाफट डिफाइन कर देता हूँ बच्चा। ये कॉर्नर तुम्हारे डिफाइन हो गए और कॉर्नर डिफाइन होने के बाद हम क्या देख रहे हैं कि फेस के सेंटर में भी मेरे पास एटम्स हैं, तो फेस के सेंटर में भी मैं एटम्स लगाना शुरू कर दूंगा। ये सामने ये तीन फेस तो दिख गए, ये पीछे वाला फेस, ये बॉटम वाला फेस और एक सामने वाला फेस, ये सारे के सारे क्या हैं तुम्हारे कॉर्नर, आई मीन फेस के सेंटर वाले हैं, राइट। ये तुम्हारे फेस के सेंटर वाले हैं जो फेस के सेंटर में हैं, राइट। मतलब ये वाला तुम्हारा एकदम फ्रंट वाले फेस पर है, ये वाला जो पीछे वाला है ये बैक वाले फेस पर है, ये अप वाले फेस पर है, ये न डाउन वाले फेस पर है, ये राइट वाले फेस पर है और ये लेफ्ट वाले फेस पर है। तो मतलब यहां पर सारे के सारे फेस सेंटर भी क्या करेंगे, एटम ऑक्यूपाई करके रहेंगे, and that is why we call it as face centred unit cell. अब यहां पर सर समझ में आ गया सर लैटिस पॉइंट दो डिफाइन हो रही है, कौन कौन सी, एक तो कॉर्नर डिफाइन हो रही है सर, तो ये तो डिफॉल्टेड है सर, और दूसरा वाला जो डिफाइन हो रहा है सर वो है फेस का सेंटर। बिल्कुल सही जा रहे हो बेटा, बिल्कुल सही जा रहे हो। तो मतलब यहां पर ये दो लैटिस पॉइंट्स डिफाइन होते हैं, कहां पर, in case of face centre. तो सर क्या यहां पर कंपलसरी है मैं क्यूब ही बनाऊं? नहीं, कोई कंपलसरी नहीं है, आप क्यूब बनाओ, आप रोम्बोहेड्रल बनाओ, जो बनाना है बनाओ, लेकिन ये ध्यान रखना बस कि हमारे पास जो एटम होंगे वो बस कॉर्नर्स पे होंगे, और या नहीं तो जो एटम होंगे वो हमारे फेस के सेंटर में होंगे, राइट। अगर वो फेस सेंटर्ड है। अगर बॉडी सेंटर है तो सारे कॉर्नर पे होंगे और बॉडी के एक सेंटर में होगा। तो तुम चाहे रोम्बोहेड्रल बना लो, चाहे तुम कुछ भी बना लो, तुम्हें मन करता है नहीं मैं सर ऐसा बनाऊंगा, मेरे को ऐसा बनाने का मन कर रहा है, ऐसा बनाऊंगा सर, बना लो, तुम्हारी मर्जी है भाई, आपकी मर्जी है बेटा। ऐसा बना लिया हमने, बना लो, ये भी है, ठीक है, ऐसा बना लो। मतलब मुझे इस बात से मतलब नहीं है कि ऐसा होना चाहिए, बस ये मैं समझ सकता हूं कि मेरे को फेस सेंटर पे डालना है और साथ में मेरे को कॉर्नर्स पे भी एटम रखने हैं, ये बस ध्यान रखना है, ठीक है सर। अगला वाला क्या है, एंड सेंटर। एंड सेंटर क्या होता है, अगर ऑपोजिट फेस के सेंटर पे अगर आपको कभी भी क्या दिख जाए, एटम दिख जाए, तो समझ जाना वो एंड सेंटर्ड क्या यूनिट सेल है। मतलब समझ में आ गया sir, end centred unit cell वो सेल हैं, वो यूनिट सेल हैं जहां पर कॉर्नर के साथ साथ क्या ऑपोजिट फेस के सेंटर पे भी हमें एटम दिख रहे होंगे। जैसे सर क्या हो गया, मतलब समझ में आना चाहिए, मतलब ये होना चाहिए बेटा कि अगर हमने यहां पर एक ऐसा स्ट्रक्चर, ऐसा स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, ऐसा स्ट्रक्चर ड्रॉ किया और उसके बाद हमने क्या करा, हमने इनके एंड सेंटर्स पे, आई मीन इनके पहले तो कॉर्नर जो डिफॉल्टेड है वो तो लगा ही देते हैं, तो हमने कॉर्नर जो डिफॉल्टेड था वो तो हमने यहाँ पर लगा दिया। लो यहाँ पे कॉर्नर्स लगा दिए मैंने, ये कॉर्नर सारे के सारे लग गए। अब उसके बाद क्या करेंगे बेटा, तो उसके बाद इसको हम कुछ ऐसा करने वाले हैं कि इनके फेस अपोजिट फेस के सेंटर में अगर मैं दो एटम डाल दूं, दो एटम डाल दूं, एक तो नीचे वाला फेस एक ऊपर वाला फेस, तो we call it as end centre. और किसी भी दो अपोजिट फेस, जरूरी है हर के अपोजिट मत लगा देना, अगर इनके बीच लगाए तो इनके बीच लगाओ, अगर लेफ्ट राइट के बीच लगाना तो लेफ्ट राइट के बीच लगाओ, अगर फ्रंट और बैक के बीच लगाना तो फ्रंट और बैक के बीच लगाओ, तुम्हारी मर्जी है, लेकिन कोई भी दो फेस के अपोजिट फेसेस पे हम क्या लगाएंगे, एटम लगाएंगे। तो पॉसिबल लैटिस पॉइंट कौन कौन से हैं, तो पॉसिबल लैटिस पॉइंट्स हैं कॉर्नर जो डिफॉल्टेड है और साथ में फेस का सेंटर, लेकिन सारा फेस का सेंटर नहीं, दो फेस का सेंटर जो अपोजिट फेस हो। ऐसा नहीं कि एक फेस सेंटर ये चूज कर लिया और एक ये चूज कर लिया, नहीं, टॉप एंड राइट मत चूज कर लेना, top and bottom, front and back, left और राइट, लेफ्ट एंड राइट, ये कॉम्बिनेशंस होने चाहिए। होप सो समझ में आ गया होगा। मैं इसलिए इसको सम-, समझा रहा हूं क्योंकि अगर ये नहीं समझ में आएगा तो लैटिस सिस्टम के जो टाइप्स होते हैं, जो ब्रेविसस लैटिस सिस्टम है, वो समझ में नहीं आएगा। ऑल्दो ये अलग से किसी बुक्स में मेंशन नहीं होता है, इसलिए बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होती है कि सर ये क्या होता है एंड सेंटर। तो समझ में आ जाना चाहिए डेफिनेशन क्या होता है एंड सेंटर का। और एंड सेंटर बनाने के बाद मैंने क्यूब ड्रॉ किया है, जरूरी नहीं क्यूब बनाओ, आपको जो मर्जी करता है वो बनाओ, जो भी उसके ब्रेविसस लैटिस सिस्टम के अंदर डिफाइंड है, रोमोहेड्रल या फिर उसके अंदर डिफाइंड चाहे तो कोई भी ज्योमेट्री हो, चाहे वो क्यूबिक हो, चाहे रोम्बोहेड्रल हो, चाहे ऑर्थोरोम्बिक हो, कुछ भी हो, आप कुछ भी डिफाइन करो, लेकिन ये ध्यान रखना कि अगर वो एंड सेंटर है तो किसी भी दो फेस के अगेंस्ट लगाएंगे सेंटर पे, फेस के सेंटर पे, और साथ में कहाँ लगाएंगे तो साथ में लगाएंगे सारे कॉर्नर्स पे, तो वो क्या बन जाएगा, एंड सेंटर। ओके सर, तो मतलब समझ में आ गया कि बेसिकली अब हमारे पास टोटली क्रिस्टलाइन सिस्टम के अंदर जो यूनिट सेल था, यूनिट सेल के टोटली चार टाइप हो गए, primitive, body centre, face centre and end centre, जो हमें पढ़ने हैं। अब उसमें से <clears throat> सुनना ध्यान से, उसके बाद ये तो पहला टाइप था, ये पहला टाइप किसके बिहाफ पे था, तो ये पहला टाइप बिहाफ था based on lattice points, right. Lattice points हम चेंज कर रहे थे तो types of unit cell change हो रहे थे। लेकिन एक और तरीका है इसी को करने का, वो क्या है, इसी यूनिट सेल को और फर्दर और एक्सप्लेन करने का, डिवाइड करने का या क्लासीफाई करने का एक और क्या तरीका है, तो एक और तरीका है कि types of unit cell based on axial, I mean axial angle and axial bonds, right, axial angle and axial bond length parameters. तो वैसे केस में क्या हुआ कि देखो अभी जस्ट मैंने बताया था कि अगर कोई भी आप ऐसे करके आप कोई भी ऐसे यूनिट सेल बना रहे हो, राइट, तो यूनिट सेल जब बना रहे हो आप तो इसके अंदर दो पैरामीटर्स इन्वॉल्व होते हैं, एक तो किस एंगल पे ये सारे के सारे बॉन्ड्स इंक्लाइंड हैं और दूसरा इनके बीच का जो बॉन्ड, आई मीन जो डिस्टेंस है, जो ये, ये एज लेंथ है, ये क्या है। तो अगर मान लो मैंने बोला कि ये वाला तुम्हारा, ये वाला तुम्हारा जो बॉन्ड लेंथ है, this is your A, this bond length let suppose it is B, and this bond length let suppose it is C, तो वैसे केस में और मान लेते हैं जो एक एंगल ये वाला है ये तुम्हारा अल्फा एंगल है, लेट सपोज जो दूसरा वाला एंगल मैं ड्रॉ कर रहा हूं, this suppose this is beta angle, और एक और एंगल जो पॉसिबल है, एक हमने इसके बीच कर दिया, एक इसके बीच कर दिया, और एक अल्फा बीटा, एक तो हो गया Z axis and X axis, एक हो गया एक्स और वाई के बीच, और एक होगा वाई और जेड के बीच। तो वाई और जेड के बीच मान लो मैंने येलो कलर से डिफाइन करा, तो ये तुम्हारा मान लेते हैं गामा एंगल हमने ले लिया जो वाई और जेड के बीच है, मतलब ये वाला लेते हैं जेड और वाई के बीच, तो ये वाला जो एंगल है इसको मैंने गामा बोल दिया। तो वैसे केस में अपने पास तीन एंगल अगर हो गई, अपने पास तीन एंगल्स हो गई अल्फा बीटा गामा, तो वैसे केस में एक अल्फा एंगल कौन था, एक्स और वाई के बीच, बीटा एंगल कौन सा है, एक्स और जेड के बीच, और गामा एंगल कौन सा है, जेड और एक्स के बीच। अब आपकी मर्जी, जैसे आपको करवाना हो अल्फा बीटा गामा, आप उसको इंटरचेंज भी कर सकते हैं। मैंने लिया है इनके बीच, आपको मन करे तो कोई और, आई मीन अल्फा ले लो बिटवीन एक्स और जेड के बीच, तुम्हारी मर्जी है। लेकिन, लेकिन बच्चा याद रखना तीन एंगल तो डिफाइन होंगे ही होंगे, अल्फा बीटा और गामा। और वैसे केस में अपने पास तीन बॉन्ड लेंथ भी डिफाइन हो रहे हैं, ए बी और सी। ए क्या था बेटा, तो ए है तुम्हारा एक्स में लेंथ, बी क्या है वाई में लेंथ, और जेड सी क्या है जेड एक्सिस पे लेंथ। तो वैसे केस में अगर हमने ए बी सी को वेरी किया, अल्फा बीटा गामा को वेरी किया, तो we will have different types of lattice. आप ही सोचो ना, आपने ए को बढ़ा दिया तो बिल्कुल अगर मान लो क्यूब था, अगर आपने ए को बढ़ा दिया तो क्यूब से कुछ और बन गया, राइट। आपने हल्का सा अल्फा टिल्ट कर दिया तो कुछ और बन गया, आपने बीटा थोड़ा सा टिल्ट कर दिया कुछ और बन गया। तो वैसे करके डिफरेंट डिफरेंट चीजों को अरेंज करके, राइट, लोगों ने सात तरह के यूनिट सेल बनाए और चौदह फोर्टीन डिफरेंट थ्री डी लैटिस बन चुक-, बन सकते हैं। मतलब ये सात टाइप भी फर्दर क्या कर सकते हैं, ये सात टाइप भी फर्दर क्या कर सकते हैं, तो ये सात टाइप भी आपको एंड सेंटर, आपको बॉडी सेंटर, आपको फेस सेंटर, आपको प्रिमिटिव कुछ भी दे सकते हैं, राइट। तो ये जब सारे कॉम्बिनेशंस चेक किए गए तो it was possible fourteen three D combinations, three D lattice system was possible, और जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रेविसिस लैटिस सिस्टम। तो ध्यान देना बेटा, जैसे जैसे हम इन सेवन टाइप्स को, सेवन टाइप्स कहां से निकाला हमने, तो अल्फा बीटा गामा और ए बी सी को वेरी करके सेवन टाइप्स हमने बनाए। अब उन सेवन टाइप्स को जब हमने देखा तो उसके एंड सेंटर, आई मीन एक ही चीज, एक ही चीज, मान लो हमने अल्फा बीटा गामा वेरी किया, ए बी सी थोड़ा वेरी किया, और फिर हमने क्या करा, हमने उसके अंदर क्या करा, हमने उसके अंदर एंड सेंटर चेक किया, आई मीन एंड सेंटर बना दिया, बॉडी सेंटर बना दिया, फेस सेंटर बना दिया। सब में सब कुछ पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए जो total number of possible three D lattice होती है वो होती है फोर्टीन। याद रखना, मतलब हर एक कुछ वेरी करने के बाद, बॉन्ड पैरामीटर वेरी करने के बाद हर में हर कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि हमने उतने ही बनाए जितने हमारे नेचर में प्रेजेंट है सॉलिड्स। तो जिसके हिसाब से हमें टोटल मिले फोर्टीन पॉसिबल लैटिस सिस्टम्स, और ये फोर्टीन पॉसिबल लैटिस सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं अगले टेबल में बताऊंगा तो ज्यादा बेटर क्लियर होगा। देखो जैसे यहां पर देखना बेटा, सबसे पहले मैंने लिखा क्यूबिक, राइट। तो क्यूबिक क्या होता है, जहां पे A equal to B equal to C होता है और alpha equal to beta equal to gamma equal to 90 होता है। मतलब सारे के सारे बॉन्ड जो है वो 90 पे इंक्लाइंड है और सारे के सारे बॉन्ड का बॉन्ड लेंथ क्या है, सिमिलर है। तो वैसे केस में लोगों ने बोला ये क्यूबिक है क्योंकि यहाँ पे सारे साइड लेंथ सेम है और सारे एंगल 90 पे इंक्लाइंड है, सारे के सारे बॉन्ड 90 पे इंक्लाइंड है। तो वैसे केस में हमारे पास तीन तरह के क्या possible, possible system, I mean possible unit cell possible हैं। कौन कौन से? Simple cubic, body centre and face centred जो हम पढ़ते हैं, राइट। तो यहां पर <coughs> यहां पर सुनना ध्यान से बेटा, यहां पर मैंने बोला था ना कि अगर हमने इसको वेरी कराया और उसके बाद उस चार टाइप में से कौन कौन सा पॉसिबल है, तो यहां पर तीन पॉसिबल हुए। कौन कौन से? Face centre, body centre and simple cubic, right. Simple cubic का मतलब प्रिमिटिव, सिंपल बोला था ना वहां सिंपल, तो सिंपल का मतलब प्रिमिटिव। यहाँ पे एस सी क्यों लगा है, तो एस सी का मतलब होता है सिंपल क्यूबिक, राइट। बीसीसी का क्या मतलब होता है, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक। और इसका एफसीसी का क्या मतलब होता है, एफसीसी का मतलब होता है फेस सेंटर्ड क्यूबिक। ये क्यूबिक हो गया ना, दैट इज वाई एक एक्स्ट्रा सी लग गया हर जगह, ठीक है। अदरवाइज एफ सी का मतलब फेस सेंटर, बी सी का मतलब बॉडी सेंटर, एस का मतलब सिंपल, राइट। और सिंपल क्या है, प्रिमिटिव वाला। एग्जाम्पल है इसके तुम्हारे सामने में N A C L, K C L, L M, right. तो ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल याद करने पड़ेंगे और साथ में कितने टाइप के पॉसिबल हैं वो भी याद करने पड़ेंगे। जब तुम सबको जोड़ोगे तो तीन प्लस दो पाँच, five plus four nine, nine plus two eleven, plus one twelve, plus one thirteen, plus one fourteen, मतलब टोटल फोर्टीन पॉसिबल हैं। तो हमने जब बॉन्ड पैरामीटर्स को वेरी किया और जब हमने एंगल्स को वेरी किया, बॉन्ड लेंथ को वेरी किया, एंगल को वेरी किया, तो हमारे पास जो different types of unit cell थे वो कुछ ऐसे बने हमारे पास। तो टोटल नंबर हो गए 14, समझे? मतलब क्या है कि हम, हमने इसको वेरी किया और उसके बाद उसी के अंदर हमने फेस सेंटर चेक किया, बॉडी सेंटर चेक किया, सिंपल चेक किया और, अ, एंड सेंटर चेक किया। तो हमने देखा कुछ में कुछ चीजें पॉसिबल थी, कुछ में नहीं थी, तो उसके हिसाब से हमने नंबर एक लाइन से अलाइन कर दिए, 3 2 4 2 1 1 1। याद करने का तरीका है बहुत समझ, 3 2 4 2 1 1 1, ठीक है, 3 2 4 2 1 1 1 1। अब सुनना ध्यान से बेटा, यहां पर क्या है <coughs> देखना। अब यहां पर सुनो सर, याद कैसे होगा इतना सारा टेबल? तो टेबल याद करने के लिए बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, मैं सुपर मास्टर तुमको बताऊंगा कैसे टेबल याद करते हैं। सर कैसे सर? देखो मैंने इसके लिए एक शॉर्टकट ढूंढा हुआ है, मेरी तरफ से तुम्हारे लिए गिफ्ट है। वो क्या है, तो मैं इसको याद करने का तरीका वैसे लगता हूं, क्यों तेरी ओर मैं हमेशा रहता हूं त्रिशा, त्रिषा समझ रहे हो कौन है, समझ रहे हो ना, याद आ गई होगी तुमको? हाँ पक्का याद आ गई होगी, पक्का, पक्का याद आ गई होगी। तो यहाँ पर है क्यों तेरी ओर मैं हमेशा रहता हूँ त्रिषा। यहाँ पर क्यू का मतलब है क्यूबिक, तेरी का मतलब है टेट्रागोनल, और का मतलब है ऑर्थोरोम्बिक या रोम्बिक, मैं मतलब है मोनोक्लिनिक, हमेशा मतलब है हेक्सागोनल, और रहता का मतलब है रोम्बोहेड्रल, और त्रिषा का मतलब है ट्राइक्लिनिक। याद रखना, क्यों तेरी ओर मैं हमेशा रहता हूँ त्रिषा। अगर इसी ऑर्डर में आपने याद कर रखा है तो एग्जाम हॉल में ये खटखट खटखट लिख लोगे, और ये तो याद है ही 3 2 4 2 1 1 1। तो क्यू के लिए 3, तेरी के लिए 2, और के लिए 4, मैं के लिए 2, हमेशा के लिए 1, रहता हूँ के लिए 1 और त्रिषा के लिए 1। देखो कितना आसान है, नहीं है आसान, बहुत आसान है। वैसे केस में अगर मैंने लिख दिया क्यों तेरी ओर मैं हमेशा रहता हूँ त्रिषा, याद रखना बेटा ये कहीं नहीं मिलेगा, ये वाला कहीं नहीं है, शॉर्टकट मिलेगा आपको। तो क्यों तेरी ओर मैं हमेशा रहता हूँ त्रिषा, और ऐसे केस में आपको ये याद हो जाएगा। अब सर इसको कैसे याद करें, हमने ये तो लिख दिया क्यों तेरी ओर हमेशा रहता हूँ त्रिषा, मतलब एग्जाम हॉल में मैंने ऐसा लिख दिया, क्या, क्यों तेरी ओर हमेशा रहता हूँ त्रिषा, सर ने बताया था तो मैंने लिख दिया। अब सर क्या करें, ये कैसे याद करें, तो इसको याद करने का तरीका बताता हूं सर कैसे करें, सुनना ध्यान से। पहले A equal to B equal to C, वाह सही है सर। उसके बाद एक को नॉट इक्वल कर दो, ओके सर। फिर दोनों को नॉट इक्वल कर दो, ओके सर। और अब इसी को रिपीट कर दो, सर नहीं समझे मतलब सुनना, ये उठा के यहाँ कॉपी करो, ये उठा के यहाँ कॉपी करो, और ये उठा के यहाँ कॉपी करो। अरे वाह, देखो नहीं है सेम, मजा आ गया। मतलब क्यों तेरी ओर हमेशा रहता हूँ त्रिषा, अगर आपको याद है तो फिर ये वाला करना बहुत आसान है। सबसे पहले सब इक्वल, फिर एक अनइक्वल, फिर दोनों अनइक्वल, फिर दोनों अनइक्वल, फिर एक अनइक्वल, फिर पहले तो दोनों अनइक्वल, देखो यहाँ पर सारे इक्वल, एक अनइक्वल, दोनों अनइक्वल, आई मीन तीनों अनइक्वल हो गया, राइट। अब यहाँ पे फिर से तीनों अनइक्वल, अब इसको रिपीट करना है, देखो इसको रिपीट किया यहाँ, इसको रिपीट किया यहाँ, और इसको रिपीट करना है यहाँ। और त्रिषा जो है वो तो किसी काम की ही नहीं है, वो तो सब में नॉट इक्वल है। देखो ना, A not equal to B not equal to C, alpha not equal to beta not equal to gamma equal not equal to 90, ये तो हमेशा नॉट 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 ही है, बहुत निगेटिव है, इसका तो टेंशन ही नहीं है। टेंशन होता है यहाँ तक का, रहता हूँ तक का, त्रिषा का टेंशन नहीं है। त्रिषा तो हमेशा ना ही बोलेगी, पता ही है तुमको, त्रिषा तो हमेशा ना ही बोलती है। तो ये त्रिषा हमेशा ना बोलेगी बच्चों, क्योंकि त्रिषा को बहुत कुछ, आई मीन त्रिषा इतना जल्दी नहीं आ सकती, राइट। तो सब जगह ना बोलती है, मतलब A not equal to not equal to C, alpha not equal to beta not equal to gamma not equal to 90, मतलब नॉट इक्वल टू बहुत फेमस है इनके लिए, इनको नॉट बहुत पसंद है, नो मीन्स नो, राइट। तो सुनना ध्यान से बेटा, तो यहाँ पर याद करने का तरीका हो गया, तीनों इक्वल, एक अनइक्वल, दोनों आई मीन तीनों अनइक्वल। फिर यहाँ पर इसको रिपीट किया यहाँ ले आए, इसको रिपीट किया यहाँ ले आए, और इसको रिपीट किया यहाँ ले आए, और त्रिशा तो है ही, त्रिशा तो हमेशा नो। वाह सर मजा आ गया सर। अब अगला सुनना बेटा, अब मान लो मैंने अभी बोला बीटा को बोला बेटा, ये मान लो मेरे बेटा है, मेरा नहीं मतलब बेटा लिखा मैंने इसको। अल्फा को बोलता हूँ पापा, पापा जी, और गामा को बोलता हूँ माँ, माँ। देखो माँ बेटा पापा आ गए, आ गए सर। अब सुनना, अब क्या है, पापा पापा बेटा माँ सब 90, सब मतलब सही है। फिर क्या हुआ, फिर से पापा बेटा माँ 90, सब सही है। फिर पापा बेटा माँ सब सही है, तीनों केस में तीनों एकदम परफेक्ट, तीनों इक्वल 90, ओके सर। फिर पहली बार बेटा भागा, बेटा भागा, पापा मम्मी घर में रह गए, मतलब अल्फा और गामा मतलब पापा और माँ रह गए 90 के इक्वल, बेटा भाग गया। फिर क्या हुआ, फिर जब ये देखिए माँ, मेरे को माँ को बुरा लगा, भाई बेटा क्यों भाग गया। फिर माँ ने क्या करा, बेटा वापस आया तो माँ भाग गई उसको ढूँढने के लिए, और बेटा घर में वापस आया तो पापा बेटा इक्वल टू 90, माँ भाग गई 120 हो गई। माँ भागने का मतलब माँ ढूँढने चले गई उसको। अरे भगवान गलत सोचता है तुम लोग। उसके बाद तीसरी बार में क्या हुआ, तीनों भाग गए, मतलब तीनों भागने का मतलब तीनों ने घर छोड़ दिया 90 का। देखो पप्पा बेटा माँ तीनों घर छोड़ दिए। पहली बार बेटा भागा, दूसरी बार में मम्मी गई उसको ढूँढने के लिए घर छोड़ के, 90 को छोड़ के, 90 घर है तुम्हारा, ये तीनों घर में, तीनों घर में, तीनों घर में। अब माँ पापा माँ घर में, बेटा भाग गया 90, मतलब घर से बाहर 90 में नहीं है। फिर बेटा वापस आया तो मम्मी गुस्सा के चले गई, फिर तीनों गुस्सा के चले गए घर से, अरे घर ही अच्छा नहीं है, चलो सबको छोड़ दो। और त्रिशा तो है ही वैसी, सब में ना, त्रिशा तो हर में ना है ना बेटा, तो वैसे केस में ये हमेशा ना, ये हमेशा ना, इसको सोचना ही नहीं है, है कि नहीं? सिंपल, बहुत सिंपल है। तो क्यों तेरी ओर मैं हमेशा रहता हूं त्रिशा, अगर आपको याद है तो आई थिंक ये तुम्हारे लिए बहुत ही चिल्लर सा काम है, राइट। और यहां पर ये 3 2 4 2 1 1 1, ये तो याद रहना ही पड़ेगा, 3 2 4 2 1 1 1, राइट। तो त्रिशा के लिए है 1, देख लो त्रिशा के लिए 1। तो इसलिए बच्चा याद रखना, पापा मम बेटा माँ तीनों घर में, पापा बेटा माँ तीनों घर में, पापा बेटा माँ तीनों घर में, पापा माँ रह गए, बेटा भाग गया घर छोड़ के, 90 के नॉट इक्वल है, 90 तुम्हारा घर है। उसके बाद मम्मी वापस आई, सॉरी बेटा वापस आया तो मम्मी घर चले, छोड़ के चले गई गुस्सा के। फिर तीनों ने बोला अरे घर ही अच्छा नहीं है, सब छोड़ दो, मतलब तीनों के तीनों घर तो छोड़ दिए, मतलब इक्वल हैं, तीनों का स्टेटस क्या है, इक्वल है, बट घर में नहीं है, घर से बाहर कहीं रहते हैं। क्यों? ये घर अच्छा नहीं है, कभी माँ भाग जाती, कभी पप्पा भाग जाते हैं, कभी माँ भाग जाती है, कभी बेटा भाग जाता है, पप्पा तो बेचारे घर में ही रहते हैं, नहीं तो ये ध्यान रखना बच्चा। और लास्ट में alpha not equal to beta not equal to gamma, simple.
चलिए नेक्स्ट है, अच्छा एक बात और, इसका एग्जाम्पल याद रखना बच्चा, एग्जाम्पल के लिए आपको बिल्कुल एक बार देख के जाना पड़ेगा। तो मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप कोशिश करें इस टेबल को उठा के अपने घर में कहीं भी लगा लें, चिपका लें, ताकि आपका हो जाए अच्छे से रिवीजन वन जब भी आप इसको देखें तो। तो एक बार मैं हटता हूं, आप प्लीज स्क्रीनशॉट ले लो। ओके दैट्स ग्रेट। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे और क्यूबिक लैटिस सिस्टम पढ़ते हैं। सुनना ध्यान से बेटा, इसमें बहुत तरह के लैटिस सिस्टम है, लेकिन हमें जो पढ़ना है अपने सिलेबस के अंदर वो कौन सा पढ़ना है, क्यूबिक लैटिस सिस्टम। यही हमारा टारगेट है पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर। तो let's begin with the topic that is cubic lattice system. अब इसके अंदर अब हमें बॉन्ड पैरामीटर अपने मन से चेंज नहीं करते हैं। अब क्या फिक्स हो चुका है, अब ये क्यूबिक वर्ड फिक्स हो चुका है बेटा, अब इसको आप चेंज नहीं कर सकते। ये क्यूबिक वर्ड फिक्स हो चुका है, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। इसके अंदर तीन टाइप है, कौन कौन से, सिंपल क्यूबिक या प्रिमिटिव, राइट। उसके बाद बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल और उसके बाद फेस सेंटर्ड यूनिट सेल। मतलब बनाना क्यूब है और उसके अंदर अगर सारे कॉर्नर्स पे बस एटम है तो अपन बोलेंगे क्या है वो, सिंपल क्यूबिक या प्रिमिटिव, राइट। अगर उसमें कॉर्नर तो डिफॉल्टेड है ही है, वो तो रहेगा ही रहेगा, उसके बिना यूनिट सेल बनेगा ही नहीं। और अगर बॉडी के सेंटर में एक है तो we call it as body centre. और अगर सिंपल क्यूबिक बनाया, मीन जो तुम्हारा बनाया है तो सारे कॉर्नर पे तो डिफॉल्टेड है ही है, लेकिन अगर फेस के सेंटर पे भी एटम्स हैं तो आप उसको बोलेंगे क्या, फेस सेंटर्ड क्यूबिक। लेकिन ये याद रखना अब हर जगह क्यूब है। ऐसे पहले मैंने क्या बोला था, प्रिमिटिव में या बॉडी सेंटर में, वहां पे क्यूबिक नहीं लगाया था मैं, वहां क्या बोला था, face centred, body centred, primitive, तो मतलब वहां पे क्यूब वर्ड नहीं आया था। वहां पे आप इंडिपेंडेंट थे, अल्फा बीटा गामा जैसे मन करता है वेरी करो, अल्फा लेंथ ब्रेड्थ कैसे भी बढ़ा लो, तुम्हारी मर्जी है। लेकिन अब आप इसके लिए इंडिपेंडेंट नहीं हो, आपको बस क्यूबिक ही बनाने हैं। हाँ, उसमें अगर आपने सारे कॉर्नर पे बस रखे तो वो सिंपल क्यूबिक या प्रिमिटिव बन जाएगा। अगर उसमें क्यूब के अंदर सारे कॉर्नर पे रखे और बॉडी के सेंटर पे रखे तो बॉडी सेंटर क्यूबिक हो जाएगा। और अगर आपने सारे कॉर्नर पे रखे और फेस के सेंटर पर भी रखे तो क्या बन जाएगा वो, फेस सेंटर्ड क्यूबिक। तो ये स्टार्ट हो रहा है अब यहाँ से, अब कमर कस लो, बिकॉज अब यहाँ से जो सीख रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल भी होगा और साथ में आपको यहाँ पर न्यूमेरिकल्स भी मिल रहे होंगे। लेकिन न्यूमेरिकल इसके ऊपर मिलेंगे जो मैं इस लेक्चर के लास्ट में या लेक्चर के दौरान नहीं कराऊंगा, क्योंकि लेक्चर के दौरान तो हम लोग जल्दी से सिलेबस को, टॉपिक्स को भी खत्म करेंगे ताकि आपका वन शॉट रिवीजन हो जाए। लेकिन मैं बीच-बीच में क्वेश्चन लूंगा ताकि तुम्हें यह भी लग जाए कि हाँ क्वेश्चन किस तरह के आते हैं एग्जाम में, ठीक है। सो बच्चों अब उससे आगे बढ़ते हैं और हम लोगों ने बात की थी लास्ट में कि what is, what are the types of Lewis lattice. उसके अंदर वन ऑफ द टाइप क्या था तुम्हारा, तो वन ऑफ द टाइप था तुम्हारा क्यूबिक सिस्टम। तो क्यूबिक सिस्टम के अंदर फर्दर तीन तरह के लैटिसेस पॉसिबल हैं, वो कौन-कौन से हैं, simple cubic, body centre and face centre. So one to one हम बात कर रहे होंगे, वन टू वन हम सारे लैटिस के बारे में बात कर रहे होंगे। तो यहाँ पर सिंपल क्यूबिक का मतलब होता है कि तुम्हारे पास जो भी यहाँ पर, जो भी तुम्हारा यहाँ पर मैंने ड्रॉ किया ये क्यूब, और ये क्यूब मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया, इस क्यूब के अंदर अगर अपन देखें तो सारे के सारे कॉर्नर्स पे एटम होते हैं और कहीं पे एटम नहीं होते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक क्यूब ड्रॉ किया और क्यूब के बाद मैंने सारे कॉर्नर्स पे एटम लगा दिए व्हाइट कलर से। ये सारे एटम आपको दिख रहे होंगे। तो ये व्हाइट कलर के जो एटम्स यहाँ दिख रहे हैं ये सारे कॉर्नर्स को ऑक्यूपाई करते हैं। और मैंने आपको बताया था जिस पोजीशंस पे एटम होते हैं लैटिस पॉइंट वही कहलाता है। तो यहाँ पर जो लैटिस पॉइंट है मेरे पास वो सारा का सारा कॉर्नर है। तो अगर आपसे कोई पूछेगा कि बताओ सिंपल क्यूबिक या प्रिमिटिव सेल्स के अंदर, प्रिमिटिव क्यूबिक सेल्स के अंदर क्या होगा लैटिस पॉइंट, तो मेरा आंसर होगा ओनली कॉर्नर। तो ये आई हैव सीन दी कि ओनली कॉर्नर है, तो मैंने बोला कॉर्नर। उसके बाद है एटम का कंट्रीब्यूशन क्या होगा पर यूनिट सेल। तो याद रखना बच्चा हर एक कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन वन बाय एट होता है। मतलब अगर इस कॉर्नर के एटम को अगर मैं आज पूरी तरह से कवर करना चाहूं तो मेरे को आठ क्यूब की रिक्वायरमेंट होगी। और अगर एक कॉर्नर आठ क्यूब में डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है तो वैसे केस में एक क्यूब के अंदर जो कंट्रीब्यूशन होगा that will be one by eight. तो यहां पर हो गया तुम्हारा वन बाय एट, यहां पर भी हो गया वन बाय एट, सिमिलर फैशन में सारे जगह पे वन बाय एट। तो one by eight, one by eight अगर मैं हर जगह जोड़ूंगा तो एक क्यूब के अंदर सोचो अगर एक कॉर्नर वन बाय एट कंट्रीब्यूट कर रहा है, ऐसे करके आठ कॉर्नर कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तो हो गया वन बाय एट इंटू एट। और इससे आ गया तुम्हारा जो total number of atom per unit cell होंगे that will be one by eight into eight, और इसका आंसर होगा वन। और बच्चा इसी number of atom per unit cell को हम लोग जेड से भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो यहाँ पे जेड की वैल्यू वन हो जाएगी क्योंकि हर कॉर्नर पे एक एटम है और हर कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन वन बाय एट होता है। क्योंकि बच्चा याद रखना एकमात्र यूनिट सेल नहीं होता है, इसके आसपास आठ यूनिट सेल होते हैं अगर एक कॉर्नर के आसपास, तभी जाके वो पूरी तरह से कंबाइन होकर घिर पाता है। अगर मैं यहाँ पे एग्जांपल दिखाऊं तो एग्जांपल मैंने ले रखा है कि देखो ये कॉर्नर है, ये कॉर्नर जो है टोटल आठ क्यूब से घिरा हुआ है। दैट इज वाई जो यहाँ पे तुमको शेडेड पार्ट दिख रहा है, ये वाला जो शेडेड पार्ट है जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा किस कलर से, तो यहाँ पर दिख रहा है ये वॉयलेट कलर से। तो वॉयलेट कलर से जो पार्ट दिख रहा है that is one by eight part of that particular sphere, और ये वन बाय एट पार्ट जो है इस रेड क्यूब को कंट्रीब्यूट कर रहा है, राइट। तो वैसे करके एक कॉर्नर अगर वन बाय एट कर रहा है तो आठ corner one by eight into eight कर रहा होगा, तो answer is total of atom per unit cell in simple cubic will be one, मतलब जेड की वैल्यू वन हो गई। तो जेड की वैल्यू अगर वन हो गई तो यहां से वन ले लिया मैं, इसका जेड का वैल्यू वन, और कंट्रीब्यूशन पूछा था तो कंट्रीब्यूशन अगर पूछ रहा है तो मात्र होगा वन बाय एट, मतलब हर एटम वन बाय एट कंट्रीब्यूट करते हैं, आठ एटम है तो one by eight into I mean आठ कॉर्नर है तो वन बाय एट इंटू एट हो जाएगा। नेक्स्ट अपन बोलते हैं टचिंग कंडीशन क्या होगा, तो बच्चा याद रखना कि यहां पर एक एटम है, यहां भी एक एटम है, तो दोनों एटम मिलाएंगे तो यहां से लेके यहां तक जो होगा ये टू आर की वैल्यू हो जाएगी, बिकॉज ऑफ एक एटम का रेडियस आर है और दूसरे एटम का भी रेडियस आर है, तो r plus r two r हो गया, और टू आर इक्वल टू क्या हो गया बेटा, तो इसका साइड लेंथ, और साइड लेंथ क्या है इसका ए है, अगर मान लो क्यूब का साइड लेंथ ए है तो वैसे किसमें मैं लिखूंगा touching condition is equal to two r equal to a, और यहां से अपन अगर सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आर की वैल्यू आ जाएगी ए बाय टू।
या फिर अपन simply A equals to two R use कर लेंगे, that will be the touching condition. Now the coordination number क्या होता है सर? तो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है number of nearest neighbour. Nearest neighbour का मतलब होता है जो टचिंग कंडीशन मेंटेन कर रहे हो। अब यहाँ पर नंबर ऑफ नियरेस्ट नेबर का मतलब अगर टचिंग कंडीशन मेंटेन करने वाले हो तो इसके रेस्पेक्ट में अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक एटम होगा, यहाँ पे एक एटम होगा जो टचिंग कंडीशन में होगा। वैसे ही केस में अगर मैं वन टू वन सब जगह ड्रॉ करूं तो एक मेरे को अगर मान लो ये एटम की मैं बात कर रहा हूं, इस रेस्पेक्ट में बात कर रहा हूं, तो एक मेरे को इधर की तरफ मिला, एक मेरे को पीछे की तरफ मिला, वैसे ही एक मेरे को पीछे मिला, एक मेरे को इधर की तरफ मिलेगा यहाँ पे, एक मेरे को सामने की तरफ मिलेगा यहाँ पे, एक ऊपर की तरफ मिलेगा यहाँ पर, एक नीचे की तरफ मिलेगा यहाँ पर। तो अपन देख सकते हैं कि एक पर्टिकुलर एटम जो है वो पूरी तरह से छह एटम को टच कर रहा है, एक प्लस एक्स, एक माइनस एक्स, एक प्लस वाई, एक माइनस वाई और एक प्लस जेड और एक माइनस जेड में टच कर रहा है। तो कोऑर्डिनेशन नंबर जो होगा वो कितना होगा, सिक्स होगा। अगर पर्टिकुलरली मैं सिंपल क्यूबिक की बात कर रहा हूं तो सिंपल क्यूबिक में ये सिक्स होगा। कैसे सर? तो एक इसको टच कर रहा होगा, इधर एक टच कर रहा होगा, नीचे एक टच कर रहा होगा, ऊपर एक टच कर रहा होगा, आगे एक टच कर रहा होगा और पीछे एक टच कर रहा होगा। तो टोटल मिला के छह एटम को एक एटम टच कर रहा है और जो भी टचिंग कंडीशन पे होते हैं वही क्या कहलाते हैं, नियरेस्ट नेबर। और जितने भी नियरेस्ट नेबर का नंबर होता है that is your coordination number. तो अगर कोई पूछता है आपसे व्हाट इज कोऑर्डिनेशन नंबर, तो बोलेंगे it is the number of nearest neighbour. Okay, next है हमारे पास डेंसिटी। व्हाट इज डेंसिटी बच्चा? तो डेंसिटी होता है बेटा मास बाय वॉल्यूम, ये होता है मास बाय वॉल्यूम। अब हमारे पास क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है बेटा? तो क्यूब का वॉल्यूम होता है फोर बाय थ्री, और सॉरी क्यूब का वॉल्यूम बेटा, तो यहाँ पर टोटल वॉल्यूम किसका है, क्यूब का है। तो क्यूब का अगर वॉल्यूम बात करें अपन तो क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, तो होता है वो ए क्यूब। क्यों सर? क्योंकि एक साइड तुम्हारा ए है तो ऑब्वियसली वॉल्यूम क्या हो जाएगा, ए क्यूब हो जाएगा। आपने पढ़ा होगा क्लास नाइन टेंथ के अंदर क्यूब का वॉल्यूम ए क्यूब होता है, मतलब साइड का क्यूब होता है। अब अगर मास की बात करें तो इसके अंदर कितने एटम हैं, तो अगर अपन देखें तो एक पर्टिकुलर यूनिट सेल के अंदर टोटल नंबर ऑफ एटम वन है, तो इसी वन का मास होगा। तो अगर वन का अपन मास निकालते हैं, वन एटम का मास निकालेंगे तो हमें करना पड़ेगा इसमें मास निकालने के लिए वन एटम का, तो वन एटम मतलब जेड होता है, मतलब यहाँ पर नंबर ऑफ एटम को जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे जेड की वैल्यू वन होती है। और एक एटम का मास क्या होता है बेटा, तो एक एटम का तुम्हारा मास होता है कितना होता है बच्चा, तो मॉलिक्यूलर मास या एटॉमिक मास के इक्वल। अगर मॉलिक्यूल है तो मॉलिक्यूलर मास, एटम है तो एटॉमिक मास, और उसको डिवाइड कर देंगे हम एवोगैड्रो नंबर से। अगर आप इसको ग्राम में ले रहे हो तो, अगर इसको आप ग्राम में ले रहे हैं तो आप डिवाइड कर देंगे एवोगैड्रो नंबर से, जस्ट बिकॉज ऑफ एक एटम का मास अगर निकालना है तो अगर यहां पर मास ग्राम में ले रहे हो, मॉलिक्यूलर मास अगर ग्राम में ले रहे हो, मतलब ये एक मोल का मास है, लेकिन हमें एक एटम का मास चाहिए या एक मॉलिक्यूल का मास चाहिए तो मुझे उसे एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा।
याद रखना बच्चा, कभी भी किसी का मास अगर मॉलिक्यूलर मास या एटॉमिक मास ग्राम में दे रखा हो तो समझ जाना एक मोल का मास है, लेकिन यहाँ पे हमें एक एटम का मास निकालना है तो मुझे उसे एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे पता है कि एक मोल के अंदर एवोगैड्रो नंबर के इक्वल एटम या मॉलिक्यूल या कुछ भी प्रेजेंट होते हैं, पार्टिकल एवोगैड्रो नंबर के इक्वल होते हैं। अब यहाँ पर अगर एवोगैड्रो नंबर की बात करें तो वो वैल्यू होती है बेटा N A equals to six point zero two two into ten की पावर 23, राइट, पार्टिकल्स। ये ध्यान रखना, आप पार्टिकल कुछ भी हो सकता है, मॉलिक्यूल, एटम या फिर आयन। तो अगर यहाँ पर Z की वैल्यू 1 है तो मतलब 1 एटम का मास गुना मॉलिक्यूलर मास या atomic mass in gram divide by volume of क्या पूरा क्यूब और इनटू क्या Avogadro number that is 6.022 into 10 की power 23। So this will be the density formula for this particular simple cubic structure. ये समझ में आना चाहिए बेटा। बस यहाँ पर z की वैल्यू 1 लेनी है क्योंकि एक क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर मेरे पास z की वैल्यू 1 है in case of simple cubic. अब आगे आता है packing fraction of simple cubic. तो पैकिंग फ्रैक्शन क्या होता है? तो पैकिंग फ्रैक्शन सेज कि out of the total volume कितना एटम ऑक्यूपाई कर रहा है। तो हमें पता है कि एक कॉर्नर से एटम जो है वन बाय एट अपना कंट्रीब्यूट करता है, वैसे करके आठों कॉर्नर से one by eight, one by eight contribute करता होगा, तो टोटल कंट्रीब्यूशन 1 एटम की होती है। तो मतलब टोटल वॉल्यूम जो ऑक्यूपाई कर रहा होगा एटम, वो 1 एटम के वॉल्यूम के इक्वल ऑक्यूपाई कर रहा होगा। तो वैसे केस में मैं क्या करूंगा बच्चा, तो वैसे केस में अगर मेरे से कोई पैकिंग फ्रैक्शन पूछता है तो नंबर ऑफ एटम जो प्रेजेंट हो इंटू उसका कितना वॉल्यूम है, तो one by three pi R cube, क्योंकि ये स्फेयर मान के चलते हैं हम लोग, divide by total volume of that particular, क्या total volume of that particular cube, that is a cube, मतलब ये टोटल वॉल्यूम हो गया, ये वॉल्यूम ऑक्यूपाइड हो गया, इनटू अगर 100 करेंगे तो परसेंटेज में एफिशिएंसी आ जाएगी। अब हमें पता है कि ए की वैल्यू टू आर के इक्वल होती है, हमने अभी जस्ट टचिंग कंडीशन में प्रूव किया है, तो यहाँ पे पाई आर क्यूब कर दिया और यहाँ पर ए इक्वल टू टू आर होता है, इसका होल क्यूब कर देंगे, इनटू 100 कर देंगे, that will be the percentage packing fraction या पैकिंग एफिशिएंसी। पैकिंग फ्रैक्शन भी बोलते हैं इसको, पैकिंग एफिशिएंसी भी बोलते हैं। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो पैकिंग एफिशिएंसी आ जाएगी बेटा, पैकिंग एफिशिएंसी आ जाएगी सिंपल क्यूबिक के अंदर 52%। तो मतलब समझ में आ गया सर कि 52% इज द पैकिंग एफिशिएंसी। तो सोचो इतने जगह पर कौन है, एटम प्रेजेंट हैं, बाकी जो जगह खाली होगा, बाकी जो जगह होगा वो खाली होगा, तो खाली कितना परसेंट है, तो सर परसेंटेज वाइड भी बता ही दो, तो परसेंटेज वाइड हो जाएगा बच्चा 100 माइनस 52, that will be approximately 48%। और यहां पर 52% भी अप्रॉक्स वैल्यू है, एग्जैक्टली निकालना चाहोगे तो आपको पूरे के पूरे सॉल्व करने पड़ेंगे, कुछ भी नहीं है इसमें। एट आर क्यूब हो गया, आर क्यूब से आर क्यूब कैंसिल हो गया, 4 की वैल्यू पता 4 है, फोर बाई थ्री पता ही है, पाई का वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन डाल देना और डिवाइड बाई एट इंटू हंड्रेड कर देना, यू विल गेट 52% के आसपास।
तो समझ में आ गया सर कि पैकिंग एफिशिएंसी क्या होता है, जो भी वॉल्यूम एटम ऑक्यूपाई करे divide by total volume of that particular unit cell. यहां पे सिंपल क्यूबिक है विद साइड लेंथ ए, तो ए क्यूब ले लिया। तो इस तरह से सिंपल क्यूबिक हमें समझ में आ गया, एक एक कंडीशन समझ में आ गया। अगला है बॉडी सेंटर। यहां पे क्या होता है बेटा, तो बॉडी के सेंटर में होते हैं एटम। अगर बॉडी के सेंटर में एटम है और साथ में डिफॉल्टेड कॉर्नर पे तो होंगे ही होंगे, तो ये सारे डिफॉल्टेड कॉर्नर वाले हैं और साथ में एक बॉडी सेंटर भी है। तो मैं बोलूंगा लैटिस पॉइंट होगा यहां पर कॉर्नर, कॉर्नर प्लस क्या बच्चा, तो कॉर्नर प्लस बॉडी का सेंटर। ये होगा मेरा क्या बच्चा, ये होगा मेरा, ये मेरा होगा क्या, लैटिस पॉइंट, क्या कॉर्नर प्लस बॉडी का सेंटर। अब पूछता है कंट्रीब्यूशन ऑफ एटम क्या होगा पर यूनिट सेल। तो मुझे पता है कि एक पर्टिकुलर जो तुम्हारा कॉर्नर है वो वन बाय एट कंट्रीब्यूट करता है, एंड जो मेरा बॉडी का सेंटर है बच्चा वो पूरी तरह से यूनिट सेल के अंदर है, तो मतलब पूरा पूरा कंट्रीब्यूट हो रहा होगा, तो वन बाय एट एंड वन हो गया। अब बोलता है नंबर ऑफ एटम क्या होगा, तो वन बाय एट वाले कितने प्रेजेंट हैं, आठ प्रेजेंट हैं, प्लस बॉडी सेंटर में एक प्रेजेंट है तो एक को ऐड कर दो, क्योंकि ये पूरा पूरा प्रेजेंट है, पूरा एटम अंदर में ही प्रेजेंट है। लेकिन यहां पर कॉर्नर वाले क्या थे, वन बाय एट एक क्यूब के अंदर प्रेजेंट थे। ऐसे ऐसे मेरे पास आठ कॉर्नर है, सबको जोड़ेंगे तो आ जाएगा दो, तो जेड की वैल्यू आ गई टू। सिंपल था। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, टचिंग कंडीशन पे जाते हैं। तो टचिंग कंडीशन क्या है बेटा, तो टचिंग कंडीशन फिर से क्या होता है, जो टचिंग कंडीशन पे टच कर रहे हो, तो याद रखना बच्चा ये एटम जो कॉर्नर वाले हैं ये आपस में टच नहीं कर रहे होंगे। कौन टच कर रहा होगा, तो कॉर्नर वाला और बॉडी के सेंटर वाला, मतलब ये और ये इसको टच कर रहा होगा। ये ध्यान रखेंगे बेटा कि ये एटम इस एटम को टच कर रहा होगा, ये एटम इस एटम को टच नहीं कर रहा होगा, ये ध्यान रखना बच्चा। देखो क्लियरली दिख रहा है यहां पर ये दोनों टच नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये एटम इस बीच वाले एटम को टच कर रहा है, ये एटम इस एटम को टच कर रहा है, ये एटम इस एटम को टच नहीं कर रहा है। टिक वाले टच कर रहे हैं, टिक एंड गोला वाला टच नहीं कर रहा है। तो वैसे केस में अगर सोचो, इमेजिन करो, अगर बॉडी के अंदर, आई मीन तुम्हारे जिस रूम में तुम बैठे हो, लेट सपोज वो क्यूबिक रूम है, तो वहां पर जो कॉर्नर वाला है और जो बॉडी सेंटर वाला ये टच कर रहे होंगे। और आपको पता होगा कि बॉडी सेंटर से होते हुए जो भी डायगोनल जाता है किसके अंदर, क्यूब के अंदर, उस डायगोनल का जो र-, जो मतलब लेंथ होता है वो किसके इक्वल होता है, तो वो होता है root three times of A के। याद होगा अगर आपको बच्चों, पता होगा आपको कि ये जो लेंथ होगा, ये जो लेंथ होगा यहां से लेके यहां तक का, that will be your root three times of A. तो यहां से लेके यहां तक का लेंथ क्या होगा बच्चा, root three times of A. अगर यहां पे साइड लेंथ क्या है इसकी, अगर साइड लेंथ ए है तो अब root three times of A जो है वो किसके इक्वल है, तो यहां से आधा रेडियस लो, आई मीन यहां से आधा डायमीटर लो मतलब आर, यहां पे पूरा डायमीटर लो मतलब टू आर, और यहां पर भी आधा डायमीटर लो तो आर, तो कितना हो गया बेटा R plus two R plus R, तो कितना हो गया फोर आर। तो अपन लिखेंगे ऐसा कि four R Four R is equals to root three times of A. ये हो गया इसका टचिंग कंडीशन। अब अगला बोलता है what is the coordination number. तो बच्चा क्लियर कट समझ लो, चाहे कोऑर्डिनेशन नंबर तुम with respect to centre atom निकालो, चाहे coordination number with respect to तुम किसके निकालो, कॉर्नर के निकालो, आंसर सेम आएगा। तो अगर आप देखो तो ये वाला जो कॉर्नर है, ये कॉर्नर आठ कॉर्नर, सॉरी, ये वाला जो बॉडी सेंटर है ये आठ कॉर्नर को टच कर रहा होगा, इधर से इसको टच कर रहा होगा, ध्यान देना बेटा, इधर से इसको टच कर रहा होगा, इधर से इसको टच कर रहा होगा, यहां टच कर रहा होगा, यहां टच कर रहा होगा, यहां टच कर रहा होगा, इसको टच कर रहा होगा, इसको टच कर रहा होगा और इसको टच कर रहा होगा, सारे कॉर्नर को टच कर रहा होगा। तो मतलब समझ में आ गया सर, आठ कॉर्नर थे तो मेरे पास कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो जाएगी, एट हो जाएगी। और कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, तो नंबर ऑफ नियरेस्ट नेबर, मतलब number of touching condition atom, कितने एटम टचिंग कंडीशन में है, that will be the coordination number. और यहां पर with respect to body centre बात करूं या विथ रिस्पेक्ट टू कॉर्नर बात करूं, सारे के सारे आठ ही आंसर होंगे, दोनों के रिस्पेक्ट में आंसर आठ ही होगा। सर आठ वाला इसके रिस्पेक्ट में कैसे आएगा, तो बेटा एक, एक, एक क्यूब के अंदर आठ, एक क्यूब के अंदर एक ऐसा बॉडी, आ, मतलब बॉडी सेंटर है जो इसको टच कर रहा है। अब ये वाला जो पर्टिकुलर एटम है ये आठ क्यूब से घिरा हुआ है, ये वाला एटम आठ क्यूब से घिरा हुआ है, मतलब हर का बॉडी सेंटर इस कॉर्नर को टच कर रहा होगा, मतलब आठ क्यूब से घिरा है तो मतलब उसका भी कोऑर्डिनेशन नंबर आठ हो गया, बिकॉज जब सबके बॉडी सेंटर इस कॉर्नर को टच कर रहे होंगे। ओके सर, उसके बाद है पैकिंग एफिशिएंसी क्या होगी, तो पैकिंग एफिशिएंसी बहुत सिंपल है बेटा, आपको भी जस्ट बताया मैं कि एटम कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है डिवाइड बाय टोटल वॉल्यूम, तो टोटल वॉल्यूम तो ए क्यूब ही होगी। एटम कितने प्रेजेंट हैं, तो दो प्रेजेंट है, एक है पूरा कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन और एक है बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन, तो टू मल्टीप्लाई कर दिया। और एक एटम का वॉल्यूम क्या होता है बेटा, तो four by three pi R cube. और इस तरह से हम पैकिंग, पैकिंग फ्रैक्शन निकाल सकते हैं। अब हमें पैकिंग एफिशिएंसी निकालनी है परसेंटेज में, तो मैं करूंगा two into four by three pi R cube divide by A cube, और इसमें मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे पैकिंग एफिशिएंसी परसेंटेज में मिल जाएगी। अब बच्चा अगर सॉल्व करें इसको तो ए की वैल्यू क्या है, तो ए की वैल्यू है क्या है बच्चा, four R by root three. यहां से ए आ गया तुम्हारा four R by root three. ये four R by root three कहां पे डाल दोगे, तो four R by root three यहां पे डाल दोगे, तो ये आ जाएगा two into four divide by three into pi into R cube, और यहां पे डाल देंगे four R by root three का होल क्यूब, बिकॉज हमें पता है ए इक्वल टू क्या होता है four R by root three as per the touching condition, और इंटू हंड्रेड कर देंगे। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो वी विल हैव सिक्सटी एट परसेंट। याद रखना बच्चा कि पैकिंग एफिशिएंसी होता है सिक्सटी एट परसेंट और पैकिंग फ्रैक्शन क्या होगा सर? तो पैकिंग फ्रैक्शन होगा 0.68। मतलब, मतलब यह है कि 68% ऑफ द पार्ट जो है पूरे के पूरे स्ट्रक्चर का वो कौन लेके जा रहा होगा? एटम लेके जा रहा होगा। और जो बचा हुआ 32% है वो कौन लेके जा रहा होगा? तो वो तुम्हारा वॉइड लेके जा रहा होगा, जहां पे खालीपन होगा, कोई स्पेस में कुछ नहीं होंगे। तो अपन बोल सकते हैं कि परसेंटेज वॉइड क्या हो गया सर? तो परसेंटेज वॉइड हो जाएगा बेटा 32%। खत्म हो गया ये वाला। सिंपल था, बहुत सिंपल है बच्चा। सर यहाँ पे बढ़ क्यों गया? ऑब्वियसली बेटा एक्स्ट्रा एटम आ चुका है, तो ऑब्वियसली कुछ स्पेस क्या करेगा, वो एटम भी ऑक्यूपाई करेगा। और वो कितना ऑक्यूपाई कर रहा है? तो वो ऑक्यूपाई कर रहा है 52 में एडिशन कर दो 16 का, मतलब 16% कौन ऐड कर रहा है यहाँ पर? वो जो बॉडी सेंटर में एटम है। ओके सर, अगला वाला है फेस सेंटर। फेस सेंटर में क्या होगा कि फेस के सेंटर में एटम प्रेजेंट हैं। अब फेस के सेंटर में अगर आप देखो तो there are 6 atoms, just because of हमें पता है कि फेस जो होता है वो क्या होता है, 6 प्रेजेंट होते हैं किसी भी क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर। अब अगर मैं बात करूं यहां पर सर लैटिस पॉइंट क्या होगा, तो लैटिस पॉइंट बेटा एक तो मेरे को कॉर्नर क्लियर कट दिख रहा है और बाकी मेरे को फेस सेंटर्स भी दिख रहे हैं। सर फेस सेंटर कहाँ है थोड़ा दिखा दो, तो देख लो बेटा ये वाला तुम्हारा कॉर्नर्स है, ये वाला तुम्हारा फेस सेंटर है, ये वाला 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 फेस सेंटर और ये वाला फेस सेंटर है। तो मेरे को कॉर्नर प्लस कॉर्नर प्लस क्या दिख रहा है बेटा, तो कॉर्नर प्लस फेस सेंटर दिख रहा है ये, तो कॉर्नर कर दिया प्लस क्या कर दिया बेटा, फेस सेंटर। दो तरह के लैटिस पॉइंट्स हैं इसके अंदर बिल्कुल। सर लैटिस पॉइंट क्या होता था, तो लैटिस पॉइंट होता था बेटा जहां पर एटम ऑक्यूपाइड हो। अब बोलता है ना कंट्रीब्यूशन क्या होगा, तो कंट्रीब्यूशन बेटा मुझे क्लियर कट पता है, कॉर्नर का होता है one by eight into eight, right. मतलब कंट्रीब्यूशन अगर देखा जाए तो वन बाई एट होगा कॉर्नर का, एंड फेस सेंटर का क्या होगा सर, तो बच्चा इमेजिन करो मन ही मन, अगर इस फेस के सेंटर को ढकना है, कवर करना है, तो क्या करना पड़ेगा, एक और क्यूब इसके ऊपर लगाना पड़ेगा। अगर एक और क्यूब इसके ऊपर लगा दें तो ये वाला फेस खुद ब खुद क्या हो जाएगा, ढक जाएगा। तो बच्चों बताना क्या किया हमने, हमने ये किया सर कि बेसिकली हमने ऊपर से क्यूब लगा दिए तो ये वाला फेस ढक गया। मतलब है कि एक फेस जो है वो दो क्यूब में क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो मतलब एक केस का, एक क्यूब का आधा पार्ट इधर होगा, आधा पार्ट उधर होगा। तो वैसे केस में मैं लिखूंगा कि कंट्रीब्यूशन जो होगी वो हाफ होगी थ्रू फेस सेंटर। कॉर्नर दे रहा है वन बाई एट कंट्रीब्यूशन और फेस सेंटर दे रहा है वन बाई टू कंट्रीब्यूशन। अब टोटल नंबर ऑफ एटम कितने होंगे, तो मुझे पता है सर कि वन बाई एट इंटू एट हो जाएगा आपका क्या, कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन, मतलब कॉर्नर के एटम, और वन बाई टू इंटू सिक्स हो जाएगा तुम्हारा किसका, फेस सेंटर का। अब वन बाई एट इंटू एट क्या होता है, वन होता है। वन बाई टू इंटू सिक्स क्या होता है, थ्री होता है। तो वन प्लस थ्री कितना होगा बेटा, फोर। मतलब यहां पर जेड की वैल्यू फोर हो जाएगी। मतलब total number of atom in a unit cell will be equal to four. ये ध्यान रखेंगे बेटा यहां पर, क्योंकि बच्चा वन कंट्रीब्यूट कौन कर रहा है यहां पर, तो फेस, आ, ब-, कॉर्नर कर रहा है, और थ्री कंट्रीब्यूट कौन कर रहा है यहां पर, तो फेस का सेंटर कर रहा है। तो थ्री प्लस वन क्या हो जाएगा बच्चा, फोर हो जाएगा।
अब बात करें टचिंग कंडीशन का, तो बच्चा ध्यान देना बेटा, यहां पर देखो क्लियर कट दिख रहा है कि ये वाला जो एटम है, ये वाला जो कॉर्नर वाला एटम है, ये एटम इसको टच नहीं कर रहा, लेकिन ये एटम जो है इसको टच कर रहा है, और फिर ये एटम जो है वो इसको टच कर रहा है। तो अगर मैं यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस देखूं तो आपको पता होगा ये एक फेस का क्या है, डायगोनल है, और फेस का डायगोनल क्या होता है, अगर ये लेंथ तुम्हारा, अगर ये लेंथ तुम्हारा ए है तो फेस डायगोनल होता है root two times of A, तो ये फेस डायगोनल हो गया root two times of A, ये फेस का डायगोनल हो गया। अब सोचो आप, अगर फेस का diagonal root two times of A है, मतलब क्या हुआ सर, मतलब ये हुआ कि यहां से लेके यहां तक root two times of A हो रहा है, अगर तुम्हारा ये साइड लेंथ क्या है, अगर साइड लेंथ तुम्हारा ए है तो, तो वैसे केस में बच्चा अपन क्या करेंगे, टचिंग कंडीशन क्या होगा, तो टचिंग कंडीशन ये होगा कि इसका आर, इसका टू आर और इसका R must be equal to root two A, मतलब इस कॉर्नर का आर, इस फेस सेंटर का टू आर और इसका R must be equal to क्या, रूट टू ए। तो मतलब हो गया बच्चा यहां पर कि four R must be equal to, four R must be equal to root two times of A, और यहां से अपन चाहें तो ए की वैल्यू निकाल सकते हैं, that is four R by root two, मतलब nothing but two root two R. ये हो गया तुम्हारा relation between A and R and touching condition as well. Touching condition क्या है, जहां पर वो टच कर रहे हो तो आर और ए के बीच का रिलेशन। तो यहां पर दिख रहा है क्लियरली कि अगर यहां का आर सर, यहां का टू आर सर और यहां का आर लिया जाए, ऐसा करके यहां का ये आर ले लिया, मैं दिखाता हूं आपको अच्छे से इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर के अंदर क्या है, यहां से लेके यहां तक आर ले लिया बेटा, यहां से लेके यहां तक, यहां से लेके यहां तक टू आर ले लिया बेटा, और यहां से लेके यहां तक आर ले लिया। तो देखो R plus two R plus R कितना हो गया, तो ये फोर आर हो गया। और फोर आर किसके इक्वल है, फेस के डायगोनल के इक्वल। फेस कितना है सर, तो फेस दे रखा है सर, आई मीन फेस का जो साइड है, आई मीन जो लेंथ है पर्टिकुलर क्यूब का वो कितना है, ए है। तो फेस डायगोनल क्या होता है, रूट टू ए होता है। तो वैसे केस में अपन रिलेशन ऐसे निकाल देंगे। अब बोलता है कोऑर्डिनेशन नंबर ट्वेल्व होगा। सर ट्वेल्व कैसे होगा बच्चा, तो ट्वेल्व ऐसे होता है बेटा कि अगर अपन इस पर्टिकुलर की बात करें तो ये इसको टच कर रहा होगा, इसको, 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 ये चार हो गए, one two three and four. Similar fashion में ये इसको भी टच कर रहा होगा, इसको भी और इसको भी। सर क्यों सर, क्योंकि डिस्टेंस सब में इक्वल है, दैट इज कितना, जो भी टचिंग कंडीशन का डिस्टेंस होता है उतना ही डिस्टेंस है। तो मतलब समझ में आ गया सर कि चार तो कॉर्नर हैं, चार ये वाले फेस सेंटर हैं, कौन कौन से, एक दो तीन और ये वाला चार। ऐसे ही ऊपर वाले क्यूब में भी हो गया, अगर ये नीचे टच कर रहा है ये वाला, अगर ये नीचे टच कर रहा है ये वाला, ये वाला अगर नीचे टच कर रहा है तो ये ऊपर भी ऐसे वाला जो क्यूब है उसके ऊपर उसके भी एटम्स को टच कर रहा होगा, जो यहाँ प्रेजेंट है, जो यहाँ प्रेजेंट है, जो यहाँ प्रेजेंट है, जो पीछे प्रेजेंट है। तो मतलब टोटल हो गए कि ये चार ऊपर चार नीचे और चार कॉर्नर को टच कर रहा है, तो चार प्लस चार प्लस चार कितना होगा, ट्वेल्व होगा। That is why coordination number क्या आ रहा है बेटा, कोऑर्डिनेशन नंबर ट्वेल्व आ रहा है। तो आपको ये इमेजिन करना पड़ेगा कि नीचे वाले चार फेसेस, चार कॉर्नर और चार ऊपर वाला फेस ये टच कर रहा होगा, तो चार प्लस चार प्लस चार कितने हो गए, ट्वेल्व हो गए। तो answer is coordination number is twelve, क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, नंबर ऑफ नियरेस्ट नेबर या फिर नंबर ऑफ वो एटम जो टचिंग कंडीशन में प्रेजेंट हो। और सर क्या यहां पर कॉर्नर के रिस्पेक्ट में डिफरेंट होगा? नहीं, कॉर्नर के रिस्पेक्ट में भी वही होगा, आंसर का आंसर इज ट्वेल्व। और फेस सेंटर के रिस्पेक्ट में भी क्या होगा, ट्वेल्व होगा। अब बात करते हैं बेटा डेंसिटी क्या होगी इसकी। तो डेंसिटी क्या होती है बेटा, तो डेंसिटी होती है mass by mass by volume. तो डेंसिटी अगर मास बाय वॉल्यूम होती है तो वैसे केस में अपन क्या करेंगे, यहां पर ध्यान देना, मास बाय वॉल्यूम। अब मास क्या है इसका, तो मास होगा सर एटम का मास। कितने एटम हैं, तो सर इसके अंदर चार एटम हैं टोटल मिला के, तीन है फेस सेंटर वाले और एक है कॉर्नर वाला। ओके, अब एक एटम का मास कितना होता है सर, उसके एटॉमिक मास के इक्वल, किसमें, ग्राम में। लेकिन मुझे एक एटम का मास निकालना है तो एक एटम का मास ग्राम में नहीं होता बेटा, एक एटम का मास होता है एएमयू में। तो ग्राम को अगर एएमयू में कन्वर्ट करना है, अगर एक एटम का मास निकालना है तो एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे। और फिर ये तो मास हुआ वन एटम का, अब हमें डिवाइड करना पड़ेगा volume of this cube and that is a cube. तो इस तरह से अगर सारे वैल्यूज डाल दें अपन तो अपन आराम से निकाल सकते हैं क्या डेंसिटी। अगर ए की वैल्यू दे रखी है तो अच्छी बात, वेल एंड गुड। अगर ए की वैल्यू नहीं दे रखी है तो हमने पीछे ए की वैल्यू निकाल रखी है इन टर्म्स ऑफ आर। अगर रेडियस ऑफ एटम दे रखा हो तो जहां पे मैंने ए रखा हुआ है वहां पर टू रूट टू रख लें, टू रूट टू आर डाल देंगे तो ये क्या four into atomic mass of that particular atom in gram divide by Avogadro number that is six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, और उसके बाद इसको मल्टीप्लाई कर देंगे टू रूट टू आर के होल क्यूब से, क्योंकि ए इक्वल्स टू क्या था बेटा, टू रूट टू आर है। तो इस तरह से हम आराम से डेंसिटी निकाल सकते हैं। अगर एग्जाम हॉल में डायरेक्टली साइड लेंथ दे रखा हो क्यूब का तो साइड लेंथ डाल देना। अगर एग्जाम हॉल में रेडियस ऑफ एटम दे रखा हो तो फिर रेडियस ऑफ एटम वाला ये फॉर्मूला लगा देना, तो तुम्हारा आंसर आ जाएगा। लेकिन याद रखना ये मॉलिक्यूलर मास एएमयू में मत लेना, ग्राम में लेना, तभी यूज करना इसको। या ये एटॉमिक मास एएमयू में मत लेना, ग्राम में लेना। अगर उसने एएमयू में दे ही रखा है तब इससे डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। आ रही बात समझ में? बिकॉज ऑफ एएमयू का मतलब होता है उस एक पर्टिकुलर एटम का मास, और ग्राम में मतलब होता है कि ये बहुत सारे एटम से क्या हैं, बहुत सारे, आई मीन बहुत सारा का मतलब यहाँ पे एवोगैड्रो नंबर एटम के मास हैं। तो अगर मान लो कहीं लिखा हुआ है कि ये लेट सपोज आयरन एटम है मेरा, तो आयरन का मास 56 लिखा है, तो 56 अब यहाँ पे अगर ग्राम लेना तो डिवाइड कर देना किससे, एवोगैड्रो नंबर से। और अगर 56 एएमयू लोगे तो एएमयू का मतलब ही क्या होता है, एएमयू का मतलब ही होता है 56 ग्राम, आई मीन 56 और into one by one by fifty six into A M U का मतलब होता है बेटा one by Avogadro number gram. तो अल्टीमेटली वहीं पहुंचोगे क्योंकि इसको भी कन्वर्ट करना है बाद में 56 ग्राम डिवाइड बाय एवोगैड्रो नंबर में, क्योंकि आपको एक एटम का मास चाहिए। यूनिट सेल के अंदर एटॉमिक लेवल पे एटम प्रेजेंट है, मोल में एटम प्रेजेंट नहीं है। तो याद रखेंगे बेटा, ग्राम लेंगे तो फिर उसको ग्राम लेंगे तो सीधा फॉर्मूला यूज कर लेना। अगर, अगर तुमने एएमयू में क्वेश्चन में दे रखा है तो फिर एएमयू को पहले एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करके ग्राम में ले आना, बिकॉज अब डेंसिटी जो होती है वो ग्राम पर सीसी होती है। तो इसलिए हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि हम कौन सा यूनिट यूज कर रहे हैं। बात समझ में आ गई बेटा? ये बात ध्यान से सुन लो। तो हम कोशिश क्या करेंगे, जो भी मास दे रखा हो उसको ग्राम में ही ले लें और एज इट इज हम एवोगैड्रो नंबर को वहां पे प्लेस कर दें। अगर 56 दे रखा है तो 56 ऊपर लिख देना और डिवाइड कर देना उसको इसके फॉर्मूला वाइज एवोगैड्रो नंबर से, you will get the density. Now coming to packing fraction. What is packing fraction बच्चा? अगेन मैंने बोला आपको कि पैकिंग फ्रैक्शन होता है वो फ्रैक्शन जो एटम ऑक्यूपाई करता है किसी एक यूनिट सेल के अंदर, राइट। अब यहां पर एटम कितना ऑक्यूपाई करेगा, तो एटम का वॉल्यूम। अब एटम है कितने सर? 4 प्रेजेंट है। एक एटम का वॉल्यूम कितना है सर? तो four by three pi R cube है सर, और divide by total volume that is A cube है सर। अब हम यहाँ पर four by three, four into four by three, अब यहाँ पर पाई लिख दिया और आर की जगह पे क्या डाल देंगे बेटा, तो हमने भी जस्ट रिलेशन देखा है यहाँ पर A equals to two root two R होता है। तो मतलब हम यहाँ पे आर को आर क्यूब रख लेते हैं और डिवाइड बाय ए की जगह पर टू रूट टू आर का होल क्यूब कर देते हैं और इस तरह से हमारा पैकिंग फ्रैक्शन आ जाएगा, ये पैकिंग फ्रैक्शन आ जाएगा। और अगर सॉल्व करेंगे इसको तो पॉइंट सेवन फोर पर पॉइंट सेवन फोर आता है। तो परसेंटेज कोई पूछेगा what is percentage packing fraction, तो मैं बोलूंगा 74%। तो कोई पूछेगा परसेंटेज वॉइड कितना होगा इन केस ऑफ एफसीसी, तो मैं बोलूंगा यहां पर होता है 26%। और ये हाईएस्ट हो गया पैकिंग फ्रैक्शन वाइज। तो अगर कोई आपसे पूछता है कि बताओ कौन सा यूनिट सेल ऐसा होता है, कौन सा टाइप ऐसा होता है क्यूबिक के अंदर जो हाईएस्ट पैकिंग शो करता है, तो मेरा आंसर होगा फेस सेंटर्ड क्यूबिक। तो इस तरह से हमने पैकिंग फ्रैक्शन, पैकिंग एफिशिएंसी तक हमने किसका खत्म कर दिया, फेस सेंटर्ड क्यूबिक का, राइट। सो बच्चों अब हम स्टार्ट करते हैं क्लोज पैक स्ट्रक्चर्स। इसके अंदर क्या होगा कि जो सॉलिड्स होते हैं उसके आयंस जो होते हैं वो बड़े पैक्ड होते हैं। तो पैकिंग जो होती है जिस कारण से सॉलिड सॉलिड होता है और काफी high melting point and boiling point भी होती है। तो इसीलिए जो सॉलिड की अपनी एक प्रॉपर्टी है अच्छे से पैक होने के रहने की, उसी की पढ़ाई हम, हम लोग करते हैं इस क्लोज पैक स्ट्रक्चर्स के अंदर। जनरली हम इसको तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, one D close packing, two D close packing and three D close packing. जो क्लोज पैकिंग स्ट्रक्चर होते हैं वन डायमेंशन के अंदर, उसमें क्या होता है कि हम एक लाइन से ऐसे ही हम एटम को अरेंज कर रहे होते हैं।
और मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर, तो हम ऐसे ही करके एटम्स को अरेंज करके रखते हैं, और ये जो एटम आपको दिख रहे हैं ये अरेंज्ड हैं एक के बाद एक, तो हम इसको बोलेंगे कि this is one D close packing. और चूंकि यहाँ पर अपन देख सकते हैं कि एक एटम जो है वो दो एटम के टच में है, मतलब ये एटम जो है ये एक एटम के टच में है, इधर से भी और इधर से अगर देखा जाए ये एटम जो है इसके भी टच में है, इसके भी टच में है। दैट इज वाई जो टचिंग कंडीशन पे होता है उसको हम लोग बोलते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। और यहां पर एक एटम का जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो दो के इक्वल होता है। सर एक बात बताओ, ये वाला तो बस एक को टच कर रहा है, बेटा यहां से खत्म थोड़ी हो रहा, आगे भी होगा, इधर भी, इधर भी होगा। तो इसीलिए हमने छोटा सा इसका सैंपल उठाया ताकि मैं आपको समझा पाऊं कि कैसे करके यहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर दो हो रहा है। तो अगर किसी भी एटम को पकड़ते हैं तो इधर भी एक एटम, इधर भी एक एटम है टचिंग कंडीशन में। That is why we say what the coordination number of, of this one D close packing will be, will be two, right? Sir one D क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि बेटा ये एक डायमेंशन में है, we have only one axis, that is why we call it as one D, that is why we call it as one D. अगर मान लो ये दो डायरेक्शंस में होते, मतलब प्लेन में हो जाते तो अपन बोलते टू डी, अगर वही जेड एक्सिस में भी चले जाते तो बोलते थ्री डी। तो बहुत ही सिंपल है कि यहाँ पर वन डी बोलने का रीजन है बिकॉज ऑफ ये अलॉन्ग एक एक्सिस है, वन एक्सिस है, that is why we से वन डी। अब इससे अगर हम अपन बात करें आगे कि coordination number, okay sir two हो गया इसका। अगर coordination number I mean close packing है टू डायमेंशन की बात करें तो टू डायमेंशन के अंदर हमारे पास दो तरह के पॉसिबिलिटीज हैं। एक तो ये है कि ए टाइप के लेयर को बार-बार लगा दो, और दूसरा पॉसिबिलिटी ये है कि हल्का सा लेयर को डिस्प्लेस करके उसको ए बना दो और पहले वाले लेयर को बी रखो अगर, या उल्टा कर दो, ऊपर वाले को ए लिखो नीचे वाले को बी लिखो। तो वैसे केस में हमारे पास दो तरह के लेयरिंग्स पॉसिबल हैं टू डी के अंदर, टू डायमेंशन के अंदर। तो टू डी क्लोज पैकिंग के अंदर हमारे पास जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है, अगर ए ए टाइप हो तो वो चार होता है, और वही अगर A B A B type हो तो वो छह होता है। अच्छा छह कैसे हो गया, चार कैसे हो गया? तो अपन बच्चा देखो ध्यान से, अगर मैं इस एटम की बात कर रहा हूं तो ये एटम इसके टच में है, इसके टच में है, इसके टच में है और इसके टच में है, तो मतलब ये एटम चार एटम के टच में है, that is why we से the coordination number is four. अगर ये मैं बात करूं क्या, क्या सर ये एटम इसके टच में नहीं है? नहीं। क्या इसके टच में नहीं है? नहीं। क्या इसके टच में नहीं है? नहीं। इसके टच में नहीं। तो जो, जो मैंने टिक किए हुए हैं उसके टच में है, और जो टिक नहीं किए हुए हैं उसके टच में नहीं है, तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार दिख रहा है। अब हमने क्या करा, एक एटम को डिस्प्लेस कर दिया, हल्का सा आगे कर दिया, तो फिर हमारे पास जो आया अगला वो कुछ ऐसा आया, और यहां पर ये वाला जो एटम है आपके वो इसको भी टच कर रहा है, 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 इसको भी टच कर रहा है और इसको भी टच कर रहा है। तो टोटल नंबर देखो छह को टच कर रहा है। That is why we से the coordination number in case of A B A B two D closing close packing is six. बहुत ही सिंपल है बच्चा, अगर ए ए हुआ तो चार होगा, ए बी ओ बी होगा तो छह होगा। ए ए को ए ए क्यों बोला हमने? Just because of all layers are similar. A B A B को हमने ए बी ए बी क्यों बोला? Because of all layers are similar. I mean all layers are not similar, B is dissimilar to A, again B again A, तो ये बी ए बी ए चल रहा है, that is why we से it as A B A B type.
तो A B A B type के अंदर हमें बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बस इतना करना है कि एक एटम को एक एटम को क्या करना है, डिस्प्लेस करके इन दोनों के बीच में ले आना है। तो इसको बीच में मैं ले आया इन दोनों के, देखो तो ये बी टाइप लेयर हो गया। अब चूंकि यह टू डी में दिख रहा है मेरे को, इसमें एक्स एक्सिस भी दिख रहा है और इसमें, इसमें वाई एक्सिस भी दिख रहा है और एक्स एक्सिस भी दिख रहा है। That is why we say two dimension, because जब दो डायमेंशन आ गए, यहाँ पे मेरे को वाई भी दिख रहा है और एक्स भी दिख रहा है, that is why we say two dimension, मतलब दो डायमेंशन हो गया। तो बहुत ही सिंपल था। अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो इस केस के अरेंजमेंट के अंदर अपन देख सकते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर चार है और एक किसका फॉर्म हो रहा है, एक फॉर्मेशन हो रहा है स्क्वायर का। अगर हम यहां देखें तो यहां पर एक हेक्सागन का फॉर्मेशन होता है, आप आराम से यहां पर देख सकते हो। अब इन्हीं पैकिंग को जब हमने क्या करा, अगर हमने उसी ए ए के जो टू डी पैकिंग थी उसकी लेयरिंग कर दी, जैसे अपने अंडे का कैरेट सजाते हैं तो अंडे के कैरेट की तरह हमने इसके ऊपर से ऊपर लेयरिंग कर दी, मतलब ए टाइप का टू डी पैकिंग, उसके नीचे फिर से ए टाइप का टू डी पैकिंग, फिर से उसके नीचे ए टाइप का टू डी पैकिंग, तो हमारे पास जो यील्डेड होगा वो यहाँ पर एक क्या मिलेगा मुझे, मेरे को यहाँ पर एक मिलेगा क्यूब टाइप का कुछ। That is why we say here कि this type of close packing, अगर थ्री डी की बात करें तो थ्री डायमेंशन में होता है और इसमें फर्दर तीन तरह से पॉसिबल है, कौन कौन से, तो ए ए टाइप जो सामने आपको दिख रहा है, A B A B type जो आपको उसके बाद पढ़ना है, और A B C A B C type जो उसके भी बाद पढ़ना है। तो अगर मैं बात करूं यहां पर कि three D close pack packing for the two D square close packed layer, अगर मैं बात करूं ए ए टाइप का, तो इन दिस अरेंजमेंट जो फर्स्ट लेयर ए होगा वो टाइप ए ए होगा और इसी के ऊपर और नीचे नीचे क्या करते जाएंगे, और भी लेयर्स अरेंज करते जाएंगे, तो हमें फाइनली क्या मिल जाएगा, तो हमें फाइनली थ्री डी वाला ए ए टाइप मिल जाएगा। मतलब, मतलब जो लेयर ये था वही लेयर ये है, वही लेयर ये है और वही लेयर ये है, लेकिन हम अब फिर तीनों डायमेंशन में घूम रहे हैं। That is why we say it as what three D close packing of A A A A type, right. अब हमने क्या करा, ए बी ए बी में क्या करते हैं सर, तो ए बी ए बी के अंदर हमने पहला वाला ट्रायंगुलर लिया, दूसरा वाला क्या, क्या लिया हमने, तो दूसरा वाला हमने हेक्सागोनल लिया, तीसरा वाला फिर से ट्रायंगुलर लिया, फिर चौथा वाला हेक्सागोनल, हेक्सागोनल लिया। अगर इसको मैंने बी बोला तो ये ए, फिर से ये बी, फिर से ए, तो B A B A B A B A चल रहा है, आए फिर या फिर मैं बोल सकता हूँ A B A B A B A B चल रहा है। तो यहाँ पर जो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग basically hexagon trigon hexagon trigon को एक दूसरे के साथ मिक्सअप कर रहे हैं और फाइनली हमारे पास A B A B type मिलता है। याद रखना बच्चा, जो एच सी पी स्ट्रक्चर होता है वो A B A B type से ही बनता है। देखो यहाँ पर एच सी पी दिख रहा है आपको, ये A B A B type से बनता है, एच सी पी वाला A B A B type से बनता है। नेक्स्ट है A B C A B C type क्या होता है बच्चा, तो A B C A B C में कुछ नहीं होता बेटा। अगर आपने पहला हेक्सागन लिया, फिर उसके बाद ट्रायंगल ऐसा वाला, फिर इन्वर्टेड ट्रायंगल ऐसा वाला, तो अपन बोलेंगे ए बी सी या ए सी बी जैसे बोलना हो, तो मतलब तीन डिफरेंट लेयर्स आ रहे हैं, फिर से तीन डिफरेंट लेयर्स आएंगे, that is why we say it as A B C A B C type. और इससे क्या बनता है, इससे बनता है ऐसी लेयरिंग से क्या बनता है, एफ सी सी स्ट्रक्चर बनता है। याद रखना बच्चा, अगर हम ए ए ए ए टाइप कर रहे हैं तो ये हमें देता है सिंपल क्यूबिक। अगर हम A B C A B C type कर रहे हैं तो हमें मिलता है एफ सी सी, और अगर हम A B A B type करते हैं तो हमें मिलता है एच सी पी स्ट्रक्चर। ये ध्यान रखना, कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि sir what is the type of arrangement in case of F C C, तो answer is A B C A B C type. What is the type of arrangement of layers in term in case of simple cubic? Answer is A A type. और what is the type of arrangement in terms of, in case of HCP, hexagonal close packing? तो answer is A B A B type. ठीक है बच्चा, अब अपन देखें अगर HCP unit cell, तो HCP unit cell ऐसा ही दिखता है जैसा अभी जस्ट हमने पीछे स्लाइड में देखा था। अब यहाँ पर देखो तो नंबर ऑफ एटम कितने होंगे, तो नंबर ऑफ एटम यहाँ बेटा देखोगे तो यहाँ पर तुम्हारे पास छह कॉर्नर हैं, सबका कंट्रीब्यूशन वन बाय सिक्स होगा। ये तीन मिलके बन रहे हैं एक एचसीपी यूनिट सेल, ये तीन मिलके बन रहे हैं, तो यहाँ पर एक का कंट्रीब्यूशन वन बाय सिक्स होगा, छह कॉर्नर हैं तो हमारे पास one by six into six हो गया बाय दिस कॉर्नर्स। सिमिलरली यहां भी छह कॉर्नर है तो one by six into six मतलब वन हो गया। उसके बाद ये जो तीन एटम है ये पूरी तरह से अंदर में है, हेक्सागन के पूरी तरह से अंदर में है, तो यहां से तीन के तीन पूरे आ गए, यहां से one by six into six आ गया, और उसके बाद यहां से भी one by six into six आ गया। सर एक बात बताओ, यहाँ पर जो है एक आपका बीच के सेंटर में भी तो दिख रहा है। हाँ बिल्कुल दिख रहा है, ये बीच का जो सेंटर होगा ये आधा इसके अंदर होगा और आधा इसके ऊपर होगा। सिमिलरली जो सेंटर होगा फेस सेंटर की तरह होगा, आधा इसके ऊपर होगा और आधा इसके नीचे होगा। तो मुझे दो फेस सेंटर दिख रहे हैं, तो मैं उसके बाद प्लस में क्या कर दूंगा, तो प्लस में कर दूंगा one by two into two, तो टोटल आ गया, यहां से आ गया छह, सॉरी यहां से आ गया वन, यहां से आ गया वन और यहां से आ गया three plus one that is four, तो टोटल हो गया four plus one plus one, तो आंसर हो गया जेड इक्वल्स टू सिक्स। तो यहां पर जेड की वैल्यू बेटा सिक्स होती है। ये तीन एटम पूरी तरह से अंदर में होते हैं, ये तीनों जो आपको दिख रहे हैं एक दो तीन, ये तीनों एटम पूरी तरह से अंदर में होते हैं। यहाँ पे हर कॉर्नर वन बाय सिक्स कंट्रीब्यूशन देता है और यहाँ भी वन, हर कॉर्नर वन बाय सिक्स कंट्रीब्यूशन देता है, और साथ में जो फेस सेंटर होता है वो हाफ और हाफ देता है, दैट इज टोटल नंबर हो जाते हैं तुम्हारे पास छह। अब अपन अगर बात करें टचिंग कंडीशन की, तो टचिंग कंडीशन क्या होगा बेटा, तो टचिंग कंडीशन यहां पर अपन क्लियरली देख सकते हैं कि हमारे पास जो यहां पर है इसके अंदर अगर अपन ये, ये पूरा का पूरा क्या ले रहे हैं, ये पूरा का पूरा साइड ले रहे हैं इस पर्टिकुलर हेक्सागन का, तो वैसे केस में यहां से आर और यहां से आर, तो अपन देख पा रहे हैं कि टू आर इक्वल्स टू क्या आ रहा है बेटा, तो two R equals to A आ रहा है। This is the touching condition, मतलब दो radius equals to side length of क्या, साइड लेंथ ऑफ हेक्सागन। अगर मैं कोऑर्डिनेशन नंबर की बात करूं तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, तो कोऑर्डिनेशन नंबर अपन अगर देखें यहां पर तो क्लियरली हमें दिख रहा है क्या, तो कोऑर्डिनेशन नंबर इधर अगर किसी के भी रेस्पेक्ट में अपन देख रहे हैं, किसी के भी रेस्पेक्ट में, तो क्या देख रहे हैं कि मान लो ये फेस सेंटर है, तो फेस सेंटर छह इसको टच कर रहा होगा, ऊपर में जो तीन है एटम उसको टच कर रहा होगा, तो छह प्लस तीन कितने हो गए बच्चा, नौ हो गए। और सिमिलर फैशन में तीन नीचे भी टच कर रहा होगा, बिकॉज ऑफ इसके भी नीचे सिमिलर ऐसा ही लेयर इधर भी होगा, तो वहां के भी तीन को टच कर रहा होगा। तो छह प्लस तीन नौ प्लस नौ कितने हो गए बेटा? तो कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया इसका बारह। अब आता है बेटा पैकिंग इफिशियंसी, तो याद रखना इसकी भी पैकिंग इफिशियंसी चौहत्तर परसेंट ही होती है, या फिर इसको बोल सकते हैं pi by three root two. Packing efficiency जो होती है वो पाई बाय थ्री रूट टू बोल दो या चौहत्तर परसेंट बोल दो, दोनों बातें क्या हैं, सिमिलर हैं। तो ये तीन चार बातें इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हैं, याद रखना। हो सकता है ये क्वेश्चन बोर्ड के अंदर, ये वाला पोर्शन बोर्ड के अंदर नहीं आए। चलिए अब नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट कंक्लूजन क्या निकाला हमने, तो इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है यहाँ पर कि all type of packing system FCC and SCP packing efficiency are closest, है ना, packing with packing efficiency of 74%। मतलब अगर सीसीपी हो या एफसीपी हो, सीसीपी क्या होता है सर, तो सीसीपी या एफसीसी, सीसीपी का ही दूसरा नाम क्या होता है बेटा, आई मीन एफसीसी का ही दूसरा नाम क्या होता है, सीसीपी होता है। इसका मतलब होता है क्लोजेस्ट क्यूबिक पैकिंग। तो क्लोजेस्ट क्यूबिक पैकिंग बोलो या एफसीसी बोलो, दोनों बातें सेम ही है, क्योंकि एफ मतलब क्यूब क्यूबिक पैकिंग के अंदर जो सबसे क्लोजेस्ट पैकिंग है, जिसमें सबसे ज्यादा पैकिंग फ्रैक्शन है, वो होता है एफसीसी। इसीलिए इसको हम लोग क्लोजेस्ट क्यूबिंग, क्यूबिक पैकिंग भी बोलते हैं। और साथ में एचसीपी पैकिंग, ये दोनों का परसेंटेज फ्रैक्शन कितना होता है, 74। अगर मैं बोलूं कि since FCC is a cubic unit cell, so it has highest packing efficiency, so we call it as closest cubic packing. And last में लिखा हमने, अगर मैंने सिंपल क्यूबिक बनाया जैसा मैंने अभी जस्ट बताया था, तो ये ए ए ए टाइप होता है। अगर हमने एचसीपी बनाया तो A B A B type होता है। अगर हमने एफसीसी या सीसीपी बनाया तो ये A B C A B C type होता है। ये ध्यान रखना बच्चा, ये तीन चीजें हो सकता है कंक्लूजन के तौर पे आपको यूज करनी पड़ जाए, ये इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट आते हैं टाइप्स ऑफ वॉइड के ऊपर। अब हमारे पास तीन तरह के वॉइड्स होते हैं बेटा, triangular void, tetrahedral void and octahedral void. Triangular void क्या होता है, जहां पर कि तीन तरह के एटम, आई मीन तीन एटम से ये वॉइड बनता है। अगर तीन एटम ऐसे अरेंज हो तो जो बीच में आपको स्पेस दिख रहा है that is nothing but void. तो यहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, तो ये जो वॉइड है ये तीन को टच कर रहा है, तीन एटम को टच कर रहा है, दैट इज वाई वी से कि here the coordination number of void is three. Simple है। नेक्स्ट हमारे पास है टेट्राहेड्रल वॉइड। टेट्राहेड्रल वॉइड क्या होता है, तो तीन तुम्हारे प्लेन में हो, एक उसके ऊपर से आ जाए। देखो यहाँ पर तीन पीछे दिख रहे हैं और एक इसके ऊपर से दिख रहा है, तो जो बीच में वॉइड बनेगा that will be tetrahedral void. और यहाँ पर जो कोऑर्डिनेशन नंबर होगा बेटा वो चार होगा, जस्ट बिकॉज ऑफ ये वॉइड जो है ये तीन ये ब्लू वाले को टच कर रहा है और एक ऊपर वाला रेड को टच कर रहा है, तो टोटल इसमें चार होंगे। इसका जो शेप होगा वो कैसा होगा, टेट्राहेड्रल टाइप होगा। ऑब्वियस सी बात है बेटा, अगर एटम स्फेरिकल हैं, अगर हम उसको अरेंज करेंगे और उसके ऊपर से एक एटम डालेंगे तो हर समय याद रखना, अगर कभी भी शेप तुम्हारा कर्व हो, अगर किसी का भी शेप कर्व है तो वो पूरी तरह से स्पेस ऑक्यूपाई नहीं कर सकता, कुछ ना कुछ अंदर में वॉइड रह ही जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लो मैंने दोनों हाथों को ऐसे मिलाया आपको लग रहा है ना हाथ जुड़ गए, लेकिन नहीं जुड़े हैं, अंदर में कुछ ना कुछ स्पेस खाली है, आप भी करके देख सकते हो, क्योंकि हमारा हाथ क्या है, कर्व है, राइट, ये कर्व है, इस कारण से ये कभी भी एक साथ फ्लैट की तरह से जुड़ ही नहीं सकते, हंड्रेड परसेंट कहीं ना कहीं वाइड होगा। वैसे ही जब एटम जुड़ रहे होते हैं वो स्फेरिकल होते हैं, उनका सरफेस कर्व होता है, दैट इज वाई वहां पे कहीं ना कहीं आपको वाइड देखने मिल ही जाएगा, वाइड वहां पर रेज हो ही हो जाएगा। अगर वही वाइड तीन से बन रहा हो तो अपन बोलेंगे ट्रायंगुलर वाइड, वही वाइड अगर चार से बन रहा हो तो we call it as tetrahedral void. और अगर हम लोग क्या कर रहे हैं, तीन एटम को ऐसे अरेंज कर रहे हैं और उसके पीछे ऑपोजिट सेंस में तीन और अरेंज कर रहे हैं, तो तीन प्लस तीन छह से अगर बनेगा तो अपन बोलेंगे उसको ऑक्टाहेड्रल वॉइड। अब चूंकि मैंने बोला भी जस्ट, क्योंकि पूरा कर्व तुम्हारा कर्व, आई मीन पूरा सरफेस तुम्हारा कर्व है, that is why for sure अंदर में कोई ना कोई स्पेस बचा रहेगा और वही क्या कहलाएगा, वाइड कहलाएगा। और याद रखना कोऑर्डिनेशन नंबर ऑक्टाहेड्रल वॉइड का छह होता है, जस्ट बिकॉज ऑफ ये छह स्फेयर से या छह एटम से मिलके बनता है। और एक बात और सुन लो बेटा, जो वॉइड होता है उसमें भी ऑक्यूपेंसी आती है। जब एटम अरेंज होते हैं तो फॉर श्योर वॉइड आएगा ही आएगा, चाहे वो एफसीसी में आए, चाहे वो ए बी ए बी में अरेंज हो, चाहे ए बी सी ए बी सी में अरेंज हो, चाहे वो ए ए में अरेंज हो, फॉर श्योर वॉइड तो बनेगा ही बनेगा। और वो जो वॉइड बनता है वो वॉइड हमेशा एक स्पेस है इनसाइड द लैटिस सिस्टम, जहां पर आके आयंस अपना स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। और जनरली जो आयन होते हैं वो केटायन होते हैं, वे केटायन की साइज छोटी होती है, इसलिए केटायन का हमेशा टेंडेंसी होता है कि वो वाइड में जाके प्लेस ऑक्यूपाई करे। ये ध्यान रखना बेटा, जैसे NaCl है तो NaCl के अंदर Na प्लस और Cl माइनस का अगर लैटिस बनाओगे तो Cl माइनस तो तुम्हारे सारे वहां जाएंगे जो लैटिस पॉइंट थे उनके, जो कि लैटिस पॉइंट होंगे उनके, चाहे वो कॉर्नर हो या फेस सेंटर हो। लेकिन जो तुम्हारा Na प्लस है वो वाइड में जाके बैठा रहेगा, वो वाइड ऑक्यूपाई करता है जस्ट बिकॉज ऑफ केटायन की साइज छोटी होती है और वाइड का साइज भी छोटा होता है। ये ध्यान रखेंगे बेटा। तो तीन तरह के वाइड हमने देख लिए यहाँ पर, कौन कौन से, ट्रायंगुलर वाइड और tetrahedral void and octahedral void. अब कुछ क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, एक क्वेश्चन नेक्स्ट इज, नेक्स्ट है बच्चा position of THV in FCC. अब जब टीएचवी होता है, मैंने अभी जस्ट बताया था आपको कि टेट्राहेड्रल वॉइड जो होते हैं वो कहाँ होते हैं, वो बनाएंगे तुम्हारे कहीं ना कहीं तो वॉइड बनेगा ही बनेगा अगर कोई लैटिस सिस्टम है तो। तो मान लेते हैं ये हमारा लैटिस सिस्टम है जो एफसीसी में दिखा रहा हूं। यहां पे जो ये तुमको व्हाइट व्हाइट सा गोला दिख रहा है, ये ब्लैक से गोला बना है, व्हाइट स्पेस खाली दिख रहा है, यही सारे वॉइड हैं। और याद रखना जो वॉइड का पोजीशन होता है तुम्हारे एफसीसी के अंदर टीएचवी वाला, टीएचवी क्या है, टेट्राहेड्रल वॉइड, तो उस वॉइड का पोजीशन होता है हर एक कॉर्नर के रेस्पेक्ट में इस पोजीशन पे, जिसका लोकेशन होता है वन बाय फोर एक्स में, वन बाय फोर वाई में एंड वन बाय फोर जेड में। तो अगर हम one by four, one by four, one by four अगर अपन थ्री डी में देखे जाके, लेट सपोज तुम्हारा ये कोई कॉर्नर है और यहाँ से one by four, one by four distance पे हम आगे बढ़े, मतलब ए बाय फोर एक्स में, ए बाय फोर वाई में और फिर ए बाय फोर जेड में बढ़े, तो हम जहाँ पहुँचेंगे वही मेरा वॉइड होगा। वैसे यहाँ जाए ए बाय फोर इधर गए, ए पूरा डिस्टेंस है तुम्हारा लेंथ है, फिर ए बाय फोर आगे गए, इसमें गए और ए बाय फोर नीचे आ गए, तो जहाँ भी पहुँचेंगे वही मेरा वॉइड होगा। यहाँ वॉइड दिख रहा है मेरे को। वैसे ही जहाँ भी जाऊँगा ए बाय फोर इधर गए, फिर ए बाय फोर ऊपर गए और फिर ए बाय फोर इधर गए, तो हमें वॉइड मिल गया कहीं पर। तो वैसे करके हम लोग अगर A by four, A by four X Y Z में अगर मूव कर रहे होंगे तो हमें क्या मिल रहा होगा, हमें वॉइड मिल रहा होगा। तो with respect to all corners we have one void. So हमारे पास आठ कॉर्नर हैं, तो एफसीसी के अंदर हमें आठ वॉइड मिलते हैं। कौन से वाले? टेट्राहेड्रल वाले, क्योंकि टेट्राहेड्रल वॉइड बनता चार एटम से है या चार आयन से है। तो ये जो स्पेस होता है ये चार से घिरा हुआ रहता है। कौन कौन सा सर? एक तो यहाँ से घिरा हुआ है, राइट, ये वाला स्पेस, ये वाला, एक इससे है, एक इससे है और एक इससे है। तो चार एटम ने मिलके ये वाला वॉइड बनाया जो मैं यहाँ पर रेड कलर से मार्क करके आपको दिखा रहा हूं। तो ये चार एटम से मिलके बनते हैं, that is why we call it tetrahedral void. और हर एक कॉर्नर के रेस्पेक्ट में एक वॉइड होता है। तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वॉइड जो एफसीसी के अंदर होते हैं वो कितने होते हैं? तो वो होते हैं बेटा एट। अभी जस्ट बताया ना, हर कॉर्नर के रेस्पेक्ट में एक होगा, तो आठ कॉर्नर है तो आठ हो गया। तो एफसीसी के अंदर याद रखना, एफसीसी के अंदर, स्पेशली एफसीसी के अंदर जो total number of tetrahedral void होते हैं, टेट्राहेड्रल वॉइड होते हैं, वो होते हैं तुम्हारे कितने? तो वो होते हैं आठ। अब आप ही बताओ बच्चा, आठ को हम लिख सकते हैं दो गुने चार, करेक्ट है सर। और एफसीसी में अगर आपको याद हो, आठ इक्वल्स टू दो गुने चार, दो गुने चार, ये चार हो गया। अब दो गुने चार अगर अपन ले रहे हैं तो यहाँ पर दो गुने इसको जेड लिख सकता हूँ, क्योंकि हमें पता है कि एफसीसी में जेड की वैल्यू कितनी होती है, फोर होती है, राइट। तो इसलिए अपन बोल सकते हैं कि जो टीएचवी का नंबर है वो टू जेड के इक्वल है। सर जेड क्या है यहाँ पर? तो जेड है number of atom per unit cell. अब टचिंग कंडीशन क्या होगा? तो मैंने जस्ट बताया था बेटा कि ये वाला जो तुम्हारा वॉइड है ये कहां पर है, तो ये वाला जो वॉइड है सर, ये वाला वॉइड जो है ये तुम्हारा इस यहां पर है जहां पे कि कौन है, केटायन है। मैंने बताया था कि वॉइड हमेशा केटायन पे होते हैं और ये आई मीन वॉइड में हमेशा केटायन होते हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ ये A by four, A by four, A by four distance पर है। तो ये डायगोनल का क्या होगा, ये डायगोनल का वन बाय फोर होगा। और अगर डायगोनल का वन बाय फोर होगा तो डायगोनल होता क्या है सर, तो डायगोनल होता है ए रूट थ्री। तो ए रूट थ्री डिवाइड बाय मैंने क्या कर दिया, फोर कर दिया। और इस, इस पर्टिकुलर वाइड में है कौन, केटायन है। यहाँ पे कौन है, एनायन है। तो एनायन की साइज क्या होगी, एनायन की साइज बड़ी होगी, केटायन की साइज क्या होगी, छोटी होगी। तो अगर यहाँ से लेके यहाँ का डिस्टेंस देखा जाए, और ये दोनों, ये दोनों टचिंग कंडीशन में है, क्यों सर, क्योंकि आपको पता होगा कि वाइड जो होते हैं वो टच कर रहे होते हैं किसको, कॉर्नर जिससे वो बना हुआ है। तो कॉर्नर के एटम से बना हुआ वाइड है, तो ये कॉर्नर को टच कर ही कर रहा होगा। अब यहाँ से लेके यहाँ तक केटायन है जिसको हम आर प्लस बोलेंगे, और यहाँ से लेके यहाँ तक एनायन है जिसको हम आर माइनस बोलेंगे, तो अपन ऐसा बोल सकते हैं कि R plus plus R minus must be equal to A root three by two. ये इसका टचिंग कंडीशन होता है फॉर अ क्या, for a void, right, for a tetrahedral void in FCC. चलिए सर, उसके बाद अगर अपन बात करें ओएचवी की बात करें तो ओएचवी कहाँ होता है, तो ओएचवी होता है छह से घिरा हुआ। अब छह कौन है, तो एक ये है बेटा, छह से घिरा हुआ। छह कौन है सर, तो छह एक ये है बेटा, एक ये वाला फेस, एक ये वाला फेस, एक ये वाला फेस, एक ये वाला फेस और एक ये वाला फेस, तो छह मिलके बनाता है ये कौन, ये वाला तुम्हारा बॉडी का सेंटर। और बॉडी के सेंटर पे ही मिलता है हमें ऑक्टाहेड्रल वॉइड। एक तो बॉडी के सेंटर में मिलता है और उसके बाद हमें मिलता है ऑक्टाहेड्रल वॉइड इस एज के सेंटर्स पे, इस एज के सेंटर्स पे। और एक एज सेंटर जो है वो चार से घिरा हुआ रहता है। याद रखना बच्चा, एक एज सेंटर जो है, एज का सेंटर अगर तुम्हें ब्लॉक करना है तो एक इधर से लगाना पड़ेगा, एक इसके ऊपर लगाना पड़ेगा और एक इधर लगाना पड़ेगा। तो चार क्यूब से ये एज का सेंटर घिरा हुआ रहता है। दैट इज वाई हर एज सेंटर का कंट्रीब्यूशन जो यूनिट सेल के अंदर होता है वो वन बाय फोर होता है। टोटल नंबर ऑफ हमारे पास एज कितने हैं, बारह हैं, तो अपन बोलेंगे कि one by four into one by four into twelve plus एक बॉडी सेंटर, सब मिलके हो जाएंगे तुम्हारे ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो अगर ओएचवी का नंबर चेक किया जाए तो ओएचवी का नंबर तुम्हारा Z होता है, जस्ट बिकॉज ऑफ अपन देख सकते हैं कि यहां पर वन प्लस थ्री फोर हो गया, तो ओएचवी अगर फोर है तो फोर क्या होता है, Z के इक्वल होता है। किसके लिए, एफसीसी के लिए। तो मतलब हो गया सर कि बेसिकली OHV नथिंग बट फोर के इक्वल है, तो मतलब OHV नथिंग बट Z के इक्वल है अगर मैं एफसीसी की बात कर रहा हूं। टचिंग कंडीशन क्या होगा सर, तो बेटा ये एज के सेंटर पर है, अगर ये पूरा एज है तुम्हारा तो यहाँ एज के सेंटर पे तुम्हारा केटाइन होगा और कॉर्नर में तुम्हारा एनायन होगा, बिकॉज ऑफ केटाइन छोटा होता है तो वॉइड के अंदर होगा। तो यहां से लेके यहां तक अगर मान लो पूरा ये एज है, अगर ये पूरा एज ए है और ये मान लो तुम्हारा एनायन है, ये तुम्हारा केटाइन है, तो यहां पर बोल सकते हैं कि यहां से यहां का डिस्टेंस क्या होगा, तो R plus plus R minus, और जो किसके इक्वल होगा, जो ए बाई टू के इक्वल होगा, बिकॉज ऑफ ये आधा डिस्टेंस ही कवर कर रहा है, पूरा ए है तो आधा क्या होगा, ए बाई टू। तो ए बाई टू में कौन कौन है, केटाइन भी है थोड़ा और एनायन भी है, आधा केटाइन है आधा एनायन है। That is why I said R plus radius of cation plus radius of anion must be equal to what, A by two. तो this is the touching condition of octahedral void. Now nutshell sir क्या याद करना चाहिए, तो नटसेल ये होता है बेटा कि टीएचवी का नंबर हमेशा टू जेड के इक्वल होता है, चाहे कोई भी लैटिस हो और कोई भी यूनिट सेल हो, और ओएचवी का नंबर हमेशा जेड के इक्वल होता है, चाहे कोई भी लैटिस हो कोई भी यूनिट सेल हो। अगर मैं बात करूं यहां पर तो सर एक बात बताओ, सिंपल क्यूबिक के लिए क्या होगा, तो सिंपल क्यूबिक में मैंने बताया था जेड की वैल्यू वन होती है, तो यहां पर टीएचवी और ओएचवी का नंबर कुछ ऐसा होगा कि टी एच वी यहाँ पर वन होगा, O H sorry T H V यहाँ पर टू होगा और यहाँ पर ओ एच वी वन होगा। जेड कहाँ से लाए सर? मैंने तुरंत बताया बेटा जब मैं सिंपल क्यूबिक पढ़ा रहा था। और यहाँ पर टी एच वी होता है टू जेड के इक्वल और ओ एच वी होता है जेड के इक्वल। सिमिलर फैशन में अगर मैं बी सी सी की बात करूं तो बी सी सी के अंदर जेड जो होता है बेटा वो होता है टू, तो वैसे केस में टी एच वी हो गया चार और ओ एच वी हो गया टू। सिमिलर फैशन में अगर मैं एफ सी सी की बात करूं तो एफ सी सी में जेड होता है फोर, तो अगर ये फोर हो गया तो ये बन जाएगा एट और ये बन जाएगा क्या चार, राइट। और अभी जस्ट हमने प्रूव किया था कि एफ सी सी के अंदर क्या होता है टी एच वी, टी एच वी की वैल्यू एट होती है और ओ एच वी की वैल्यू फोर होती है, राइट। तो ये चीजें ध्यान रखने बात है। यहां पर बस यही तुम्हारा कंक्लूजन है जो आपको याद रखना है। एग्जाम हॉल में हो सकता है इसके ऊपर डायरेक्ट नंबर्स पूछ ले जाएं, राइट, कितने नंबर कहाँ होते हैं टीएचवी के और ओएचवी के। तो उस समय में आपको पता होना चाहिए कि क्या कितने नंबर्स में होता है। एफसीसी में कितने होते हैं टीएचवी, बीसीसी में कितने होते हैं, सिंपल क्यूबिक में कितने होते हैं, कितने होते हैं ओएचवी एफसीसी में, कितने होते हैं ओएचवी बीसीसी में और कितने होते हैं ओएचवी सिंपल क्यूबिक में। ये सब आपको पता होना चाहिए बच्चा। तो बच्चों हम लोग अब हम लोग डिफेक्ट से स्टार्ट करते हैं। डिफेक्ट क्या होता है सबसे पहले ये बात करते हैं। तो बच्चों याद रखना आयनिक कंपाउंड्स के अंदर डिफेक्ट होता है क्योंकि ड्यू टू अपन यहाँ देख सकते हैं क्लियर लिखा हुआ है मिसिंग ऑफ आयन और dislocation of ion from the lattice site. मतलब अगर लैटिस साइट से एटम या आयन डिसलोकेट हो जाए या गायब हो जाए तो हमारे पास डिफेक्ट आना शुरू हो जाता है। अब इसको ब्रॉडली टू पार्ट में डिवाइड करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं stoichiometric defect and non stoichiometric defect. इसी के अंदर फर्दर और भी टाइप हैं, जैसे पॉइंट डिफेक्ट, लाइन डिफेक्ट, है ना। तो बच्चे वो भी पूछ रहे थे पॉइंट डिफेक्ट क्या होता है, लाइन डिफेक्ट क्या होता है। तो ब्रॉडली इसको दो पार्ट में ही डिवाइड करते हैं, उसके बाद उसी के अंदर फर्दर पॉइंट एंड लाइंस देख लेंगे हम लोग। इंटरस्टिशियल डिफेक्ट्स, तरह तरह के डिफेक्ट, इंप्योरिटी डिफेक्ट, तो तरह तरह के डिफेक्ट होते हैं, बट मेजरली यही दो डिफेक्ट होते हैं। इसी के फर्दर सब टाइप्स अपन देख लेंगे और नाम बता देंगे उसका। सबसे पहले अगर हम स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट की बात करें तो यहाँ पर स्टोइकियोमेट्रिक फॉर्मूला चेंज नहीं होता है। ध्यान रखना बेटा, यहाँ बोलता है ये कि ऐसा डिफेक्ट जहां पर स्टोइकियोमेट्रिक जो मेन फॉर्मूला है, जो मेन कंपाउंड का फॉर्मूला है वो चेंज नहीं होगा। और यहाँ पे मेजरली दो डिफेक्ट होते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमें पढ़ने भी हैं, और वो डिफेक्ट होते हैं बच्चा आपके पास, अपन देखें यहाँ पे सामने में तो अपने पास दो डिफेक्ट हैं, कौन कौन से हैं? तो एक है तुम्हारा शॉटी डिफेक्ट और दूसरा है तुम्हारा फ्रैंकल डिफेक्ट। शॉटी डिफेक्ट क्या होता है? जो डिफेक्ट होता है जहां पे वैकेंसी होती है, वैकेंसी डिफेक्ट होती है। यहाँ पर क्या होता है तो यहाँ पर इक्वल नंबर ऑफ केटाइन और एनायन अपने साइड को छोड़ के भाग जाते हैं। अब यहाँ पे देखो तो एनायन के साइज बड़े हैं, केटाइन के साइज छोटे हैं। यहाँ पर ऑरेंज कलर से केटाइन बनाया हुआ है और ब्लू कलर से एनायन बनाया हुआ है। तो एनायन की साइज छोटी है और केटाइन की साइज बड़ी है, तो इक्वल नंबर ऑफ केटाइन और एनायन दोनों क्या करते हैं, लैटिस साइड को छोड़ के भाग जाते हैं। तो ऐसे केस में यहाँ पर क्या होगा, जनरली ये कहाँ पे पाया जाता है, ये पाया जाता है जहां कोऑर्डिनेशन नंबर काफी ज्यादा हो, दूसरा होता है यहाँ ऐसा क्यों होता है सर, तो यहाँ पर जनरली तब होता है जबकि केटायन और एनायन के बीच का साइज डिफरेंस बहुत ज्यादा नहीं हो। तीसरा होता है due to variation in temperature and pressure condition अगर हम करेंगे तो भी ये डिफेक्ट पाया जाता है। अगर आपको पता होना चाहिए अगर प्रेशर बढ़ाते हैं तो चीजें जल्दी नजदीक नजदीक आती हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर बढ़ जाती हैं। और याद रखना अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो चीजें दूर दूर होनी शुरू हो जाती हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर घट जाता है। सर कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, तो मैंने बताया था कोऑर्डिनेशन नंबर होता है atom in the touching condition. तो जहां पे टचिंग कंडीशन में एटम ज्यादा होंगे, जहां पे टचिंग कंडीशन में एटम ज्यादा होंगे लाइक सिक्स एंड एट, उसी पर्टिकुलर लैटिस के अंदर आपको ऐसा डिफेक्ट देखने मिलेगा। या फिर जहां पर केटायन और एनायन के साइज का डिफरेंस बहुत ज्यादा नहीं हो वहां पर मिलेगा। साथ में टेम्परेचर प्रेशर वेरिएशन करने के बाद ये डिफेक्ट मिल जाता है, just because of coordination number increase करती है प्रेशर के बढ़ने से। और इस केस में हमेशा जो तुम्हारा लैटिस होगा वो न्यूट्रल रहेगा। ऐसा क्यों हो रहा है? सॉलिड जो होगा वो हमेशा न्यूट्रल रहेगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इक्वल नंबर ऑफ केटायन और एनायन भागे हैं, जितना प्लस भागा उतना माइनस भागा, तो नेट चार्ज न्यूट्रलिटी की तरफ जा रही होगी। अगर मैं बात करूं डेंसिटी की, तो चूंकि एटम और आयन अपने प्लेस को छोड़ के भाग चुके हैं, तो वैसे केस में जो डेंसिटी होगी वो डिक्रीज कर रही होगी जस्ट बिकॉज ऑफ मास का लॉस हो रहा है। और एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, K C L, N A C L, A G B R, C S C L, ये सब के सब इसके एग्जाम्पल हैं। प्लीज बच्चा याद रखना, ये एग्जाम्पल्स आते हैं और जो भी पॉइंट्स मैंने यहाँ पे बताई हैं ये सबके ऊपर क्वेश्चन फ्रेम हो जाता है। अगर कोई पूछेगा डेंसिटी का क्या होता है, क्या डेंसिटी इफेक्टेड नहीं होता है, तो आंसर है नहीं इफेक्टेड होता है। डेंसिटी डिक्रीज कर जाती है जस्ट बिकॉज ऑफ मास भाग जाता है, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहती है, और साथ में ये वहां होता है जहां पे साइज ऑफ केटायन एनायन ज्यादा डिफरेंस नहीं शो करते, और साथ में कोऑर्डिनेशन नंबर हाई होना चाहिए। तो ये होता है शॉटी डिफेक्ट। अब होता है नेक्स्ट फ्रैंकल डिफेक्ट। अच्छा एक बात और सुनो बेटा, क्योंकि पॉइंट से भाग गए तो पॉइंट से भाग गए तो अपन बोल सकते हैं कि यहाँ पर पॉइंट्स मिसिंग हैं, राइट, पॉइंट्स मिसिंग हैं, मतलब ये डिफेक्ट जो हैं ये पॉइंट डिफेक्ट के तौर पर भी हम ट्रीट कर सकते हैं। नेक्स्ट है फ्रैंकल डिफेक्ट। ये कहाँ होता है? वहां होता है जहां पर कि आपके केटाइन जो होते हैं वो साइज में छोटे होते हैं। तो वो क्या करता है सर, केटाइन तो वहां भी साइज में छोटा था, तो यहाँ पे केटाइन एक्सेप्शनली साइज में छोटे हैं, इसीलिए वो अपने लैटिस पॉइंट को छोड़ के कहाँ चला जाता है, तो वो इंटरस्टेशियल साइट्स में चला जाता है, जो बीच में जगह खाली होता है, जैसे ये साइट है, ये साइट है, ये साइट, ये साइट, ये साइट। तो केटाइन अपने प्लेस को छोड़ के इसी लैटिस के अंदर कहाँ चला जाता है, किसी पर्टिकुलर, किसी पर्टिकुलर इंटरस्टेशियल साइट में पहुंच जाता है। देखो ये बच्चा यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ये वाला जो केटाइन है, यहाँ वाला, ये केटाइन यहाँ से छोड़ के कहाँ भाग गया, तो यहाँ भाग गया। दैट इज वाई यहाँ पर एज सच कोई मास का लॉस नहीं है, मास का कोई लॉस नहीं है।
और साथ में चार्ज लैटिस के अंदर ही है, स्ट्रक्चर के अंदर ही है, दैट इज वाई न्यूट्रलिटी भी मेंटेन्ड है। चार्ज ऐसा नहीं हुआ कि भाग गया लैटिस को छोड़ के, बिल्कुल नहीं, लैटिस के अंदर ही है। सर तो पिछले वाले में भागा तो था, वहां इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी क्यों थी? क्योंकि वहां पे दोनों भागा था, cation as well as anion. अगर दोनों भाग रहे हो तो नेट न्यूट्रलिटी मेंटेन रहती है, और यहाँ पे कोई नहीं भागा लेकिन वही वाला केटायन क्या हो रहा है, अंदर ही लैटिस के कहीं ना कहीं प्रेजेंट है, क्योंकि साइज बहुत छोटी है, इस कारण से इंटरस्टिशियल साइट्स में जाके वो एटम और आयन जाके बैठ जाते हैं। अब नेक्स्ट है बच्चा, ये कब होता है सर? तो ये तब होता है जब कोऑर्डिनेशन नंबर कम हो, जैसे 4 और 6 हो। और दूसरा है साइज डिफरेंस जो होगा केटायन और एनायन का वो ज्यादा होना चाहिए, जस्ट उल्टा सॉलिड इफेक्ट का। उसके बाद solid remain electrically neutral just because of cation भागा नहीं है, इंटरस्टिशियल साइट के अंदर ही है। जैसे पहले जितने प्लस चार्ज स्ट्रक्चर के अंदर थे उतने ही अभी भी प्रेजेंट है, जितने माइनस पहले प्रेजेंट थे अभी भी उतने ही प्रेजेंट है। तो ऐसा चार्ज में कोई बढ़ोतरी या घटोतरी नहीं है। डेंसिटी भी सेम रहेगा क्योंकि भागा नहीं है, ये लैटिस के अंदर ही है। मतलब पहले भी इतने ही मास थे जब ये यहाँ बैठा था और अभी भी इतने ही मास हैं, बस लोकेशन चेंज हो गया। तो ये एक तरह का डिसलोकेशन इफेक्ट है, राइट। और इसका एग्जाम्पल क्या है बच्चा? तो इसके एग्जाम्पल हैं Z N S, A G B R, C D S, ये सब के सब इसके एग्जाम्पल हैं, काफी फेमस एग्जाम्पल, इसको याद रखेंगे हम। बस तो यही सिंपल था फ्रैंकल डिफेक्ट। अब अगेन यहाँ पर ये क्या हुआ, पॉइंट से डिसलोकेशन हो रही है, एक पॉइंट जो है अपनी जगह को छोड़ के कहाँ पहुंच चुका है, इंटरस्टिशियल साइट में पहुंच चुका है। नेक्स्ट है हमारे पास बेटा non stoichiometry defect. Non stoichiometry में क्या होता है, जो सिंपलेस्ट फॉर्मूला होता है सॉलिड का वही चेंज हो जाता है, राइट। अभी तक फॉर्मूला चेंज नहीं हुआ था क्योंकि जितने Cl माइनस भागे उतने Na प्लस भागे, तो नेट नंबर सेम ही रह गया। मतलब पहले अगर Cl भी एक घटा तो Na भी एक घटा। और दूसरे वाले केस में जो केटायन था वो साइट में जाके बैठ गया, मतलब भागा नहीं है, तो मतलब वहां पर ना ही कोई चीज एक्सेस हुआ है ना ही कुछ गिरा है। याद रखना एक्सेस होना या घटना ये डिपेंड करता है केटायन और एनायन के रेस्पेक्ट में। पहले वाले में दोनों भाग गए थे तो मतलब नेट इफेक्ट जीरो हो गया, दूसरे वाले में एक भागा नहीं, साइड चेंज कर लिया तो नेट इफेक्ट फिर भी जीरो हो गया। लेकिन यहां क्या होगा, यहां पर, यहां पर या तो मेटल बढ़ जाएंगे या फिर नॉन मेटल घट जाएंगे। तो वैसे केस में बच्चा याद रखना कि इस नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट को फर्दर हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक होता है मेटल एक्सेस डिफेक्ट और एक होता है मेटल डिफिशियंसी डिफेक्ट। अगर मैं मेटल एक्सेस डिफेक्ट की बात करूं तो मेटल एक्सेस कैसे हो सकता है, या तो मैं नॉन मेटल को भगा दूं या मैं मेटल को ऐड कर दूं, दोनों में से कुछ भी पॉसिबल है, तभी मेटल क्या होगा, बढ़ जाएगा। बात समझ में आई बेटा? मैंने बोला मेटल बढ़ाना है with respect to non metal, तो क्या तरीका है, या तो तुम मेटल बाहर से ऐड कर दो या फिर नहीं तो तुम नॉन मेटल को भगा दो, तो नॉन मेटल जैसे भागेगा तो मेटल तुम्हें ज्यादा दिखेगा, राइट। तो अपन बोलेंगे यहां पर जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पांच, पांच मेटल हैं, पांच मान लो नॉन मेटल है और पांच नॉन मेटल है और पांच ही मेटल है। अब अगर मुझे मेटल बढ़ाना है with respect to non metal तो दो तरीका है, या तो मैं पांच में एक और मेटल ऐड कर दूं तो छह हो जाएगा, या फिर मैं नॉन मेटल से एक और घटा दूं तो मतलब यहां से माइनस वन कर दूं तो ये चार हो जाएगा। तो देखो दोनों केस में क्या हुआ, छह मतलब इन दोनों के मिलने के बाद छह पांच हुआ, इसको बढ़ाया तो छह और ये हो गया पांच ये हो गया, या इसको घटाया तो चार ये हो गया पांच ये हो गया। तो मतलब हम एक केस में या तो इसको छेड़ दें या फिर इसको छेड़ दें। इसको छेड़ने का मतलब है मेटल ऐड कर दो, इसको छेड़ने का मतलब है एक नॉन मेटल हटा दो। तो दोनों केस में आपके पास मेटल जो होंगे वो विथ रिस्पेक्ट टू क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे बेटा। तो इसलिए या तो रिमूवल कर दो किसका, नॉन मेटल का, तो खुद ब खुद मेटल का नंबर आपको ज्यादा दिखेगा, या फिर नहीं तो एडिशन कर दो बाहर से मेटल का, तो भी आपको मेटल के नंबर्स ज्यादा दिखेंगे with reference to non metal. अब यहां पर क्या क्या हो सकता है बच्चा, तो पहला तरीका होता है हम रिमूवल कर दें नॉन मेटल का। अगर नॉन मेटल का अपन रिमूवल करेंगे तो वहीं पर एफ सेंटर जनरेट होती है। कैसे करते हैं इसको, तो यहां पर मान लो NaCl lattice है, इसको in presence of Na heat करते हैं। हीट करने के बाद क्या होता है, जितना Na प्लस हीट होता है वो उतने Na प्लस, जितना Na हीट होता है वो इतने Na प्लस में कन्वर्ट करता है, और उतना Na प्लस इस Cl माइनस को भगा जाता है। जितना Na प्लस बना उसने क्या करा, Cl माइनस से दोस्ती कर ली, डेल्टा Na प्लस जाके Cl माइनस से दोस्ती कर लेता है और Cl माइनस को भगा ले जाता है। और जैसे वो भागता है तो यहां पर तुम्हारे जो डेल्टा इलेक्ट्रॉन है ये कहां चले जाते हैं, सुनना ध्यान से बेटा। अब यहां से Cl माइनस गायब हुआ, तो Cl माइनस गायब हुआ तो क्या बन गया ये, ये बन गया Na one minus delta, right, और डेल्टा NaCl बाहर आ गया। अब चूंकि यहां से Cl माइनस गायब हुआ तो वहां पर माइनस पॉइंट्स क्या होंगे, वहां पे माइनस पॉइंट्स खाली हो जाएंगे। तो यहां देखो ये माइनस पॉइंट जहां पे Cl था पहले वो अब खाली हो चुका है, और इस माइनस पॉइंट पे कितने Cl भागे हैं, डेल्टा Cl भागे हैं, तो डेल्टा इलेक्ट्रॉन भी तो जनरेट हुआ है, तो ये डेल्टा इलेक्ट्रॉन उस Cl माइनस के पोजीशन को ऑक्यूपाई कर लेता है। और इस कारण से जो एक माइनस चार्ज, मान लो यहां से डेल्टा माइनस चार्ज भागा था तो डेल्टा माइनस चार्ज आ चुका है जो सोडियम से बाहर निकला है इस लैटिस के अंदर, इस कारण से इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहती है। लेकिन चूंकि ये इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, एनर्जेटिक होते हैं, चूंकि ये एनर्जी से आए हैं, यहाँ एनर्जी हमने दी है, ये चूंकि इलेक्ट्रॉन एनर्जेटिक होते हैं, इस कारण से क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन बाद में वापस बैक टू ग्राउंड स्टेट आते हैं एनर्जी लूज करने के बाद, और जिस कारण से इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन होता है और जिससे हमें कलर दिखता है। दैट इज वाई हम इसे बोलते हैं कलर सेंटर, हम इसे बोलते हैं colour centre because these electrons are the responsible thing for the colour. और इसी के लिए हम लोग इसका दूसरा वर्ड बोलते हैं फॉर्बे सेंटर। फॉर्बे का मतलब भी कलर होता है और इसको शॉर्ट में हम बोलते हैं एफ सेंटर। तो एफ सेंटर कैसे जनरेट हुआ समझ में आ गया। एफ सेंटर जनरेट हुआ जब डेल्टा Na आके इसके डेल्टा Cl से दोस्ती कर गया तो डेल्टा Cl माइनस भाग गया, डेल्टा Cl माइनस ने अपना जगह छोड़ दिया और उस डेल्टा Cl माइनस की जगह पर कौन आ चुका है, इलेक्ट्रॉन, ताकि इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहे।
बस यही है पूरा का पूरा centre, F centre. F centre में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होते हैं, वो बैक टू ग्राउंड स्टेट आते हैं और फिर वो क्या करते हैं, कलर इमिट करते हैं। That is why we call them as Pourbaix centre, मतलब colour centre inside the lattice, और फॉरबे को शॉर्ट में हम एफ सेंटर बोलते हैं। So this is what happens when we learn F centre. तो कोई पूछेगा एफ सेंटर कहाँ होता है, तो बोलेंगे एफ सेंटर होता है मेटल एक्सेस डिफेक्ट्स के अंदर। ओके सर, और यही चीज मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, due to heating of electron are excited, है ना, they come back to the ground state and it shows the colour. It is, it shows the colour similar to that of flame test. Flame test आप लोगों ने पढ़ा होगा, सोडियम का फ्लेम टेस्ट गोल्डन येलो होता है, तो यहाँ पर भी अगर सोडियम का ये है तो यहाँ पर आपको गोल्डन येलो कलर दिख रहा होगा, just because of this F centres. Next है by the addition of metal, हम बाहर से मेटल को ऐड कर दें तो इन दिस डिफेक्ट क्या करते हैं, मेटल आयन को बाहर से डोप कर देते हैं, इसको हम डोप, डोपिंग इफेक्ट भी बोलते हैं। और यहाँ पर हम डोप करने के बाद कहाँ डोप करते हैं, उनके इंटरस्टिशियल साइट्स में डोप कर देते हैं उस लैटिस के जो बीच में खाली स्पेस होता है, जो आपने मैंने, मैंने आपको पहले भी दिखाया था, ये जो खाली स्पेस है इसमें हम बाहर से मेटल को ऐड कर देते हैं, और जिस कारण से हम इस स्टेप को बोलते हैं डोपिंग, और इसलिए हम लोग इसको डोपिंग इफेक्ट भी बोलते हैं। अब इसका क्या है, तो जैसे ये अंदर जाके उस डोपिंग साइट्स में, उन इंटरस्टिशियल साइट्स में मेटल अपना जगह ऑक्यूपाई करता है, तो मेटल खुद ब खुद क्या होता है, लैटिस के अंदर एक्सेस में हो जाता है। तो देखो यहाँ पे मैंने नॉन मेटल को बाहर करके मेटल एक्सेस कर दिया, यहाँ पे हमने नॉन मेटल को भगा के क्या किया, मेटल को एक्सेस कर दिया, और यहाँ पे हमने क्या करा, यहाँ पे हमने, यहाँ पे हमने मेटल को ही बाहर से ऐड करके क्या कर दिया, क्या कर दिया बच्चा, यहाँ पे हमने मेटल को ही बाहर से ऐड करके मेटल का नंबर बढ़ा दिया, राइट। अब देखना ध्यान से बेटा, यहाँ पर metal electron neutrality, I mean electron neutrality को हम मेंटेन करने के लिए क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को भी हम क्या करते हैं, इंटरस्टिशियल साइट में डोप करते हैं ताकि इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहे। अब चूँकि आप बाहर से मेटल ऐड कर रहे हो तो फॉर श्योर क्या होगा, डेंसिटी जो होगी वो इंक्रीज हो रही होगी, और यहाँ पे डेंसिटी डिक्रीज हो रही होगी, क्योंकि आपने, आपने क्या करा, आपने सी एल माइनस को भगा दिया और कौन आ गया, बस इलेक्ट्रॉन आ गया, इलेक्ट्रॉन का मास नेग्लिजिबल है, तो वैसे केस में डेंसिटी घट रही होगी। वेरएज यहाँ पे मेटल बाहर से आ गया, कौन से स्पेस में, खाली स्पेस में, तो इसलिए इलेक्ट्रॉन, अ, जो मतलब डेंसिटी होगी मास के बढ़ने से वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो हम मेटल भी ऐड करते हैं, मेटल के कैटायंस ऐड करते हैं और साथ में हम इलेक्ट्रॉन भी ऐड करते हैं ताकि हम इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रखें, क्योंकि मेटल कैटायंस होते हैं वो प्लस चार्ज बढ़ा देते हैं किसका, लैटिस का, अगर हम उसको डोप करेंगे बाहर से तो, तो हमें बाहर से इलेक्ट्रॉन भी उतने डालने पड़ते हैं ताकि न्यूट्रलिटी क्या रहे, मेंटेन रहे। कहाँ ऐड करते हैं मेटल्स को, तो इंटरस्टिशियल साइट्स में ऐड करते हैं, जो तुम्हारे बीच में स्पेस खाली है हम वहीं पे मेटल को ऐड करते हैं। So that is why we can say here also metal is getting into excess.
नाउ नेक्स्ट है मेटल डिफिशियंसी डिफेक्ट। यहां पर दो तरीका हो सकता है, या तो हम मेटल रिमूव कर दें या फिर हम बाहर से नॉन मेटल्स को ऐड कर दें। नॉन मेटल्स को ऐड करने का कोई तरीका अभी तक हम लोग नहीं कर रहे हैं, हम लोगों को नहीं पढ़ना है और ना ही हमने अभी तक कभी देखा है। लेकिन रिमूवल ऑफ मेटल ये बहुत फेमस है। तो रिमूवल ऑफ एटम मेटल कैसे होता है? तो इन दिस डिफेक्ट क्या होता है, मेटल आयन जो होता है वो अपने लैटिस स्पेस को छोड़ देता है, और जब मेटल अपने लैटिस स्पेस को छोड़ देता है तो क्या होता है कि बच्चा वहां पर मेटल कम हो गए। अब मेटल जब कम हो जाते हैं तो ऑब्वियसली मेटल के केटायन कम हो गए, तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन्ड नहीं रहेगी क्योंकि केटायन कम हो गया। तो क्या होता है कि मेटल अपना ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज करके इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन कर लेता है। सर कैसे? सर बताता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल ये तुम्हारा वो मेटल का मैंने बनाया, क्या मेटल का बनाया मैंने वो तुम्हारा पूरा स्ट्रक्चर, और मान लेते हैं कि हर जगह तुम्हारे पास, हर जगह तुम्हारे पास यहाँ पे मेटल है। आयरन की मैं मान लो बात कर लेता हूँ, अगर आयरन है इसके अंदर तो अपन मान लेते हैं यहाँ पर Fe का, Fe का टू प्लस था, Fe का टू प्लस था, और एक साइड से मैंने Fe का टू प्लस भगा दिया, एक साइड से मैंने Fe का टू प्लस भगा दिया, और यहाँ भी रख दिया Fe का टू प्लस, यहाँ भी Fe का टू प्लस, और यहाँ भी Fe का टू प्लस, और यहाँ भी Fe का टू प्लस। अब मान लेते हैं मैंने इस साइड से Fe का टू प्लस भगा दिया, तो क्या होता है कि दो प्लस चार्ज की कमी हो गई, तो इसलिए क्या करता है कि जो दूसरा तुम्हारे साइड्स पर Fe के टू प्लस हैं वो इस चार्ज को मैनेज करने के लिए, प्लस चार्ज, प्लस टू चार्ज को मैनेज करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे टू चार्ज का लॉस हो गया है, तो इस टू चार्ज को मैनेज करने के लिए क्या करते हैं कि दो Fe के टू प्लस Fe के थ्री प्लस में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये भी Fe का थ्री प्लस में कन्वर्ट हो गया, तो जो बचा हुआ दो चार्ज का लॉस हुआ था वो इन दोनों ने मिलके टू प्लस से थ्री प्लस बन के उसको ओवरकम कर लिया। यहां से प्लस वन मिल गया, यहां से प्लस वन मिल गया, तो नेट इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहती है। अब आप ही सोचो कि ये कौन कर सकता है, तो ये वो कर सकता है जिसके पास वेरिएबल वैलेंसी हो, जिसके पास वेरियस ऑक्सीडेशन स्टेट हो। इसलिए लिखा जाता है कि this type of defect generally found in those metals which has variable oxidation state. मतलब जहां भी तुम्हारे पास वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट होगा वहीं पर तुम्हें यह डिफेक्ट देखने के लिए मिलेगा। लेकिन आप ही सोचो बेटा, आप ही सोचना, अगर ये डिफेक्ट उसी में मिलेगा, देखना ध्यान से, अगर ये डिफेक्ट उसी में मिलेगा तो यह क्या सोडियम शो कर सकता है? आंसर है नहीं, सोडियम प्लस प्लस वन पे होता है। क्या आयरन शो कर सकता है? हाँ, आयरन प्लस वन पे भी होता है और प्लस टू पे भी होता है। Likewise most of the transition metals show कर सकते हैं, just because of transition metals always have variable valency.
अब इस केस में क्या हुआ बच्चा, इस केस में मेटल गायब हो गया तो डेंसिटी घट जाएगी बिकॉज ऑफ मास का लॉस हुआ है, और इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहेगी क्योंकि प्लस चार्ज का लॉस तो हुआ था लेकिन दूसरे एटम्स ने उसको क्या कर दिया, नलिफाई कर दिया उस पर्टिकुलर लॉस को। तो इस तरह से तुम्हारा मेटल एक्सेस डिफेक्ट भी खत्म हो गया बच्चा। अब तुम्हारे लिए एज सच कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर कोई पूछता है what is interstitial defect, what is doping, तो आपको मैंने बताया कि डोपिंग का एग्जांपल था तुम्हारा ये वाला, जहां पे हमने बाहर से मेटल को ऐड किया है, राइट, बाहर से मेटल को ऐड किया है उनके इंटरस्टिशियल साइट्स में, तो ये भी उसी के सब टाइप हो गए, राइट। जहां पे पॉइंट डिसलोकेट हो जाए, पॉइंट से कुछ मिस हो जाए, वो सब पॉइंट डिफेक्ट हैं, राइट। तो ये सब चीजें भी डिफेक्ट के फर्दर टाइप्स होते हैं, लेकिन जो बेसिकली डिफेक्ट्स होते हैं वो दो ही होते हैं, non stoichiometric, stoichiometric. Non stoichiometric के अंदर स्टोइकियोमेट्री चेंज हो जाती है, आप देख सकते हो पहले एफईओ रहा करता था, अब F E point nine three हो गया, just because of F E two plus किसमें कन्वर्ट हो गया, एफ ई थ्री प्लस में कन्वर्ट हो गया, इस कारण से एफ ई टू प्लस के नंबर्स कम हो गए, तो ये स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट नहीं रहा, ये क्या बन गया, नॉन स्टोइकियोमेट्रिक। लेकिन यहां पे देखो बेटा, यहां पर तुम्हारे मेटल के फॉर्मूला में कोई, सॉरी, यहां पर तुम्हारे मेटल के फॉर्मूला में चेंज है, ये पहले N A C L one रहा करता था, अब यहाँ पे N A C L one minus delta हो गया, मतलब अगेन नेट स्टोइकियोमेट्री जो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, जो नेट फॉर्मूला है वही क्या हो गया, चेंज हो गया। लेकिन अगर अदर डिफेक्ट की बात करें, चाहे ये डिफेक्ट हो चाहे कोई डिफेक्ट हो, तो इन डिफेक्ट्स में फॉर्मूला ऐसा चेंज नहीं होगा क्योंकि ये अंदर ही लैटिस के अंदर है, और सिमिलरली इसमें भी चेंज नहीं होगा क्योंकि जितने सी एल माइनस गए उतने ही एन ए प्लस गए, तो नेट फॉर्मूला वही रह जाएगा। तो इस तरह से बच्चा हमारा सारा डिफेक्ट खत्म हो गया। आई होप तुम्हें सब कुछ समझ में आ गया होगा। बोर्ड के लिए सारे के सारे थ्योरी इंपॉर्टेंट हैं। अब इसके ऊपर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना शुरू करो और नोट्स को पूरा रिवाइज करो, उसको पूरी तरह से ध्यान से पढ़ो, तो हो सकता है तुम्हारे सारे क्वेश्चंस बनने शुरू हो जाएंगे। और मैंने वो सारे टॉपिक लिए हैं जिससे कि exams में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक होते हैं। तो बच्चों इसी के साथ ये Solid State का वन शॉट वीडियो खत्म हुआ। मन से पढ़ाई करते रहो और अच्छे नंबर लाओ अपने टर्म वन के एग्जाम में। मैं भी प्रे करूंगा आपके लिए, आप भी अपने लेवल पे पूरी मेहनत करें, फॉर श्योर आपके मार्क्स जो होंगे वो बहुत ही अच्छे होंगे, 97, 98, 99, इवन तो मैं चाहता हूं कि मेरे सुपर बच्चे 100% भी परफॉर्म करें। बाय बाय बच्चों, टेक केयर।